K.G.F में गरुड़ा को मारने के बाद क्या हुआ? आप पढ़ेंगे?
खून से लिखी हुई कहानी है, स्याही से नहीं बढ़ेगी। अगर आगे बढ़ाना है तो फिर से खून ही मांगेगी। पानी से आग पैदा होने का इतिहास नहीं है, लेकिन आग भी पैदा हुई, रॉकी नाम का इतिहास भी।
इसकी सांसों पर हक उस भगवान को भी नहीं है। कुछ लोग गुलाम बन के ही सही सौ साल जीना चाहते हैं।
रॉकी मर गया? सोने को बनकर निकलने में तपना तो पड़ता ही है।
पानी से आग पैदा होने का इतिहास नहीं है, लेकिन आग भी पैदा हुई, रॉकी नाम का इतिहास भी।
तुम बहुत बुरा है। क्या लगा? रॉकी मर गया? सोने को बनकर निकलने में तपना तो पड़ता ही है।
Film K G F chapter two यानी के जी एफ टू को देखने के बाद सबसे पहले वह बात जो सभी लोग सबसे पहले जानना चाहते हैं, क्या के जी एफ थ्री भी बनेगी? तो इसका जवाब हाँ में है। फिल्म बनाने वालों ने फिल्म के अगले अध्याय का सूत्र फिल्म के क्लाइमैक्स में दिखा दिया है। Film K G F chapter two एक विशाल कैनवास के लिए सोची गई कहानी है। आईमैक्स पर इसे देखने का आनंद ही कुछ और है। हाँ, बशर्ते सिनेमा घर का ऑडियो सिस्टम ठीक से काम कर रहा हो। सिनेमा दृश्य श्रव्य माध्यम है। अंग्रेजी में ऑडियो विजुअल, जो दिख रहा है और जो सुनाई दे रहा है उसका संतुलन film K G F chapter two में कमाल का साधा गया है। पर्दे पर कुछ नहीं दिख रहा हो और आवाज़ आ रही हो तो भी दर्शक समझ जाता है कि आवाज़ आ रही है, आखिर क्या चल रहा है। ये फिल्म सिनेमा में एंग्री यंग मैन का वजूद भी तलाशती है और जिस तरह यश के पर्दे पर पहले प्रवेश पर सिनेमा हॉल में दर्शकों की सीटियां, तालियां और शब्दावलियां गूंजती हैं, उनसे लगता है कि, कि सिनेमा असल में यही है।
This is Yash. Film K G F chapter two की कहानी कोलार गोल्ड फील्ड पर कब्जे की कहानी में पिछली फिल्म में ही तब्दील हो चुकी थी। मुंबई से निकला रॉकी अब दुनिया पर राज करना चाहता है। प्रधानमंत्री कार्यालय के प्रतीक्षा कक्ष में वह अपना परिचय देश के सीईओ के रूप में देता है। सोने के अवैध कारोबार की देश विदेश से कड़ियां जोड़ती यह फिल्म देश की वित्तीय व्यवस्था की उस कमजोर कड़ी पर भी चोट करती है जिसमें गुमनाम लोगों के बैंक खाते खोलकर लोग रातों रात अरबपति बन गए। फिल्म K G F Chapter 2 की कहानी सुनने के लिए इस बार आनंद नहीं है। कहानी उनका बेटा विजयेंद्र सुना रहा है। कहानी के किरदार जाने पहचाने हैं। फिल्म अपनी पूर्ववर्ती फिल्म आर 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 की तरह दिल्ली तक चढ़कर आती है। दक्षिण में बन रहे सिनेमा की कहानी को उत्तर तक लाने की जो शुरुआत मणिरत्नम ने फिल्म रोजा में की थी, उस परंपरा का वाहक अब आर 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 और K G F Chapter 2 जैसी मेगा बजट फिल्में कर रही हैं। निर्देशक Prashanth Neel की फिल्म K G F Chapter 2 को लेकर Hindi भाषी दर्शकों में आर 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 से बेहतर उत्साह है। फिल्म ये भी आर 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 से बेहतर बन पड़ी है। हालांकि आर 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 और फिल्म K G F Chapter 2 दोनों की कम से कम एक कमजोर कड़ी समान है और वह है इसका ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खिंचता क्लाइमैक्स। K G F Chapter 2 को Hindi में लिखने वाली टीम ने कमाल का काम किया है। इसके संवाद आपको आखिर तक याद रह जाते हैं, जैसे यहाँ सिर शाश्वत नहीं है, सिर्फ ताज शाश्वत है, या फिर हिम्मत के लिए दो चीज़ें चाहिए होती हैं, एक पागलपन और दूसरा ईमानदारी। पागलपन हम यहाँ रोज़ देखते हैं और ये देखो ईमानदारी। फिल्म में एक जगह रॉकी ये भी कहता है कि ये माँ की जिद की कहानी है। लेखक और निर्देशक Prashanth Neel के जुनून से बनी इस फिल्म में सलीम जावेद की लिखावट के सारे फार्मूले हैं। ध्यान से देखेंगे तो Yash के हाव भाव, उनके पहनावे, उनकी अकड़ और उनके रुआब में आपको कभी दीवार, कभी शोले तो कभी सुहाग के अमिताभ बच्चन का अक्स नजर आएगा। बड़े पर्दे पर सत्तर के दशक में देश के गुस्से को एक रूप देने की सलीम जावेद की कोशिश को अमिताभ बच्चन ने एंग्री यंग मैन का अवतार दिया था। गुस्सा युवाओं में फिर पनप रहा है। फिल्म K G F Chapter 2 की कहानी हालांकि सत्तर के दशक से अस्सी के दशक तक आ चुकी है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर वो रॉकी वार करता है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर रॉकी वार करता है। संसद में भी उसकी सेना घुस जाती है। ये सब इसके बावजूद कि रॉकी वायलेंस पसंद नहीं करता। अब वायलेंस रॉकी को पसंद करे तो वह क्या करे। रॉकी के किरदार में Yash ने फिर एक बार महफिल लूट ली है। उनका मैनरिज्म तालियां बटोरता है, उनका स्टाइल सीटियां बटोरता है। और जब रॉकी पर्दे पर अपनी मां, पत्नी या बस्ती की एक मुस्लिम महिला से मूक संवाद करता है तो आंसू भी ले आता है। कश्मीर फाइल्स और K G F 2 की कमाई का अंतर यही है। K G F 2 किस्तों की वह तुरपाई है जो समाज को जोड़ने में मदद करती है। मुंबई का सिनेमा जब लकीर के एक तरफ खड़े होकर दूसरी तरफ से विलन तलाश रहा है तो पहले आर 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 और अब K G F 2 में सामाजिक समरसता की एक नई इबारत लिखी जा रही है। यहाँ मुश्किल में काम आने वाले लोगों के मजहब पर भी भीम को भी फख्र है और रॉकी को भी। इन दोनों फिल्मों की सफलता का राज भी यही है। इन्हें देखते हुए आपको पास की सीट पर बैठे दर्शक से सतर्क नहीं रहना होता। फिल्म K G F Chapter 2 में Yash के बाद Raveena Tandon और Sanjay Dutt दोनों का काम दमदार है।
Raveena Tandon ने तो जिस गरिमा और गमक के साथ प्रधानमंत्री का किरदार निभाया है, वह उन्हें आने वाले दिनों में पुरस्कार भी दिला सकता है। Sanjay Dutt इस महिला में अग्निपथ के कांचा से भी आगे निकल गए। उनकी वेशभूषा और उनके किरदार का रूप चित्रण हालांकि एक विदेशी सीरीज के किरदार से सौ फीसदी प्रेरित दिखता है, लेकिन उनका काम रौबदार है। Srinidhi Shetty तो अब K G F थ्री में नहीं देखेंगे, लेकिन समंदर की अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं में सोया रॉकी फिर लूटने वाला है। फिल्म K G F Chapter 2 एक विशुद्ध मसाला फिल्म है। कहानी बहुत हिंसक है, किरदार बातें कम करते हैं, अस्त्र शस्त्र ज़्यादा चलाते हैं। ठेठ मुंबईया फिल्मों के मसालों को हाल के दिनों की कथानक आधारित फिल्मों में मिस करते रहे Hindi सिनेमा के दर्शकों को ये फिल्म खूब पसंद आ सकती है। बस ध्यान रहे कि इस फिल्म में वैसे तो वरुणा श्रृंगार और वात्सल्य के रंग भी हैं, लेकिन कहानी असल में भीतस्म रौद्र और भयानक रसों में ज़्यादा पगी है। K G F Chapter 2 की कहानी को लेकर एक डायलॉग है। यह एक छोटे से गांव में रह रही मां के जिद की कहानी है और उसी जिद को पूरा करने के लिए रॉकी किसी भी हद तक जा सकता है। वाकई K G F Chapter 2 में निर्देशक Prashanth Neel और Yash उस वादे को पूरा किया और इस बार चैप्टर 2 में उसे और ज़्यादा भव्य, विशाल, इमोशन और एंटरटेनिंग बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लगभग चार सालों के लंबे इंतजार के बाद चैप्टर 2 आई है और फिल्म देखकर कहा जा सकता है कि उन्होंने अपने फैंस को जरा भी निराश नहीं किया। अमूमन फिल्म की सफलता के बाद sequel कई बार उतना प्रभावी नहीं बन पाती, मगर यहाँ निर्देशक Prashanth Neel ग्रेजर रोंगटे खड़े कर देने वाले एक्शन, Yash के स्वैग और स्टाइल के साथ बॉलीवुड के Sanjay Dutt और Raveena Tandon जैसे माहिर अदाकारों को जोड़कर Hindi दर्शकों के लिए एंटरटेनिंग का तगड़ा डोज तैयार करने में कामयाब रहे हैं। दूसरे भाग की कहानी वहीं से शुरू होती है जहां पहला भाग समाप्त हुआ था। रॉकी भाई गरुड़ा को मारकर K G F का नया सुल्तान बन गया है। उसे वहां के लोगों का बेइंतहा प्यार हासिल है और उसी प्यार के बलबूते पर और उसी प्यार के बलबूते पर वो रॉकी को अपना खुदा मानते हैं। यहाँ रॉकी आंधी तूफान की तरह आगे बढ़ता जा रहा है। एक मंजिल फतेह करने के बाद वो दूसरी मंजिल पर जीत हासिल करता जाता है। उसे K G F का सारा सोना चाहिए। अपनी माँ से किया गया वादा जो पूरा करना है कि उसे दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनना है। उसकी राह आसान नहीं है। उसके दुश्मनों की तादाद बढ़ती जाती है। गरुड़ा के वहशी भाई अधीरा, जिसकी तलवार खून की प्यासी है, उसका सबसे बड़ा दुश्मन है। Yash को अधीरा साथ ही देश की ईमानदार प्रधानमंत्री रश्मिका सेन के विरोध और आक्रोश का सामना करना पड़ता है। अब उसकी ज़िंदगी में श्रीनिधि प्यार की बहार ले आई तो उस पर उसकी भी जिम्मेदारी है। क्या रॉकी अपने दुश्मनों को मात दे पाएगा? क्या वह अपनी माँ से किया हुआ वादा निभा पाएगा? अपने प्यार के साथ इंसाफ कर पाएगा? इन सारे सवालों के जवाब आपको फिल्म में मिलेंगे।
मगर हम आपको इतना ज़रूर बता सकते हैं कि फिल्म क्लाइमैक्स में यह भी तय कर देती है कि K.G.F Chapter 3 की भी योजना है। निर्देशक के रूप में Prashanth Neel स्पष्ट थे कि उन्हें चैप्टर वन की तरह हाई ऑक्टेन एक्शन वाली इंटरटेनिंग फिल्म बनानी है। यही वजह है कि चैप्टर वन की परंपरा का निर्वाह करते हुए उन्होंने इसमें भी अंधेरी, मैली कुचली और दशहत भरी दहशत भरी दुनिया पेश की है। फिल्म में रॉ एक्शन का जलवा देखने को मिलता है, जहां बंदूकों के साथ साथ हथौड़े, चापर, चाकू और आग खूबी से इस्तेमाल हुआ है। पहले भाग में नायक और अन्य किरदारों को डेवलप करने में उन्होंने खासा समय लगाया, मगर इंटरवल के बाद फिल्म का घटनाक्रम तेजी से बढ़ता है। इस बार निर्देशक नायक के भावात्मक पक्ष पर भी जोर देते हैं, मगर साथ ही एक मजबूत एंग्री यंग मैन भी उभरता है, जो कहीं ना कहीं समा, समाज के शोषित वर्ग के लिए मसीहा है। अपनी कहानी और पात्रों के जरिए Prashanth Neel धार्मिक सौहार्द का परिचय देना नहीं भूलते, जो मौजूदा हालात में पॉजिटिव मैसेज देता है। हाँ, फिल्म का वर्तमान और अतीत का सफ़र थोड़ा कंफ्यूज जरूर करता है। रॉकी और अधीरा के फाइट सीक्वेंस कमाल के हैं। फिल्म का क्लाइमैक्स यश के फैंस को जज्बाती कर देगा। हालांकि फिल्म की लंबाई अगर 10-15 मिनट कम होती तो कहानी और तो कहानी और धारदार हो सकती थी। बैकग्राउंड म्यूजिक और सिनेमेटोग्राफी को फिल्म का प्लस पॉइंट कहना गलत ना होगा। इसमें कोई शक नहीं है कि पूरी फिल्म यश की है। यश अपनी स्टाइल, अदाओं और अंदाज से अपने स्वैग को बनाए रखने में कामयाब रहे हैं। फिल्म में एक्शन और हिंसक दृश्यों की भरमार है, मगर उसके बीच में यश कहीं अपने डायलॉग्स तो कहीं कॉमेडी तो कहीं अपना जज्बाती पहलू दिखाकर उसे मनोरंजक बनाते जाते हैं। फिल्म में हीरोइन श्रीनिधि के लिए यश का यह डायलॉग इसे मैं एंटरटेनिंग के लिए लाया हूँ खलता है। युवाओं के हीरो बन चुके यश को ऐसे संवादों से परहेज करना चाहिए। नायिका के रूप में श्रीनिधि कई फ्रेम्स में नजर तो आती हैं, मगर उनकी भूमिका का औचित्य समझ नहीं आता। अधीरा के रूप में Sanjay Dutt सशक्त उपस्थित दर्शाते हैं, तो वही Raveena Tandon चुनिंदा दृश्यों में बाजी मार ले जाती हैं। सूत्रधार के रूप में Prakash Raj, सीबीआई अधिकारी के रूप में Rao Ramesh और अन्य सहयोगी कास्ट मजबूत है। इसके फैंस और एक्शन ड्रामा सिनेमा के शौकीन यह फिल्म जरूर देखें, उन्हें यह फिल्म निराश नहीं करेगी। यह कहानी वहीं से शुरू होती है जहां ख़त्म होती है। गोल्ड का बिजनेस करने वाला रॉकी भाई वापस आ गया है अपना K.G.F शहर बसाने। उसे और अधिक सोना चाहिए, लेकिन अपने लिए नहीं, पूरे गांव के लोगों के लिए। लेकिन इस बार उसका सामना एक खतरनाक खलनायक अधीरा यानी Sanjay Dutt से होता है, जिसकी तलवार को सिर्फ खून चखने की आदत हो गई है। रॉकी भाई को शुरुआत में तो वह हिलाने में कामयाब होता है, लेकिन फिर किस तरह से रॉकी उसको मात देता है या नहीं दे पाता और अपने लोगों के लिए अपना साम्राज्य स्थापित कर पाता है या नहीं, यही इस फिल्म में ट्विस्ट के साथ दिखाया गया है। कहानी में एक बड़ा ट्विस्ट रमिका ने Raveena Tandon की सत्ता भी लाती है, लेकिन वह ट्विस्ट क्या है, यह सब देखना फिल्म को मज़ेदार बनाता है, क्योंकि इस फिल्म में ड्रामा और एक्शन भरपूर है, जिसे देखकर आप हैरान हो जाएंगे। अमूमन ऐसी मसाला फिल्मों में कहानी का ग्राफ काफ़ी ऊपर नीचे होता रहता है, लेकिन इस फिल्म के निर्देशक ने कहानी के ग्राफ को न सिर्फ ड्रामा, दमदार डायलॉग्स, इमोशंस और एक्शन से बांधे रखा है, बल्कि फिल्म में गजब का सिनेमैटिक अनुभव भी है।
एक्शन सीन खूबसूरती से डिजाइन किए गए हैं। एक अलग ही आरा नजर आता किरदार का है। हमेशा की तरह साउथ इंडियन फिल्मों में महिला पात्रों को कमज़ोर दिखाते हैं, वह नहीं होना चाहिए। यश ने चार साल में खुद पर और मेहनत की है। उन्होंने एक टोन पकड़ा है अपने किरदार और वह उनके दर्शकों को खूब पसंद आने वाला है। श्रीनिधि के लिए फिल्म में कुछ भी करने को नहीं था। रवीना फॉर्म में दिखी हैं। Sanjay Dutt ने शानदार काम किया है। उनके किरदार से डर लगता है। Prakash Raj का भी काम अच्छा है। Film K G F Chapter 2 यानी K G F 2 को देखने के बाद सबसे पहले वह बात जो सभी लोग सबसे पहले जानना चाहते हैं, क्या K G F 3 भी बनेगी? तो इसका जवाब हाँ में है। फिल्म बनाने वालों ने फिल्म के अगले अध्याय का सूत्र फिल्म के क्लाइमैक्स में दिखा दिया है। Film K G F Chapter 2 एक विशाल कैनवास के लिए सोची गई कहानी है। आईमैक्स पर इसे देखने का आनंद ही कुछ और है। हाँ, बशर्ते सिनेमा घर का ऑडियो सिस्टम ठीक से काम कर रहा हो। सिनेमा दृश्य श्रव्य माध्यम है। अंग्रेजी में ऑडियो विजुअल, जो दिख रहा है और जो सुनाई दे रहा है उसका संतुलन film K G F Chapter 2 में कमाल का साधा गया है। पर्दे पर कुछ नहीं दिख रहा हो और आवाज़ आ रही हो तो भी दर्शक समझ जाता है कि आवाज़ आ रही है, आखिर क्या चल रहा है। ये फिल्म सिनेमा में एंग्री यंग मैन का वजूद भी तलाशती है और जिस तरह यश के पर्दे पर पहले प्रवेश पर सिनेमा हॉल में दर्शकों की सीटियाँ, तालियां और शब्दावलियाँ गूंजती हैं, उनसे लगता है कि, कि सिनेमा असल में यही है। This is Yash. Film K G F Chapter 2 की कहानी कोलार गोल्ड फील्ड पर कब्जे की कहानी में पिछली फिल्म में ही तब्दील हो चुकी थी। मुंबई से निकला रॉकी अब दुनिया पर राज करना चाहता है। प्रधानमंत्री कार्यालय के प्रतीक्षा कक्ष में वह अपना परिचय देश के सीईओ के रूप में देता है। सोने के अवैध कारोबार की देश विदेश से कड़ियां जोड़ती यह फिल्म देश की वित्तीय व्यवस्था की उस कमजोर कड़ी पर भी चोट करती है जिसमें गुमनाम लोगों के बैंक खाते खोलकर लोग रातों रात अरबपति बन गए। Film K G F Chapter 2 की कहानी सुनने के लिए इस बार आनंद नहीं है। कहानी उनका बेटा विजयेंद्र सुना रहा है। कहानी के किरदार जाने पहचाने हैं। फिल्म अपनी पूर्ववर्ती फिल्म आर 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 की तरह दिल्ली तक चढ़कर आती है। दक्षिण में बन रहे सिनेमा की कहानी को उत्तर तक लाने की जो शुरुआत मणिरत्नम ने फिल्म रोजा में की थी, उस परंपरा का वाहक अब आर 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 और K G F Chapter 2 जैसी मेगा बजट फिल्में कर रही हैं। निर्देशक Prashanth Neel की film K G F Chapter 2 को लेकर Hindi भाषी दर्शकों में आर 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 से बेहतर उत्साह है। फिल्म ये भी आर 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 से बेहतर बन पड़ी है। हालांकि आर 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 और film K G F Chapter 2 दोनों की कम से कम एक कमजोर कड़ी समान है और वह है इसका ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खिंचता क्लाइमैक्स। K G F Chapter 2 को Hindi में लिखने वाली टीम ने कमाल का काम किया है। इसके संवाद आपको आखिर तक याद रह जाते हैं, जैसे यहाँ सिर शाश्वत नहीं है, सिर्फ ताज शाश्वत है, या फिर हिम्मत के लिए दो चीज़ें चाहिए होती हैं, एक पागलपन और दूसरा ईमानदारी। पागलपन हम यहाँ रोज़ देखते हैं और ये देखो ईमानदारी। फिल्म में एक जगह रॉकी ये भी कहता है कि ये माँ की जिद की कहानी है। लेखक और निर्देशक Prashanth Neel के जुनून से बनी इस फिल्म में सलीम जावेद की लिखावट के सारे फार्मूले हैं। ध्यान से देखेंगे तो Yash के हाव भाव, उनके पहनावे, उनकी अकड़ और उनके रुआब में आपको कभी दीवार, कभी शोले तो कभी सुहाग के अमिताभ बच्चन का अक्स नजर आएगा। बड़े पर्दे पर सत्तर के दशक में देश के गुस्से को एक रूप देने की सलीम जावेद की कोशिश को अमिताभ बच्चन ने एंग्री यंग मैन का अवतार दिया था। गुस्सा युवाओं में फिर पनप रहा है। फिल्म K G F Chapter 2 की कहानी हालांकि सत्तर के दशक से अस्सी के दशक तक आ चुकी है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर वो रॉकी वार करता है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर रॉकी वार करता है। संसद में भी उसकी सेना घुस जाती है। ये सब इसके बावजूद कि रॉकी वायलेंस पसंद नहीं करता। अब वायलेंस रॉकी को पसंद करे तो वह क्या करे। रॉकी के किरदार में Yash ने फिर एक बार महफिल लूट ली है। उनका मैनरिज्म तालियां बटोरता है, उनका स्टाइल सीटियां बटोरता है। और जब रॉकी पर्दे पर अपनी माँ, पत्नी या बस्ती की एक मुस्लिम महिला से मूक संवाद करता है तो आंसू भी ले आता है। कश्मीर फाइल्स और K G F 2 की कमाई का अंतर यही है। K G F 2 किस्तों की वह तुरपाई है जो समाज को जोड़ने में मदद करती है। मुंबई का सिनेमा जब लकीर के एक तरफ खड़े होकर दूसरी तरफ से विलन तलाश रहा है तो पहले आर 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 और अब K G F 2 में सामाजिक समरसता की एक नई इबारत लिखी जा रही है। यहाँ मुश्किल में काम आने वाले लोगों के मजहब पर भी भीम को भी फख्र है और रॉकी को भी। इन दोनों फिल्मों की सफलता का राज भी यही है। इन्हें देखते हुए आपको पास की सीट पर बैठे दर्शक से सतर्क नहीं रहना होता। फिल्म K G F Chapter 2 में Yash के बाद Raveena Tandon और Sanjay Dutt दोनों का काम दमदार है। Raveena Tandon ने तो जिस गरिमा और गमक के साथ प्रधानमंत्री का किरदार निभाया है वह उन्हें आने वाले दिनों में पुरस्कार भी दिला सकता है। Sanjay Dutt इस महिला में अग्निपथ के कांचा से भी आगे निकल गए। उनकी वेशभूषा और उनके किरदार का रूप चित्रण हालांकि एक विदेशी सीरीज के किरदार से सौ फीसदी प्रेरित दिखता है, लेकिन उनका काम रौबदार है। Srinidhi Shetty तो अब K G F 3 में नहीं देखेंगी, लेकिन समंदर की अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं में सोया रॉकी फिर लूटने वाला है। फिल्म K G F Chapter 2 एक विशुद्ध मसाला फिल्म है। कहानी बहुत हिंसक है, किरदार बातें कम करते हैं, अस्त्र शस्त्र ज़्यादा चलाते हैं। ठेठ मुंबईया फिल्मों के मसालों को हाल के दिनों की कथानक आधारित फिल्मों में मिस करते रहे Hindi सिनेमा के दर्शकों को ये फिल्म खूब पसंद आ सकती है। बस ध्यान रहे कि इस फिल्म में वैसे तो वरुणा, श्रृंगार और वात्सल्य के रंग भी हैं, लेकिन कहानी असल में भीतस्म, रौद्र और भयानक रसों में ज़्यादा पकी है। K G F Chapter 2 की कहानी को लेकर एक डायलॉग है। यह एक छोटे से गांव में रह रही मां के जिद की कहानी है और उसी जिद को पूरा करने के लिए रॉकी किसी भी हद तक जा सकता है। वाकई K G F Chapter 2 में निर्देशक Prashanth Neel और Yash उस वादे को पूरा किया और इस बार चैप्टर 2 में उसे और ज़्यादा भव्य, विशाल, इमोशन और एंटरटेनिंग बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लगभग चार सालों के लंबे इंतजार के बाद चैप्टर 2 आई है और फिल्म देखकर कहा जा सकता है कि उन्होंने अपने फैंस को जरा भी निराश नहीं किया।
अमूमन फिल्म की सफलता के बाद सीक्वल कई बार उतना प्रभावी नहीं बन पाती, मगर यहाँ निर्देशक Prashanth Neel ग्रेजर रोंगटे खड़े कर देने वाले एक्शन, यश के स्वैग और स्टाइल के साथ बॉलीवुड के Sanjay Dutt और Raveena Tandon जैसे माहिर अदाकारों को जोड़कर Hindi दर्शकों के लिए एंटरटेनिंग का तगड़ा डोज तैयार करने में कामयाब रहे हैं। दूसरे भाग की कहानी वहीं से शुरू होती है जहां पहला भाग समाप्त हुआ था। रॉकी भाई गरुड़ा को मारकर K G F का नया सुल्तान बन गया है। उसे वहां के लोगों का बेइंतहा प्यार हासिल है और उसी प्यार के बलबूते पर और उसी प्यार के बलबूते पर वो रॉकी को अपना खुदा मानते हैं। यहाँ रॉकी आंधी तूफान की तरह आगे बढ़ता जा रहा है। एक मंजिल फतेह करने के बाद वो दूसरी मंजिल पर जीत हासिल करता जाता है। उसे K G F का सारा सोना चाहिए। अपनी माँ से किया गया वादा जो पूरा करना है कि उसे दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनना है। उसकी राह आसान नहीं है। उसके दुश्मनों की तादाद बढ़ती जाती है। गरुड़ा के वहशी भाई अधीरा, जिसकी तलवार खून की प्यासी है, उसका सबसे बड़ा दुश्मन है। Yash को अधीरा साथ ही देश की ईमानदार प्रधानमंत्री रश्मिका सेन के विरोध और आक्रोश का सामना करना पड़ता है। अब उसकी ज़िंदगी में श्रीनिधि प्यार की बहार ले आई तो उस पर उसकी भी जिम्मेदारी है। क्या रॉकी अपने दुश्मनों को मात दे पाएगा? क्या वह अपनी माँ से किया हुआ वादा निभा पाएगा? अपने प्यार के साथ इंसाफ कर पाएगा? इन सारे सवालों के जवाब आपको फिल्म में मिलेंगे। मगर हम आपको इतना ज़रूर बता सकते हैं कि फिल्म क्लाइमैक्स में यह भी तय कर देती है कि K G F Chapter 3 की भी योजना है। निर्देशक के रूप में Prashanth Neel स्पष्ट थे कि उन्हें चैप्टर 1 की तरह हाई ऑक्टेन एक्शन वाली इंटरटेनिंग फिल्म बनानी है। यही वजह है कि चैप्टर 1 की परंपरा का निर्वाह करते हुए उन्होंने इसमें भी अंधेरी, मैली कुचली और दहशत भरी दहशत भरी दुनिया पेश की है। फिल्म में रॉ एक्शन का जलवा देखने को मिलता है, जहां बंदूकों के साथ साथ हथौड़े, चापर, चाकू और आग खूबी से इस्तेमाल हुआ है। पहले भाग में नायक और अन्य किरदारों को डेवलप करने में उन्होंने खासा समय लगाया, मगर इंटरवल के बाद फिल्म का घटनाक्रम तेजी से बढ़ता है। इस बार निर्देशक नायक के भावात्मक पक्ष पर भी जोर देते हैं, मगर साथ ही एक मजबूत एंग्री यंग मैन भी उभरता है, जो कहीं ना कहीं समा-, समाज के शोषित वर्ग के लिए मसीहा है। अपनी कहानी और पात्रों के जरिए Prashanth Neel धार्मिक सौहार्द का परिचय देना नहीं भूलते, जो मौजूदा हालात में पॉजिटिव मैसेज देता है। हाँ, फिल्म का वर्तमान और अतीत का सफ़र थोड़ा कंफ्यूज जरूर करता है। रॉकी और अधीरा के फाइट सीक्वेंस कमाल के हैं। फिल्म का क्लाइमैक्स Yash के फैंस को जज्बाती कर देगा। हालांकि फिल्म की लंबाई अगर 10-15 मिनट कम होती तो कहानी और तो कहानी और धारदार हो सकती थी। बैकग्राउंड म्यूजिक और सिनेमेटोग्राफी को फिल्म का प्लस पॉइंट कहना गलत ना होगा। इसमें कोई शक नहीं है कि पूरी फिल्म Yash की है।
यश अपनी स्टाइल, अदाओं और अंदाज से अपने स्वैग को बनाए रखने में कामयाब रहे हैं। फिल्म में एक्शन और हिंसक दृश्यों की भरमार है, मगर उसके बीच में यश कहीं अपने डायलॉग्स तो कहीं कॉमेडी तो कहीं अपना जज्बाती पहलू दिखाकर उसे मनोरंजक बनाते जाते हैं। फिल्म में हीरोइन श्रीनिधि के लिए यश का यह डायलॉग इसे मैं एंटरटेनिंग के लिए लाया हूँ खलता है। युवाओं के हीरो बन चुके यश को ऐसे संवादों से परहेज करना चाहिए। नायिका के रूप में श्रीनिधि कई फ्रेम्स में नजर तो आती हैं, मगर उनकी भूमिका का औचित्य समझ नहीं आता। अधीरा के रूप में Sanjay Dutt सशक्त उपस्थित दर्शाते हैं, तो वही Raveena Tandon चुनिंदा दृश्यों में बाजी मार ले जाती हैं। सूत्रधार के रूप में Prakash Raj, सीबीआई अधिकारी के रूप में Rao उमेश और अन्य सहयोगी कास्ट मजबूत है। इसके फैंस और एक्शन ड्रामा सिनेमा के शौकीन यह फिल्म जरूर देखें, उन्हें यह फिल्म निराश नहीं करेगी। यह कहानी वहीं से शुरू होती है जहां ख़त्म होती है। गोल्ड का बिजनेस करने वाला रॉकी भाई वापस आ गया है अपना K.G.F शहर बसाने। उसे और अधिक सोना चाहिए, लेकिन अपने लिए नहीं, पूरे गांव के लोगों के लिए। लेकिन इस बार उसका सामना एक खतरनाक खलनायक अधीरा यानी Sanjay Dutt से होता है, जिसकी तलवार को सिर्फ खून चखने की आदत हो गई है। रॉकी भाई को शुरुआत में तो वह हिलाने में कामयाब होता है, लेकिन फिर किस तरह से रॉकी उसको मात देता है या नहीं दे पाता और अपने लोगों के लिए अपना साम्राज्य स्थापित कर पाता है या नहीं, यही इस फिल्म में ट्विस्ट के साथ दिखाया गया है। कहानी में एक बड़ा ट्विस्ट रमिका ने Raveena Tandon की सत्ता भी लाती है, लेकिन वह ट्विस्ट क्या है, यह सब देखना फिल्म को मज़ेदार बनाता है, क्योंकि इस फिल्म में ड्रामा और एक्शन भरपूर है, जिसे देखकर आप हैरान हो जाएंगे। अमूमन ऐसी मसाला फिल्मों में कहानी का ग्राफ काफ़ी ऊपर नीचे होता रहता है, लेकिन इस फिल्म के निर्देशक ने कहानी के ग्राफ को न सिर्फ ड्रामा, दमदार डायलॉग्स, इमोशंस और एक्शन से बांधे रखा है, बल्कि फिल्म में गजब का सिनेमैटिक अनुभव भी है। एक्शन सीन खूबसूरती से डिजाइन किए गए हैं, एक अलग ही आरा नज़र आता किरदार का है। हमेशा की तरह साउथ इंडियन फिल्मों में महिला पात्रों को कमज़ोर दिखाते हैं, वह नहीं होना चाहिए। यश ने चार साल में खुद पर और मेहनत की है। उन्होंने एक टोन पकड़ा है अपने किरदार और वह उनके दर्शकों को खूब पसंद आने वाला है। श्रीनिधि के लिए फिल्म में कुछ भी करने को नहीं था, रवीना फॉर्म में दिखी हैं। Sanjay Dutt ने शानदार काम किया है, उनके किरदार से डर लगता है। Prakash Raj का भी काम अच्छा है। Film K G F Chapter 2 यानी K.G.F 2 को देखने के बाद सबसे पहले वह बात जो सभी लोग सबसे पहले जानना चाहते हैं, क्या K.G.F 3 भी बनेगी? तो इसका जवाब हाँ में है। फिल्म बनाने वालों ने फिल्म के अगले अध्याय का सूत्र फिल्म के क्लाइमैक्स में दिखा दिया है। Film K.G.F Chapter 2 एक विशाल कैनवास के लिए सोची गई कहानी है। आईमैक्स पर इसे देखने का आनंद ही कुछ और है। हाँ, बशर्ते सिनेमा घर का ऑडियो सिस्टम ठीक से काम कर रहा हो। सिनेमा दृश्य श्रव्य माध्यम है। अंग्रेजी में ऑडियो विजुअल जो दिख रहा है और जो सुनाई दे रहा है उसका संतुलन film K.G.F Chapter 2 में कमाल का साधा गया है। पर्दे पर कुछ नहीं दिख रहा हो और आवाज़ आ रही हो तो भी दर्शक समझ जाता है कि आवाज़ आ रही है, आखिर क्या चल रहा है। ये फिल्म सिनेमा में एंग्री यंग मैन का वजूद भी तलाशती है और जिस तरह यश के पर्दे पर पहले प्रवेश पर सिनेमा हॉल में दर्शकों की सीटियाँ, तालियां और शब्दावलियाँ गूंजती हैं, उनसे लगता है कि, कि सिनेमा असल में यही है।
This is Yash. Film K G F chapter two की कहानी कोलार गोल्ड फील्ड पर कब्जे की कहानी में पिछली फिल्म में ही तब्दील हो चुकी थी। मुंबई से निकला रॉकी अब दुनिया पर राज करना चाहता है। प्रधानमंत्री कार्यालय के प्रतीक्षा कक्ष में वह अपना परिचय देश के सीईओ के रूप में देता है। सोने के अवैध कारोबार की देश विदेश से कड़ियां जोड़ती यह फिल्म देश की वित्तीय व्यवस्था की उस कमजोर कड़ी पर भी चोट करती है जिसमें गुमनाम लोगों के बैंक खाते खोलकर लोग रातों रात अरबपति बन गए। फिल्म K G F chapter two की कहानी सुनने के लिए इस बार आनंद नहीं है। कहानी उनका बेटा विजयेंद्र सुना रहा है। कहानी के किरदार जाने पहचाने हैं। फिल्म अपनी पूर्ववर्ती फिल्म आर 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 की तरह दिल्ली तक चढ़कर आती है। दक्षिण में बन रहे सिनेमा की कहानी को उत्तर तक लाने की जो शुरुआत मणिरत्नम ने फिल्म रोजा में की थी, उस परंपरा का वाहक अब आर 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 और K G F Chapter 2 जैसी मेगा बजट फिल्में कर रही हैं। निर्देशक Prashanth Neel की फिल्म K G F Chapter 2 को लेकर Hindi भाषी दर्शकों में आर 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 से बेहतर उत्साह है। फिल्म ये भी आर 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 से बेहतर बन पड़ी है। हालांकि आर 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 और फिल्म K G F Chapter 2 दोनों की कम से कम एक कमजोर कड़ी समान है और वह है इसका ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खिंचता क्लाइमैक्स। K G F Chapter 2 को Hindi में लिखने वाली टीम ने कमाल का काम किया है। इसके संवाद आपको आखिर तक याद रह जाते हैं। जैसे यहाँ सिर शाश्वत नहीं है, सिर्फ ताज शाश्वत है, या फिर हिम्मत के लिए दो चीज़ें चाहिए होती हैं, एक पागलपन और दूसरा ईमानदारी। पागलपन हम यहाँ रोज़ देखते हैं और ये देखो ईमानदारी। फिल्म में एक जगह रॉकी ये भी कहता है कि ये माँ की जिद की कहानी है। लेखक और निर्देशक Prashanth Neel के जुनून से बनी इस फिल्म में सलीम जावेद की लिखावट के सारे फार्मूले हैं। ध्यान से देखेंगे तो Yash के हाव भाव, उनके पहनावे, उनकी अकड़ और उनके रुआब में आपको कभी दीवार, कभी शोले तो कभी सुहाग के अमिताभ बच्चन का अक्स नजर आएगा। बड़े पर्दे पर सत्तर के दशक में देश के गुस्से को एक रूप देने की सलीम जावेद की कोशिश को अमिताभ बच्चन ने एंग्री यंग मैन का अवतार दिया था। गुस्सा युवाओं में फिर पनप रहा है। फिल्म K G F Chapter 2 की कहानी हालांकि सत्तर के दशक से अस्सी के दशक तक आ चुकी है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर वो रॉकी वार करता है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर रॉकी वार करता है। संसद में भी उसकी सेना घुस जाती है। ये सब इसके बावजूद कि रॉकी वायलेंस पसंद नहीं करता। अब वायलेंस रॉकी को पसंद करे तो वह क्या करे। रॉकी के किरदार में Yash ने फिर एक बार महफिल लूट ली है। उनका मैनरिज्म तालियां बटोरता है, उनका स्टाइल सीटियां बटोरता है। और जब रॉकी पर्दे पर अपनी मां, पत्नी या बस्ती की एक मुस्लिम महिला से मूक संवाद करता है तो आंसू भी ले आता है। कश्मीर फाइल्स और K G F 2 की कमाई का अंतर यही है। K G F 2 किस्तों की वह तुरपाई है जो समाज को जोड़ने में मदद करती है। मुंबई का सिनेमा जब लकीर के एक तरफ खड़े होकर दूसरी तरफ से विलन तलाश रहा है तो पहले आर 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 और अब K G F 2 में सामाजिक समरसता की एक नई इबारत लिखी जा रही है। यहाँ मुश्किल में काम आने वाले लोगों के मजहब पर भी भीम को भी फख्र है और रॉकी को भी। इन दोनों फिल्मों की सफलता का राज भी यही है। इन्हें देखते हुए आपको पास की सीट पर बैठे दर्शक से सतर्क नहीं रहना होता। फिल्म K G F Chapter 2 में Yash के बाद Raveena Tandon और Sanjay Dutt दोनों का काम दमदार है।
Raveena Tandon ने तो जिस गरिमा और गमक के साथ प्रधानमंत्री का किरदार निभाया है, वह उन्हें आने वाले दिनों में पुरस्कार भी दिला सकता है। Sanjay Dutt इस महिला में अग्निपथ के कांचा से भी आगे निकल गए। उनकी वेशभूषा और उनके किरदार का रूप चित्रण हालांकि एक विदेशी सीरीज के किरदार से सौ फीसदी प्रेरित दिखता है, लेकिन उनका काम रौबदार है। Srinidhi Shetty तो अब K G F थ्री में नहीं देखेंगे, लेकिन समंदर की अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं में सोया रॉकी फिर लूटने वाला है। फिल्म K G F Chapter 2 एक विशुद्ध मसाला फिल्म है। कहानी बहुत हिंसक है, किरदार बातें कम करते हैं, अस्त्र शस्त्र ज़्यादा चलाते हैं। ठेठ मुंबईया फिल्मों के मसालों को हाल के दिनों की कथानक आधारित फिल्मों में मिस करते रहे Hindi सिनेमा के दर्शकों को यह फिल्म खूब पसंद आ सकती है। बस ध्यान रहे कि इस फिल्म में वैसे तो वरुणा श्रृंगार और वात्सल्य के रंग भी हैं, लेकिन कहानी असल में भीतस्म रौद्र और भयानक रसों में ज़्यादा पकी है। K G F Chapter 2 की कहानी को लेकर एक डायलॉग है। यह एक छोटे से गांव में रह रही मां के जिद की कहानी है और उसी जिद को पूरा करने के लिए रॉकी किसी भी हद तक जा सकता है। वाकई K G F Chapter 2 में निर्देशक Prashanth Neel और Yash उस वादे को पूरा किया और इस बार चैप्टर 2 में उसे और ज़्यादा भव्य, विशाल, इमोशन और एंटरटेनिंग बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लगभग चार सालों के लंबे इंतजार के बाद चैप्टर 2 आई है और फिल्म देखकर कहा जा सकता है कि उन्होंने अपने फैंस को जरा भी निराश नहीं किया। अमूमन फिल्म की सफलता के बाद sequel कई बार उतना प्रभावी नहीं बन पाती, मगर यहाँ निर्देशक Prashanth Neel ग्रेजर रोंगटे खड़े कर देने वाले एक्शन, Yash के स्वैग और स्टाइल के साथ बॉलीवुड के Sanjay Dutt और Raveena Tandon जैसे माहिर अदाकारों को जोड़कर Hindi दर्शकों के लिए एंटरटेनिंग का तगड़ा डोज तैयार करने में कामयाब रहे हैं। दूसरे भाग की कहानी वहीं से शुरू होती है जहां पहला भाग समाप्त हुआ था। रॉकी भाई गरुड़ा को मारकर K G F का नया सुल्तान बन गया है। उसे वहां के लोगों का बेइंतहा प्यार हासिल है और उसी प्यार के बलबूते पर और उसी प्यार के बलबूते पर वो रॉकी को अपना खुदा मानते हैं। यहाँ रॉकी आंधी तूफान की तरह आगे बढ़ता जा रहा है। एक मंजिल फतेह करने के बाद वो दूसरी मंजिल पर जीत हासिल करता जाता है। उसे K G F का सारा सोना चाहिए। अपनी माँ से किया गया वादा जो पूरा करना है कि उसे दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनना है। उसकी राह आसान नहीं है। उसके दुश्मनों की तादाद बढ़ती जाती है। गरुड़ा के वहशी भाई अधीरा, जिसकी तलवार खून की प्यासी है, उसका सबसे बड़ा दुश्मन है। Yash को अधीरा साथ ही देश की ईमानदार प्रधानमंत्री रश्मिका सेन के विरोध और आक्रोश का सामना करना पड़ता है। अब उसकी ज़िंदगी में श्रीनिधि प्यार की बहार ले आई तो उस पर उसकी भी जिम्मेदारी है। क्या रॉकी अपने दुश्मनों को मात दे पाएगा? क्या वह अपनी माँ से किया हुआ वादा निभा पाएगा? अपने प्यार के साथ इंसाफ कर पाएगा? इन सारे सवालों के जवाब आपको फिल्म में मिलेंगे।
मगर हम आपको इतना ज़रूर बता सकते हैं कि फिल्म क्लाइमैक्स में यह भी तय कर देती है कि K.G.F Chapter 3 की भी योजना है। निर्देशक के रूप में Prashanth Neel स्पष्ट है कि उन्हें चैप्टर वन की तरह हाई ऑक्टन एक्शन वाली इंटरटेनिंग फिल्म बनानी है। यही वजह है कि चैप्टर वन की परंपरा का निर्वाह करते हुए उन्होंने इसमें भी अंधेरी, मैली कुचली और दशहत भरी दहशत भरी दुनिया पेश की है। फिल्म में रॉ एक्शन का जलवा देखने को मिलता है, जहां बंदूकों के साथ साथ हथौड़े, चापर, चाकू और आग खूबी से इस्तेमाल हुआ है। पहले भाग में नायक और अन्य किरदारों को डेवलप करने में उन्होंने खासा समय लगाया, मगर इंटरवल के बाद फिल्म का घटनाक्रम तेजी से बढ़ता है। इस बार निर्देशक नायक के भावात्मक पक्ष पर भी जोर देते हैं, मगर साथ ही एक मजबूत एंग्री यंग मैन भी उभरता है, जो कहीं ना कहीं समा, समाज के शोषित वर्ग के लिए मसीहा है। अपनी कहानी और पात्रों के जरिए Prashanth Neel धार्मिक सौहार्द का परिचय देना नहीं भूलते, जो मौजूदा हालात में पॉजिटिव मैसेज देता है। हाँ, फिल्म का वर्तमान और अतीत का सफ़र थोड़ा कंफ्यूज जरूर करता है। रॉकी और अधीरा के फाइट सीक्वेंस कमाल के हैं। फिल्म का क्लाइमैक्स यश के फैंस को जज्बाती कर देगा। हालांकि फिल्म की लंबाई अगर 10-15 मिनट कम होती तो कहानी और तो कहानी और धारदार हो सकती थी। बैकग्राउंड म्यूजिक और सिनेमेटोग्राफी को फिल्म का प्लस पॉइंट कहना गलत ना होगा। इसमें कोई शक नहीं है कि पूरी फिल्म यश की है। यश अपनी स्टाइल, अदाओं और अंदाज से अपने स्वैग को बनाए रखने में कामयाब रहे हैं। फिल्म में एक्शन और हिंसक दृश्यों की भरमार है, मगर उसके बीच में यश कहीं अपने डायलॉग्स तो कहीं कॉमेडी तो कहीं अपना जज्बाती पहलू दिखाकर उसे मनोरंजक बनाते जाते हैं। फिल्म में हीरोइन श्रीनिधि के लिए यश का यह डायलॉग इसे मैं एंटरटेनिंग के लिए लाया हूँ खलता है। युवाओं के हीरो बन चुके यश को ऐसे संवादों से परहेज करना चाहिए। नायिका के रूप में श्रीनिधि कई फ्रेम्स में नजर तो आती हैं, मगर उनकी भूमिका का औचित्य समझ नहीं आता। अधीरा के रूप में Sanjay Dutt सशक्त उपस्थित दर्शाते हैं, तो वही Raveena Tandon चुनिंदा दृश्यों में बाजी मार ले जाती हैं। सूत्रधार के रूप में Prakash Raj, सीबीआई अधिकारी के रूप में Rao उमेश और अन्य सहयोगी कास्ट मजबूत है। यश के फैंस और एक्शन ड्रामा सिनेमा के शौकीन यह फिल्म जरूर देखें, उन्हें यह फिल्म निराश नहीं करेगी। यह कहानी वहीं से शुरू होती है जहां ख़त्म होती है। गोल्ड का बिजनेस करने वाला रॉकी भाई वापस आ गया है अपना K.G.F शहर बसाने। उसे और अधिक सोना चाहिए, लेकिन अपने लिए नहीं, पूरे गांव के लोगों के लिए। लेकिन इस बार उसका सामना एक खतरनाक खलनायक अधीरा यानी Sanjay Dutt से होता है, जिसकी तलवार को सिर्फ खून चखने की आदत हो गई है। रॉकी भाई को शुरुआत में तो वह हिलाने में कामयाब होता है, लेकिन फिर किस तरह से रॉकी उसको मात देता है या नहीं दे पाता और अपने लोगों के लिए अपना साम्राज्य स्थापित कर पाता है या नहीं, यही इस फिल्म में ट्विस्ट के साथ दिखाया गया है। कहानी में एक बड़ा ट्विस्ट रमिका ने Raveena Tandon की सत्ता भी लाती है, लेकिन वह ट्विस्ट क्या है, यह सब देखना फिल्म को मज़ेदार बनाता है, क्योंकि इस फिल्म में ड्रामा और एक्शन भरपूर है, जिसे देखकर आप हैरान हो जाएंगे। अमूमन ऐसी मसाला फिल्मों में कहानी का ग्राफ काफ़ी ऊपर नीचे होता रहता है, लेकिन इस फिल्म के निर्देशक ने कहानी के ग्राफ को न सिर्फ ड्रामा, दमदार डायलॉग्स, इमोशंस और एक्शन से बांधे रखा है, बल्कि फिल्म में गजब का सिनेमैटिक अनुभव भी है।
एक्शन सीन खूबसूरती से डिजाइन किए गए हैं। एक अलग ही आरा नजर आता किरदार का है। हमेशा की तरह साउथ इंडियन फिल्मों में महिला पात्रों को कमज़ोर दिखाते हैं, वह नहीं होना चाहिए। यश ने चार साल में खुद पर और मेहनत की है। उन्होंने एक टोन पकड़ा है अपने किरदार और वह उनके दर्शकों को खूब पसंद आने वाला है। श्रीनिधि के लिए फिल्म में कुछ भी करने को नहीं था। रवीना फॉर्म में दिखी हैं। Sanjay Dutt ने शानदार काम किया है। उनके किरदार से डर लगता है। Prakash Raj का भी काम अच्छा है। Film K G F Chapter 2 यानी K G F 2 को देखने के बाद सबसे पहले वह बात जो सभी लोग सबसे पहले जानना चाहते हैं, क्या K G F 3 भी बनेगी? तो इसका जवाब हाँ में है। फिल्म बनाने वालों ने फिल्म के अगले अध्याय का सूत्र फिल्म के क्लाइमैक्स में दिखा दिया है। Film K G F Chapter 2 एक विशाल कैनवास के लिए सोची गई कहानी है। आईमैक्स पर इसे देखने का आनंद ही कुछ और है। हाँ, बशर्ते सिनेमा घर का ऑडियो सिस्टम ठीक से काम कर रहा हो। सिनेमा दृश्य श्रव्य माध्यम है। अंग्रेजी में ऑडियो विजुअल, जो दिख रहा है और जो सुनाई दे रहा है उसका संतुलन film K G F Chapter 2 में कमाल का साधा गया है। पर्दे पर कुछ नहीं दिख रहा हो और आवाज़ आ रही हो तो भी दर्शक समझ जाता है कि आवाज़ आ रही है, आखिर क्या चल रहा है। ये फिल्म सिनेमा में एंग्री यंग मैन का वजूद भी तलाशती है और जिस तरह यश के पर्दे पर पहले प्रवेश पर सिनेमा हॉल में दर्शकों की सीटियां, तालियां और शब्दावलियां गूंजती हैं, उनसे लगता है कि, कि सिनेमा असल में यही है। This is Yash. Film K G F Chapter 2 की कहानी कोलार गोल्ड फील्ड पर कब्जे की कहानी में पिछली फिल्म में ही तब्दील हो चुकी थी। मुंबई से निकला रॉकी अब दुनिया पर राज करना चाहता है। प्रधानमंत्री कार्यालय के प्रतीक्षा कक्ष में वह अपना परिचय देश के सीईओ के रूप में देता है। सोने के अवैध कारोबार की देश विदेश से कड़ियां जोड़ती यह फिल्म देश की वित्तीय व्यवस्था की उस कमजोर कड़ी पर भी चोट करती है जिसमें गुमनाम लोगों के बैंक खाते खोलकर लोग रातों रात अरबपति बन गए। Film K G F Chapter 2 की कहानी सुनने के लिए इस बार आनंद नहीं है। कहानी उनका बेटा विजयेंद्र सुना रहा है। कहानी के किरदार जाने पहचाने हैं। फिल्म अपनी पूर्ववर्ती फिल्म आर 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 की तरह दिल्ली तक चढ़कर आती है। दक्षिण में बन रहे सिनेमा की कहानी को उत्तर तक लाने की जो शुरुआत मणिरत्नम ने फिल्म रोजा में की थी, उस परंपरा का वाहक अब आर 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 और K G F Chapter 2 जैसी मेगा बजट फिल्में कर रही हैं। निर्देशक Prashanth Neel की film K G F Chapter 2 को लेकर Hindi भाषी दर्शकों में आर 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 से बेहतर उत्साह है। फिल्म ये भी आर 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 से बेहतर बन पड़ी है। हालांकि आर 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 और film K G F Chapter 2 दोनों की कम से कम एक कमजोर कड़ी समान है और वह है इसका ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खिंचता क्लाइमैक्स। K G F Chapter 2 को Hindi में लिखने वाली टीम ने कमाल का काम किया है। इसके संवाद आपको आखिर तक याद रह जाते हैं, जैसे यहाँ सिर शाश्वत नहीं है, सिर्फ ताज शाश्वत है, या फिर हिम्मत के लिए दो चीज़ें चाहिए होती हैं, एक पागलपन और दूसरा ईमानदारी। पागलपन हम यहाँ रोज़ देखते हैं और ये देखो ईमानदारी। फिल्म में एक जगह रॉकी ये भी कहता है कि ये माँ की जिद की कहानी है। लेखक और निर्देशक Prashanth Neel के जुनून से बनी इस फिल्म में सलीम जावेद की लिखावट के सारे फार्मूले हैं। ध्यान से देखेंगे तो यश के हाव भाव, उनके पहनावे, उनकी अकड़ और उनके रुआब में आपको कभी दीवार, कभी शोले तो कभी सुहाग के अमिताभ बच्चन का अक्स नजर आएगा। बड़े पर्दे पर सत्तर के दशक में देश के गुस्से को एक रूप देने की सलीम जावेद की कोशिश को अमिताभ बच्चन ने एंग्री यंग मैन का अवतार दिया था। गुस्सा युवाओं में फिर पनप रहा है। फिल्म K G F Chapter 2 की कहानी हालांकि सत्तर के दशक से अस्सी के दशक तक आ चुकी है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर रॉकी वार करता है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर रॉकी वार करता है। संसद में भी उसकी सेना घुस जाती है। ये सब इसके बावजूद कि रॉकी वायलेंस पसंद नहीं करता। अब वायलेंस रॉकी को पसंद करे तो वह क्या करे। रॉकी के किरदार में यश ने फिर एक बार महफिल लूट ली है। उनका मैनरिज्म तालियां बटोरता है, उनका स्टाइल सीटियां बटोरता है। और जब रॉकी पर्दे पर अपनी मां, पत्नी या बस्ती की एक मुस्लिम महिला से मूक संवाद करता है तो आंसू भी ले आता है। कश्मीर फाइल्स और K G F 2 की कमाई का अंतर यही है। K G F 2 किस्तों की वह तुरपाई है जो समाज को जोड़ने में मदद करती है। मुंबई का सिनेमा जब लकीर के एक तरफ खड़े होकर दूसरी तरफ से विलन तलाश रहा है तो पहले आर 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 और अब K G F 2 में सामाजिक समरसता की एक नई इबारत लिखी जा रही है। यहाँ मुश्किल में काम आने वाले लोगों के मजहब पर भी भीम को भी फख्र है और रॉकी को भी। इन दोनों फिल्मों की सफलता का राज भी यही है। इन्हें देखते हुए आपको पास की सीट पर बैठे दर्शक से सतर्क नहीं रहना होता। फिल्म K G F Chapter 2 में यश के बाद रवीना टंडन और Sanjay Dutt दोनों का काम दमदार है। रवीना टंडन ने तो जिस गरिमा और गमक के साथ प्रधानमंत्री का किरदार निभाया है वह उन्हें आने वाले दिनों में पुरस्कार भी दिला सकता है। Sanjay Dutt इस महिला में अग्निपथ के कांचा से भी आगे निकल गए। उनकी वेशभूषा और उनके किरदार का रूप चित्रण हालांकि एक विदेशी सीरीज के किरदार से सौ फीसदी प्रेरित दिखता है, लेकिन उनका काम रौबदार है। Srinidhi Shetty तो अब K G F 3 में नहीं देखेंगे, लेकिन समंदर की अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं में सोया रॉकी फिर लूटने वाला है। फिल्म K G F Chapter 2 एक विशुद्ध मसाला फिल्म है। कहानी बहुत हिंसक है, किरदार बातें कम करते हैं, अस्त्र शस्त्र ज़्यादा चलाते हैं। ठेठ मुंबईया फिल्मों के मसालों को हाल के दिनों की कथानक आधारित फिल्मों में मिस करते रहे Hindi सिनेमा के दर्शकों को ये फिल्म खूब पसंद आ सकती है। बस ध्यान रहे कि इस फिल्म में वैसे तो वरुणा, श्रृंगार और वात्सल्य के रंग भी हैं, लेकिन कहानी असल में भीतस्म, रौद्र और भयानक रसों में ज़्यादा पकी है। K G F Chapter 2 की कहानी को लेकर एक डायलॉग है। यह एक छोटे से गांव में रह रही मां के जिद की कहानी है और उसी जिद को पूरा करने के लिए रॉकी किसी भी हद तक जा सकता है। वाकई K G F Chapter 2 में निर्देशक Prashanth Neel और यश उस वादे को पूरा किया और इस बार चैप्टर 2 में उसे और ज़्यादा भव्य, विशाल, इमोशन और एंटरटेनिंग बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लगभग चार सालों के लंबे इंतजार के बाद चैप्टर 2 आई है और फिल्म देखकर कहा जा सकता है कि उन्होंने अपने फैंस को जरा भी निराश नहीं किया। अमूमन फिल्म की सफलता के बाद सीक्वल कई बार उतना प्रभावी नहीं बन पाती, मगर यहाँ निर्देशक Prashanth Neel ग्रेजर रोंगटे खड़े कर देने वाले एक्शन, यश के स्वैग और स्टाइल के साथ बॉलीवुड के Sanjay Dutt और रवीना टंडन जैसे माहिर अदाकारों को जोड़कर Hindi दर्शकों के लिए एंटरटेनिंग का तगड़ा डोज तैयार करने में कामयाब रहे हैं। दूसरे भाग की कहानी वहीं से शुरू होती है जहां पहला भाग समाप्त हुआ था।
रॉकी भाई गरुड़ा को मारकर K.G.F का नया सुल्तान बन गया है। उसे वहां के लोगों का बेइंतहा प्यार हासिल है और उसी प्यार के बलबूते पर और उसी प्यार के बलबूते पर वो रॉकी को अपना खुदा मानते हैं। यहाँ रॉकी आंधी तूफान की तरह आगे बढ़ता जा रहा है। एक मंजिल फतेह करने के बाद वो दूसरी मंजिल पर जीत हासिल करता जाता है। उसे K.G.F का सारा सोना चाहिए। अपनी माँ से किया गया वादा जो पूरा करना है कि उसे दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनना है। उसकी राह आसान नहीं है। उसके दुश्मनों की तादाद बढ़ती जाती है। गरुड़ा के वहशी भाई अधीरा, जिसकी तलवार खून की प्यासी है, उसका सबसे बड़ा दुश्मन है। Yash को अधीरा साथ ही देश की ईमानदार प्रधानमंत्री रश्मिका सेन के विरोध और आक्रोश का सामना करना पड़ता है। अब उसकी ज़िंदगी में श्रीनिधि प्यार की बहार ले आई तो उस पर उसकी भी जिम्मेदारी है। क्या रॉकी अपने दुश्मनों को मात दे पाएगा? क्या वह अपनी माँ से किया हुआ वादा निभा पाएगा? अपने प्यार के साथ इंसाफ कर पाएगा? इन सारे सवालों के जवाब आपको फिल्म में मिलेंगे। मगर हम आपको इतना ज़रूर बता सकते हैं कि फिल्म क्लाइमैक्स में यह भी तय कर देती है कि K.G.F Chapter 3 की भी योजना है। निर्देशक के रूप में Prashanth Neel स्पष्ट थे कि उन्हें चैप्टर 1 की तरह हाई ऑक्टेन एक्शन वाली इंटरटेनिंग फिल्म बनानी है। यही वजह है कि चैप्टर 1 की परंपरा का निर्वाह करते हुए उन्होंने इसमें भी अंधेरी, मैली कुचली और दहशत भरी दहशत भरी दुनिया पेश की है। फिल्म में रॉ एक्शन का जलवा देखने को मिलता है, जहां बंदूकों के साथ साथ हथौड़े, चापर, चाकू और आग खूबी से इस्तेमाल हुआ है। पहले भाग में नायक और अन्य किरदारों को डेवलप करने में उन्होंने खासा समय लगाया, मगर इंटरवल के बाद फिल्म का घटनाक्रम तेजी से बढ़ता है। इस बार निर्देशक नायक के भावात्मक पक्ष पर भी जोर देते हैं, मगर साथ ही एक मजबूत एंग्री यंग मैन भी उभरता है, जो कहीं ना कहीं समा, समाज के शोषित वर्ग के लिए मसीहा है। अपनी कहानी और पात्रों के जरिए Prashanth Neel धार्मिक सौहार्द का परिचय देना नहीं भूलते, जो मौजूदा हालात में पॉजिटिव मैसेज देता है। हाँ, फिल्म का वर्तमान और अतीत का सफ़र थोड़ा कंफ्यूज जरूर करता है। रॉकी और अधीरा के फाइट सीक्वेंस कमाल के हैं। फिल्म का क्लाइमैक्स Yash के फैंस को जज्बाती कर देगा। हालांकि फिल्म की लंबाई अगर 10-15 मिनट कम होती तो कहानी और तो कहानी और धारदार हो सकती थी। बैकग्राउंड म्यूजिक और सिनेमेटोग्राफी को फिल्म का प्लस पॉइंट कहना गलत ना होगा। इसमें कोई शक नहीं है कि पूरी फिल्म Yash की है। Yash अपनी स्टाइल, अदाओं और अंदाज से अपने स्वैग को बनाए रखने में कामयाब रहे हैं। फिल्म में एक्शन और हिंसक दृश्यों की भरमार है, मगर उसके बीच में Yash कहीं अपने डायलॉग्स तो कहीं कॉमेडी तो कहीं अपना जज्बाती पहलू दिखाकर उसे मनोरंजक बनाते जाते हैं। फिल्म में हीरोइन श्रीनिधि के लिए Yash का यह डायलॉग इसे मैं एंटरटेनिंग के लिए लाया हूँ खलता है। युवाओं के हीरो बन चुके Yash को ऐसे संवादों से परहेज करना चाहिए। नायिका के रूप में श्रीनिधि कई फ्रेम्स में नजर तो आती हैं, मगर उनकी भूमिका का औचित्य समझ नहीं आता। अधीरा के रूप में Sanjay Dutt सशक्त उपस्थित दर्शाते हैं, तो वही Raveena Tandon चुनिंदा दृश्यों में बाजी मार ले जाती हैं। सूत्रधार के रूप में Prakash Raj, सीबीआई अधिकारी के रूप में Rao Ramesh और अन्य सहयोगी कास्ट मजबूत है। इसके फैंस और एक्शन ड्रामा सिनेमा के शौकीन यह फिल्म जरूर देखें, उन्हें यह फिल्म निराश नहीं करेगी। यह कहानी वहीं से शुरू होती है जहां ख़त्म होती है। गोल्ड का बिजनेस करने वाला रॉकी भाई वापस आ गया है अपना K.G.F शहर बसाने। उसे और अधिक सोना चाहिए, लेकिन अपने लिए नहीं, पूरे गांव के लोगों के लिए। लेकिन इस बार उसका सामना एक खतरनाक खलनायक अधीरा यानी Sanjay Dutt से होता है, जिसकी तलवार को सिर्फ खून चखने की आदत हो गई है। रॉकी भाई को शुरुआत में तो वह हिलाने में कामयाब होता है, लेकिन फिर किस तरह से रॉकी उसको मात देता है या नहीं दे पाता और अपने लोगों के लिए अपना साम्राज्य स्थापित कर पाता है या नहीं, यही इस फिल्म में ट्विस्ट के साथ दिखाया गया है। कहानी में एक बड़ा ट्विस्ट रमिका ने Raveena Tandon की सत्ता भी लाती है, लेकिन वह ट्विस्ट क्या है, यह सब देखना फिल्म को मज़ेदार बनाता है, क्योंकि इस फिल्म में ड्रामा और एक्शन भरपूर है, जिसे देखकर आप हैरान हो जाएंगे। अमूमन ऐसी मसाला फिल्मों में कहानी का ग्राफ काफ़ी ऊपर नीचे होता रहता है, लेकिन इस फिल्म के निर्देशक ने कहानी के ग्राफ को न सिर्फ ड्रामा, दमदार डायलॉग्स, इमोशंस और एक्शन से बांधे रखा है, बल्कि फिल्म में गजब का सिनेमैटिक अनुभव भी है। एक्शन सीन खूबसूरती से डिजाइन किए गए हैं, एक अलग ही आरा नज़र आता किरदार का है। हमेशा की तरह साउथ इंडियन फिल्मों में महिला पात्रों को कमज़ोर दिखाते हैं, वह नहीं होना चाहिए। Yash ने चार साल में खुद पर और मेहनत की है। उन्होंने एक टोन पकड़ा है अपने किरदार और वह उनके दर्शकों को खूब पसंद आने वाला है। श्रीनिधि के लिए फिल्म में कुछ भी करने को नहीं था, रवीना फॉर्म में दिखी हैं। Sanjay Dutt ने शानदार काम किया है, उनके किरदार से डर लगता है। Prakash Raj का भी काम अच्छा है। फिल्म K.G.F Chapter 2 यानी K.G.F 2 को देखने के बाद सबसे पहले वह बात जो सभी लोग सबसे पहले जानना चाहते हैं, क्या K.G.F 3 भी बनेगी? तो इसका जवाब हाँ में है। फिल्म बनाने वालों ने फिल्म के अगले अध्याय का सूत्र फिल्म के क्लाइमैक्स में दिखा दिया है। फिल्म K.G.F Chapter 2 एक विशाल कैनवास के लिए सोची गई कहानी है। आईमैक्स पर इसे देखने का आनंद ही कुछ और है। हाँ, बशर्ते सिनेमा घर का ऑडियो सिस्टम ठीक से काम कर रहा हो। सिनेमा दृश्य श्रव्य माध्यम है। अंग्रेजी में ऑडियो विजुअल, जो दिख रहा है और जो सुनाई दे रहा है उसका संतुलन फिल्म K.G.F Chapter 2 में कमाल का साधा गया है। पर्दे पर कुछ नहीं दिख रहा हो और आवाज़ आ रही हो तो भी दर्शक समझ जाता है कि आवाज़ आ रही है, आखिर क्या चल रहा है। ये फिल्म सिनेमा में एंग्री यंग मैन का वजूद भी तलाशती है और जिस तरह Yash के पर्दे पर पहले प्रवेश पर सिनेमा हॉल में दर्शकों की सीटियां, तालियां और शब्दावलियां गूंजती हैं, उनसे लगता है कि, कि सिनेमा असल में यही है। This is Yash. Film K.G.F Chapter 2 की कहानी कोलार गोल्ड फील्ड पर कब्जे की कहानी में पिछली फिल्म में ही तब्दील हो चुकी थी। मुंबई से निकला रॉकी अब दुनिया पर राज करना चाहता है। प्रधानमंत्री कार्यालय के प्रतीक्षा कक्ष में वह अपना परिचय देश के सीईओ के रूप में देता है। सोने के अवैध कारोबार की देश विदेश से कड़ियां जोड़ती यह फिल्म देश की वित्तीय व्यवस्था की उस कमजोर कड़ी पर भी चोट करती है जिसमें गुमनाम लोगों के बैंक खाते खोलकर लोग रातों रात अरबपति बन गए। फिल्म K.G.F Chapter 2 की कहानी सुनने के लिए इस बार आनंद नहीं है। कहानी उनका बेटा विजयेंद्र सुना रहा है। कहानी के किरदार जाने पहचाने हैं। फिल्म अपनी पूर्ववर्ती फिल्म आर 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 की तरह दिल्ली तक चढ़कर आती है। दक्षिण में बन रहे सिनेमा की कहानी को उत्तर तक लाने की जो शुरुआत मणिरत्नम ने फिल्म रोजा में की थी, उस परंपरा का वाहक अब आर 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 और K G F Chapter 2 जैसी मेगा बजट फिल्में कर रही हैं। निर्देशक Prashanth Neel की फिल्म K.G.F Chapter 2 को लेकर Hindi भाषी दर्शकों में आर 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 से बेहतर उत्साह है। फिल्म ये भी आर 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 से बेहतर बन पड़ी है। हालांकि आर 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 और फिल्म K.G.F Chapter 2 दोनों की कम से कम एक कमजोर कड़ी समान है और वह है इसका ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खिंचता क्लाइमैक्स। K.G.F Chapter 2 को Hindi में लिखने वाली टीम ने कमाल का काम किया है। इसके संवाद आपको आखिर तक याद रह जाते हैं, जैसे यहाँ सिर शाश्वत नहीं है, सिर्फ ताज शाश्वत है, या फिर हिम्मत के लिए दो चीज़ें चाहिए होती हैं, एक पागलपन और दूसरा ईमानदारी। पागलपन हम यहाँ रोज़ देखते हैं और ये देखो ईमानदारी। फिल्म में एक जगह रॉकी ये भी कहता है कि ये माँ की जिद की कहानी है। लेखक और निर्देशक Prashanth Neel के जुनून से बनी इस फिल्म में सलीम जावेद की लिखावट के सारे फार्मूले हैं। ध्यान से देखेंगे तो Yash के हाव भाव, उनके पहनावे, उनकी अकड़ और उनके रुआब में आपको कभी दीवार, कभी शोले तो कभी सुहाग के अमिताभ बच्चन का अक्स नजर आएगा। बड़े पर्दे पर सत्तर के दशक में देश के गुस्से को एक रूप देने की सलीम जावेद की कोशिश को अमिताभ बच्चन ने एंग्री यंग मैन का अवतार दिया था। गुस्सा युवाओं में फिर पनप रहा है। फिल्म K.G.F Chapter 2 की कहानी हालांकि सत्तर के दशक से अस्सी के दशक तक आ चुकी है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर वो रॉकी वार करता है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर रॉकी वार करता है। संसद में भी उसकी सेना घुस जाती है। ये सब इसके बावजूद कि रॉकी वायलेंस पसंद नहीं करता। अब वायलेंस रॉकी को पसंद करे तो वह क्या करे। रॉकी के किरदार में Yash ने फिर एक बार महफिल लूट ली है। उनका मैनरिज्म तालियां बटोरता है, उनका स्टाइल सीटियां बटोरता है। और जब रॉकी पर्दे पर अपनी माँ, पत्नी या बस्ती की एक मुस्लिम महिला से मूक संवाद करता है तो आंसू भी ले आता है। कश्मीर फाइल्स और K.G.F 2 की कमाई का अंतर यही है। K.G.F 2 किश्तों की वह तुरपाई है जो समाज को जोड़ने में मदद करती है। मुंबई का सिनेमा जब लकीर के एक तरफ खड़े होकर दूसरी तरफ से विलन तलाश रहा है तो पहले आर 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 और अब K.G.F 2 में सामाजिक समरसता की एक नई इबारत लिखी जा रही है। यहाँ मुश्किल में काम आने वाले लोगों के मजहब पर भी भीम को भी फख्र है और रॉकी को भी। इन दोनों फिल्मों की सफलता का राज भी यही है। इन्हें देखते हुए आपको पास की सीट पर बैठे दर्शक से सतर्क नहीं रहना होता। फिल्म K.G.F Chapter 2 में Yash के बाद Raveena Tandon और Sanjay Dutt दोनों का काम दमदार है। Raveena Tandon ने तो जिस गरिमा और गमक के साथ प्रधानमंत्री का किरदार निभाया है वह उन्हें आने वाले दिनों में पुरस्कार भी दिला सकता है। Sanjay Dutt इस महिला में अग्निपथ के कांचा से भी आगे निकल गए। उनकी वेशभूषा और उनके किरदार का रूप चित्रण हालांकि एक विदेशी सीरीज के किरदार से सौ फीसदी प्रेरित दिखता है, लेकिन उनका काम रौबदार है। Srinidhi Shetty तो अब K.G.F 3 में नहीं देखेंगे, लेकिन समंदर की अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं में सोया रॉकी फिर लूटने वाला है। फिल्म K.G.F Chapter 2 एक विशुद्ध मसाला फिल्म है। कहानी बहुत हिंसक है, किरदार बातें कम करते हैं, अस्त्र शस्त्र ज़्यादा चलाते हैं। ठेठ मुंबईया फिल्मों के मसालों को हाल के दिनों की कथानक आधारित फिल्मों में मिस करते रहे Hindi सिनेमा के दर्शकों को ये फिल्म खूब पसंद आ सकती है। बस ध्यान रहे कि इस फिल्म में वैसे तो वरुणा, श्रृंगार और वात्सल्य के रंग भी हैं, लेकिन कहानी असल में भीत्सम, रौद्र और भयानक रसों में ज़्यादा पकी है। K.G.F Chapter 2 की कहानी को लेकर एक डायलॉग है, यह एक छोटे से गांव में रह रही मां के जिद की कहानी है और उसी जिद को पूरा करने के लिए रॉकी किसी भी हद तक जा सकता है। वाकई K.G.F Chapter 2 में निर्देशक Prashanth Neel और Yash उस वादे को पूरा किया और इस बार चैप्टर 2 में उसे और ज़्यादा भव्य, विशाल, इमोशन और एंटरटेनिंग बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लगभग चार सालों के लंबे इंतजार के बाद चैप्टर 2 आई है और फिल्म देखकर कहा जा सकता है कि उन्होंने अपने फैंस को जरा भी निराश नहीं किया। अमूमन फिल्म की सफलता के बाद sequel कई बार उतना प्रभावी नहीं बन पाती, मगर यहाँ निर्देशक Prashanth Neel ग्रेजर रोंगटे खड़े कर देने वाले एक्शन, Yash के स्वैग और स्टाइल के साथ बॉलीवुड के Sanjay Dutt और Raveena Tandon जैसे माहिर अदाकारों को जोड़कर Hindi दर्शकों के लिए एंटरटेनिंग का तगड़ा डोज तैयार करने में कामयाब रहे हैं। दूसरे भाग की कहानी वहीं से शुरू होती है जहां पहला भाग समाप्त हुआ था। रॉकी भाई गरुड़ा को मारकर K.G.F का नया सुल्तान बन गया है। उसे वहां के लोगों का बेइंतहा प्यार हासिल है और उसी प्यार के बलबूते पर और उसी प्यार के बलबूते पर वो रॉकी को अपना खुदा मानते हैं। यहाँ रॉकी आंधी तूफान की तरह आगे बढ़ता जा रहा है। एक मंजिल फतेह करने के बाद वो दूसरी मंजिल पर जीत हासिल करता जाता है। उसे K.G.F का सारा सोना चाहिए। अपनी माँ से किया गया वादा जो पूरा करना है कि उसे दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनना है। उसकी राह आसान नहीं है। उसके दुश्मनों की तादाद बढ़ती जाती है। गरुड़ा के वहशी भाई अधीरा, जिसकी तलवार खून की प्यासी है, उसका सबसे बड़ा दुश्मन है। Yash को अधीरा साथ ही देश की ईमानदार प्रधानमंत्री रश्मिका सेन के विरोध और आक्रोश का सामना करना पड़ता है। अब उसकी ज़िंदगी में श्रीनिधि प्यार की बहार ले आई तो उस पर उसकी भी जिम्मेदारी है। क्या रॉकी अपने दुश्मनों को मात दे पाएगा? क्या वह अपनी माँ से किया हुआ वादा निभा पाएगा? अपने प्यार के साथ इंसाफ कर पाएगा? इन सारे सवालों के जवाब आपको फिल्म में मिलेंगे। मगर हम आपको इतना ज़रूर बता सकते हैं कि फिल्म क्लाइमैक्स में यह भी तय कर देती है कि K.G.F Chapter 3 की भी योजना है। निर्देशक के रूप में Prashanth Neel स्पष्ट थे कि उन्हें चैप्टर 1 की तरह हाई ऑक्टन एक्शन वाली इंटरटेनिंग फिल्म बनानी है। यही वजह है कि चैप्टर 1 की परंपरा का निर्वाह करते हुए उन्होंने इसमें भी अंधेरी, मैली कुचली और दहशत भरी दहशत भरी दुनिया पेश की है। फिल्म में रॉ एक्शन का जलवा देखने को मिलता है, जहां बंदूकों के साथ साथ हथौड़े, चापर, चाकू और आग खूबी से इस्तेमाल हुआ है। पहले भाग में नायक और अन्य किरदारों को डेवलप करने में उन्होंने खासा समय लगाया, मगर इंटरवल के बाद फिल्म का घटनाक्रम तेजी से बढ़ता है। इस बार निर्देशक नायक के भावात्मक पक्ष पर भी जोर देते हैं, मगर साथ ही एक मजबूत एंग्री यंग मैन भी उभरता है, जो कहीं ना कहीं समाज के शोषित वर्ग के लिए मसीहा है। अपनी कहानी और पात्रों के जरिए Prashanth Neel धार्मिक सौहार्द का परिचय देना नहीं भूलते, जो मौजूदा हालात में पॉजिटिव मैसेज देता है। हाँ, फिल्म का वर्तमान और अतीत का सफ़र थोड़ा कंफ्यूज जरूर करता है। रॉकी और अधीरा के फाइट सीक्वेंस कमाल के हैं। फिल्म का क्लाइमैक्स यश के फैंस को जज्बाती कर देगा। हालांकि फिल्म की लंबाई अगर 10-15 मिनट कम होती तो कहानी और तो कहानी और धारदार हो सकती थी। बैकग्राउंड म्यूजिक और सिनेमाटोग्राफी को फिल्म का प्लस पॉइंट कहना गलत ना होगा। इसमें कोई शक नहीं है कि पूरी फिल्म यश की है। यश अपनी स्टाइल, अदाओं और अंदाज से अपने स्वैग को बनाए रखने में कामयाब रहे हैं। फिल्म में एक्शन और हिंसक दृश्यों की भरमार है, मगर उसके बीच में यश कहीं अपने डायलॉग्स तो कहीं कॉमेडी तो कहीं अपना जज्बाती पहलू दिखाकर उसे मनोरंजक बनाते जाते हैं। फिल्म में हीरोइन श्रीनिधि के लिए यश का यह डायलॉग इसे मैं एंटरटेनिंग के लिए लाया हूँ खलता है। युवाओं के हीरो बन चुके यश को ऐसे संवादों से परहेज करना चाहिए। नायिका के रूप में श्रीनिधि कई फ्रेम्स में नजर तो आती हैं, मगर उनकी भूमिका का औचित्य समझ नहीं आता। अधीरा के रूप में Sanjay Dutt सशक्त उपस्थित दर्शाते हैं, तो वही Raveena Tandon चुनिंदा दृश्यों में बाजी मार ले जाती हैं। सूत्रधार के रूप में Prakash Raj, सीबीआई अधिकारी के रूप में Rao उमेश और अन्य सहयोगी कास्ट मजबूत है। इसके फैंस और एक्शन ड्रामा सिनेमा के शौकीन यह फिल्म जरूर देखें, उन्हें यह फिल्म निराश नहीं करेगी। यह कहानी वहीं से शुरू होती है जहां ख़त्म होती है। गोल्ड का बिजनेस करने वाला रॉकी भाई वापस आ गया है अपना K.G.F शहर बसाने। उसे और अधिक सोना चाहिए, लेकिन अपने लिए नहीं, पूरे गांव के लोगों के लिए। लेकिन इस बार उसका सामना एक खतरनाक खलनायक अधीरा यानी Sanjay Dutt से होता है, जिसकी तलवार को सिर्फ खून चखने की आदत हो गई है। रॉकी भाई को शुरुआत में तो वह हिलाने में कामयाब होता है, लेकिन फिर किस तरह से रॉकी उसको मात देता है या नहीं दे पाता और अपने लोगों के लिए अपना साम्राज्य स्थापित कर पाता है या नहीं, यही इस फिल्म में ट्विस्ट के साथ दिखाया गया है। कहानी में एक बड़ा ट्विस्ट रमिका ने Raveena Tandon की सत्ता भी लाती है, लेकिन वह ट्विस्ट क्या है, यह सब देखना फिल्म को मज़ेदार बनाता है, क्योंकि इस फिल्म में ड्रामा और एक्शन भरपूर है, जिसे देखकर आप हैरान हो जाएंगे। अमूमन ऐसी मसाला फिल्मों में कहानी का ग्राफ काफ़ी ऊपर नीचे होता रहता है, लेकिन इस फिल्म के निर्देशक ने कहानी के ग्राफ को न सिर्फ ड्रामा, दमदार डायलॉग्स, इमोशंस और एक्शन से बांधे रखा है, बल्कि फिल्म में गजब का सिनेमैटिक अनुभव भी है। एक्शन सीन खूबसूरती से डिजाइन किए गए हैं, एक अलग ही आरा नज़र आता किरदार का है। हमेशा की तरह साउथ इंडियन फिल्मों में महिला पात्रों को कमज़ोर दिखाते हैं, वह नहीं होना चाहिए। यश ने चार साल में खुद पर और मेहनत की है। उन्होंने एक टोन पकड़ा है अपने किरदार और वह उनके दर्शकों को खूब पसंद आने वाला है। श्रीनिधि के लिए फिल्म में कुछ भी करने को नहीं था, रवीना फॉर्म में दिखी हैं। Sanjay Dutt ने शानदार काम किया है, उनके किरदार से डर लगता है। Prakash Raj का भी काम अच्छा है।
Film K G F Chapter 2 यानी K G F 2 को देखने के बाद सबसे पहले वह बात जो सभी लोग सबसे पहले जानना चाहते हैं, क्या K G F 3 भी बनेगी? तो इसका जवाब हाँ में है। फिल्म बनाने वालों ने फिल्म के अगले अध्याय का सूत्र फिल्म के क्लाइमैक्स में दिखा दिया है। फिल्म K G F Chapter 2 एक विशाल कैनवास के लिए सोची गई कहानी है। आईमैक्स पर इसे देखने का आनंद ही कुछ और है। हाँ, बशर्ते सिनेमा घर का ऑडियो सिस्टम ठीक से काम कर रहा हो। सिनेमा दृश्य श्रव्य माध्यम है। अंग्रेजी में ऑडियो विजुअल, जो दिख रहा है और जो सुनाई दे रहा है उसका संतुलन फिल्म K G F Chapter 2 में कमाल का साधा गया है। पर्दे पर कुछ नहीं दिख रहा हो और आवाज़ आ रही हो तो भी दर्शक समझ जाता है कि आवाज़ आ रही है, आखिर क्या चल रहा है। ये फिल्म सिनेमा में एंग्री यंग मैन का वजूद भी तलाशती है और जिस तरह यश के पर्दे पर पहले प्रवेश पर सिनेमा हॉल में दर्शकों की सीटियां, तालियां और शब्दावलियां गूंजती हैं, उनसे लगता है कि, कि सिनेमा असल में यही है। This is Yash. Film K G F Chapter 2 की कहानी कोलार गोल्ड फील्ड पर कब्जे की कहानी में पिछली फिल्म में ही तब्दील हो चुकी थी। मुंबई से निकला रॉकी अब दुनिया पर राज करना चाहता है। प्रधानमंत्री कार्यालय के प्रतीक्षा कक्ष में वह अपना परिचय देश के सीईओ के रूप में देता है। सोने के अवैध कारोबार की देश विदेश से कड़ियां जोड़ती यह फिल्म देश की वित्तीय व्यवस्था की उस कमजोर कड़ी पर भी चोट करती है जिसमें गुमनाम लोगों के बैंक खाते खोलकर लोग रातों रात अरबपति बन गए। फिल्म K G F Chapter 2 की कहानी सुनने के लिए इस बार आनंद नहीं है। कहानी उनका बेटा विजयेंद्र सुना रहा है। कहानी के किरदार जाने पहचाने हैं। फिल्म अपनी पूर्ववर्ती फिल्म आर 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 की तरह दिल्ली तक चढ़कर आती है। दक्षिण में बन रहे सिनेमा की कहानी को उत्तर तक लाने की जो शुरुआत मणिरत्नम ने फिल्म रोजा में की थी, उस परंपरा का वाहक अब आर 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 और K G F Chapter 2 जैसी मेगा बजट फिल्में कर रही हैं। निर्देशक Prashanth Neel की फिल्म K G F Chapter 2 को लेकर Hindi भाषी दर्शकों में आर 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 से बेहतर उत्साह है। फिल्म ये भी आर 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 से बेहतर बन पड़ी है। हालांकि आर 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 और फिल्म K G F Chapter 2 दोनों की कम से कम एक कमजोर कड़ी समान है और वह है इसका ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खिंचता क्लाइमैक्स। K G F Chapter 2 को Hindi में लिखने वाली टीम ने कमाल का काम किया है। इसके संवाद आपको आखिर तक याद रह जाते हैं। जैसे यहाँ सिर शाश्वत नहीं है, सिर्फ ताज शाश्वत है, या फिर हिम्मत के लिए दो चीज़ें चाहिए होती हैं, एक पागलपन और दूसरा ईमानदारी। पागलपन हम यहाँ रोज़ देखते हैं और ये देखो ईमानदारी। फिल्म में एक जगह रॉकी ये भी कहता है कि ये माँ की जिद की कहानी है। लेखक और निर्देशक Prashanth Neel के जुनून से बनी इस फिल्म में सलीम जावेद की लिखावट के सारे फार्मूले हैं। ध्यान से देखेंगे तो यश के हाव भाव, उनके पहनावे, उनकी अकड़ और उनके रुआब में आपको कभी दीवार, कभी शोले तो कभी सुहाग के अमिताभ बच्चन का अक्स नजर आएगा। बड़े पर्दे पर सत्तर के दशक में देश के गुस्से को एक रूप देने की सलीम जावेद की कोशिश को अमिताभ बच्चन ने एंग्री यंग मैन का अवतार दिया था। गुस्सा युवाओं में फिर पनप रहा है। फिल्म K G F Chapter 2 की कहानी हालांकि सत्तर के दशक से अस्सी के दशक तक आ चुकी है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर रॉकी वार करता है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर रॉकी वार करता है। संसद में भी उसकी सेना घुस जाती है। ये सब इसके बावजूद कि रॉकी वायलेंस पसंद नहीं करता। अब वायलेंस रॉकी को पसंद करे तो वह क्या करे। रॉकी के किरदार में यश ने फिर एक बार महफिल लूट ली है। उनका मैनरिज्म तालियां बटोरता है, उनका स्टाइल सीटियां बटोरता है। और जब रॉकी पर्दे पर अपनी माँ, पत्नी या बस्ती की एक मुस्लिम महिला से मूक संवाद करता है तो आंसू भी ले आता है। कश्मीर फाइल्स और K जी एफ टू की कमाई का अंतर यही है। K जी एफ टू किस्तों की वह तुरपाई है जो समाज को जोड़ने में मदद करती है। मुंबई का सिनेमा जब लकीर के एक तरफ खड़े होकर दूसरी तरफ से विलन तलाश रहा है तो पहले आर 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 और अब K जी एफ टू में सामाजिक समरसता की एक नई इबारत लिखी जा रही है। यहाँ मुश्किल में काम आने वाले लोगों के मजहब पर भी भीम को भी फख्र है और रॉकी को भी। इन दोनों फिल्मों की सफलता का राज भी यही है। इन्हें देखते हुए आपको पास की सीट पर बैठे दर्शक से सतर्क नहीं रहना होता। फिल्म K G F chapter two में यश के बाद Raveena Tandon और Sanjay Dutt दोनों का काम दमदार है। Raveena Tandon ने तो जिस गरिमा और गमक के साथ प्रधानमंत्री का किरदार निभाया है वह उन्हें आने वाले दिनों में पुरस्कार भी दिला सकता है। Sanjay Dutt इस महिला में अग्निपथ के कांचा से भी आगे निकल गए। उनकी वेशभूषा और उनके किरदार का रूप चित्रण हालांकि एक विदेशी सीरीज के किरदार से सौ फीसदी प्रेरित दिखता है, लेकिन उनका काम रौबदार है। Srinidhi Shetty तो अब K जी एफ थ्री में नहीं देखेंगी, लेकिन समंदर की अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं में सोया रॉकी फिर लूटने वाला है। फिल्म K G F chapter two एक विशुद्ध मसाला फिल्म है। कहानी बहुत हिंसक है, किरदार बातें कम करते हैं, अस्त्र शस्त्र ज़्यादा चलाते हैं। ठेठ मुंबईया फिल्मों के मसालों को हाल के दिनों की कथानक आधारित फिल्मों में मिस करते रहे Hindi सिनेमा के दर्शकों को ये फिल्म खूब पसंद आ सकती है। बस ध्यान रहे कि इस फिल्म में वैसे तो वरुणा श्रृंगार और वात्सल्य के रंग भी हैं, लेकिन कहानी असल में भीतस्म रौद्र और भयानक रसों में ज़्यादा पकी है। K G F chapter two की कहानी को लेकर एक डायलॉग है। यह एक छोटे से गांव में रह रही मां के जिद की कहानी है और उसी जिद को पूरा करने के लिए रॉकी किसी भी हद तक जा सकता है। वाकई K G F chapter two में निर्देशक Prashanth Neel और यश उस वादे को पूरा किया और इस बार चैप्टर टू में उसे और ज़्यादा भव्य, विशाल, इमोशन और एंटरटेनिंग बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लगभग चार सालों के लंबे इंतजार के बाद चैप्टर टू आई है और फिल्म देखकर कहा जा सकता है कि उन्होंने अपने फैंस को जरा भी निराश नहीं किया। अमूमन फिल्म की सफलता के बाद सीक्वल कई बार उतना प्रभावी नहीं बन पाती, मगर यहाँ निर्देशक Prashanth Neel ग्रेजर रोंगटे खड़े कर देने वाले एक्शन, यश के स्वैग और स्टाइल के साथ बॉलीवुड के Sanjay Dutt और Raveena Tandon जैसे माहिर अदाकारों को जोड़कर Hindi दर्शकों के लिए एंटरटेनिंग का तगड़ा डोज तैयार करने में कामयाब रहे हैं। दूसरे भाग की कहानी वहीं से शुरू होती है जहां पहला भाग समाप्त हुआ था। रॉकी भाई गरुड़ा को मारकर K जी एफ का नया सुल्तान बन गया है। उसे वहां के लोगों का बेइंतहा प्यार हासिल है और उसी प्यार के बबूते पर और उसी प्यार के बलबूते पर वो रॉकी को अपना खुदा मानते हैं। यहाँ रॉकी आंधी तूफान की तरह आगे बढ़ता जा रहा है। एक मंजिल फतेह करने के बाद वो दूसरी मंजिल पर जीत हासिल करता जाता है। उसे K.G.F का सारा सोना चाहिए। अपनी माँ से किया गया वादा जो पूरा करना है कि उसे दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनना है। उसकी राह आसान नहीं है। उसके दुश्मनों की तादाद बढ़ती जाती है। गरुड़ा के वहशी भाई अधीरा, जिसकी तलवार खून की प्यासी है, उसका सबसे बड़ा दुश्मन है। यश को अधीरा साथ ही देश की ईमानदार प्रधानमंत्री रश्मिका सेन के विरोध और आक्रोश का सामना करना पड़ता है। अब उसकी ज़िंदगी में श्रीनिधि प्यार की बहार ले आई तो उस पर उसकी भी जिम्मेदारी है। क्या रॉकी अपने दुश्मनों को मात दे पाएगा? क्या वह अपनी माँ से किया हुआ वादा निभा पाएगा? अपने प्यार के साथ इंसाफ कर पाएगा? इन सारे सवालों के जवाब आपको फिल्म में मिलेंगे। मगर हम आपको इतना ज़रूर बता सकते हैं कि फिल्म क्लाइमैक्स में यह भी तय कर देती है कि K.G.F Chapter 3 की भी योजना है। निर्देशक के रूप में Prashanth Neel स्पष्ट है कि उन्हें चैप्टर वन की तरह हाई ऑक्टन एक्शन वाली इंटरटेनिंग फिल्म बनानी है। यही वजह है कि चैप्टर वन की परंपरा का निर्वाह करते हुए उन्होंने इसमें भी अंधेरी, मैली कुचली और दशहत भरी दहशत भरी दुनिया पेश की है। फिल्म में रॉ एक्शन का जलवा देखने को मिलता है, जहां बंदूकों के साथ साथ हथौड़े, चापर, चाकू और आग खूबी से इस्तेमाल हुआ है। पहले भाग में नायक और अन्य किरदारों को डेवलप करने में उन्होंने खासा समय लगाया, मगर इंटरवल के बाद फिल्म का घटनाक्रम तेजी से बढ़ता है। इस बार निर्देशक नायक के भावात्मक पक्ष पर भी जोर देते हैं, मगर साथ ही एक मजबूत एंग्री यंग मैन भी उभरता है, जो कहीं ना कहीं समा, समाज के शोषित वर्ग के लिए मसीहा है। अपनी कहानी और पात्रों के जरिए Prashanth Neel धार्मिक सौहार्द का परिचय देना नहीं भूलते, जो मौजूदा हालात में पॉजिटिव मैसेज देता है। हाँ, फिल्म का वर्तमान और अतीत का सफ़र थोड़ा कंफ्यूज जरूर करता है। रॉकी और अधीरा के फाइट सीक्वेंस कमाल के हैं। फिल्म का क्लाइमैक्स यश के फैंस को जज्बाती कर देगा। हालांकि फिल्म की लंबाई अगर 10-15 मिनट कम होती तो कहानी और तो कहानी और धारदार हो सकती थी। बैकग्राउंड म्यूजिक और सिनेमेटोग्राफी को फिल्म का प्लस पॉइंट कहना गलत ना होगा। इसमें कोई शक नहीं है कि पूरी फिल्म यश की है। यश अपनी स्टाइल, अदाओं और अंदाज से अपने स्वैग को बनाए रखने में कामयाब रहे हैं। फिल्म में एक्शन और हिंसक दृश्यों की भरमार है, मगर उसके बीच में यश कहीं अपने डायलॉग्स तो कहीं कॉमेडी तो कहीं अपना जज्बाती पहलू दिखाकर उसे मनोरंजक बनाते जाते हैं। फिल्म में हीरोइन श्रीनिधि के लिए यश का यह डायलॉग इसे मैं एंटरटेनिंग के लिए लाया हूँ खलता है। युवाओं के हीरो बन चुके यश को ऐसे संवादों से परहेज करना चाहिए। नायिका के रूप में श्रीनिधि कई फ्रेम्स में नजर तो आती हैं, मगर उनकी भूमिका का औचित्य समझ नहीं आता। अधीरा के रूप में Sanjay Dutt सशक्त उपस्थित दर्शाते हैं, तो वही Raveena Tandon चुनिंदा दृश्यों में बाजी मार ले जाती हैं। सूत्रधार के रूप में Prakash Raj, सीबीआई अधिकारी के रूप में Rao Ramesh और अन्य सहयोगी कास्ट मजबूत है। यश के फैंस और एक्शन ड्रामा सिनेमा के शौकीन यह फिल्म जरूर देखें, उन्हें यह फिल्म निराश नहीं करेगी। यह कहानी वहीं से शुरू होती है जहां ख़त्म होती है। गोल्ड का बिजनेस करने वाला रॉकी भाई वापस आ गया है अपना K.G.F शहर बसाने। उसे और अधिक सोना चाहिए, लेकिन अपने लिए नहीं, पूरे गांव के लोगों के लिए। लेकिन इस बार उसका सामना एक खतरनाक खलनायक अधीरा यानी Sanjay Dutt से होता है, जिसकी तलवार को सिर्फ खून चखने की आदत हो गई है। रॉकी भाई को शुरुआत में तो वह हिलाने में कामयाब होता है, लेकिन फिर किस तरह से रॉकी उसको मात देता है या नहीं दे पाता और अपने लोगों के लिए अपना साम्राज्य स्थापित कर पाता है या नहीं, यही इस फिल्म में ट्विस्ट के साथ दिखाया गया है। कहानी में एक बड़ा ट्विस्ट रमिका ने Raveena Tandon की सत्ता भी लाती है, लेकिन वह ट्विस्ट क्या है, यह सब देखना फिल्म को मज़ेदार बनाता है, क्योंकि इस फिल्म में ड्रामा और एक्शन भरपूर है, जिसे देखकर आप हैरान हो जाएंगे। अमूमन ऐसी मसाला फिल्मों में कहानी का ग्राफ काफ़ी ऊपर नीचे होता रहता है, लेकिन इस फिल्म के निर्देशक ने कहानी के ग्राफ को न सिर्फ ड्रामा, दमदार डायलॉग्स, इमोशंस और एक्शन से बांधे रखा है, बल्कि फिल्म में गजब का सिनेमैटिक अनुभव भी है। एक्शन सीन खूबसूरती से डिजाइन किए गए हैं, एक अलग ही आरा नज़र आता किरदार का है। हमेशा की तरह साउथ इंडियन फिल्मों में महिला पात्रों को कमज़ोर दिखाते हैं, वह नहीं होना चाहिए। Yash ने चार साल में खुद पर और मेहनत की है। उन्होंने एक टोन पकड़ा है अपने किरदार और वह उनके दर्शकों को खूब पसंद आने वाला है। श्रीनिधि के लिए फिल्म में कुछ भी करने को नहीं था, रवीना फॉर्म में दिखी हैं। Sanjay Dutt ने शानदार काम किया है, उनके किरदार से डर लगता है। Prakash Raj का भी काम अच्छा है। फिल्म K.G.F Chapter 2 यानी K.G.F 2 को देखने के बाद सबसे पहले वह बात जो सभी लोग सबसे पहले जानना चाहते हैं, क्या K.G.F 3 भी बनेगी? तो इसका जवाब हाँ में है। फिल्म बनाने वालों ने फिल्म के अगले अध्याय का सूत्र फिल्म के क्लाइमैक्स में दिखा दिया है। फिल्म K.G.F Chapter 2 एक विशाल कैनवास के लिए सोची गई कहानी है। आईमैक्स पर इसे देखने का आनंद ही कुछ और है। हाँ, बशर्ते सिनेमा घर का ऑडियो सिस्टम ठीक से काम कर रहा हो। सिनेमा दृश्य श्रव्य माध्यम है, अंग्रेजी में ऑडियो विजुअल, जो दिख रहा है और जो सुनाई दे रहा है उसका संतुलन फिल्म K.G.F Chapter 2 में कमाल का साधा गया है। पर्दे पर कुछ नहीं दिख रहा हो और आवाज़ आ रही हो तो भी दर्शक समझ जाता है कि आवाज़ आ रही है, आखिर क्या चल रहा है। ये फिल्म सिनेमा में एंग्री यंग मैन का वजूद भी तलाशती है और जिस तरह Yash के पर्दे पर पहले प्रवेश पर सिनेमा हॉल में दर्शकों की सीटियां, तालियां और शब्दावलियां गूंजती हैं, उनसे लगता है कि, कि सिनेमा असल में यही है। This is Yash. Film K.G.F Chapter 2 की कहानी कोलार गोल्ड फील्ड पर कब्जे की कहानी में पिछली फिल्म में ही तब्दील हो चुकी थी। मुंबई से निकला रॉकी अब दुनिया पर राज करना चाहता है। प्रधानमंत्री कार्यालय के प्रतीक्षा कक्ष में वह अपना परिचय देश के सीईओ के रूप में देता है। सोने के अवैध कारोबार की देश विदेश से कड़ियां जोड़ती यह फिल्म देश की वित्तीय व्यवस्था की उस कमजोर कड़ी पर भी चोट करती है जिसमें गुमनाम लोगों के बैंक खाते खोलकर लोग रातों रात अरबपति बन गए। फिल्म K G F Chapter 2 की कहानी सुनने के लिए इस बार आनंद नहीं है। कहानी उनका बेटा विजयेंद्र सुना रहा है। कहानी के किरदार जाने पहचाने हैं। फिल्म अपनी पूर्ववर्ती फिल्म आर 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 की तरह दिल्ली तक चढ़कर आती है। दक्षिण में बन रहे सिनेमा की कहानी को उत्तर तक लाने की जो शुरुआत मणिरत्नम ने फिल्म रोजा में की थी, उस परंपरा का वाहक अब आर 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 और K G F Chapter 2 जैसी मेगा बजट फिल्में कर रही हैं। निर्देशक Prashanth Neel की फिल्म K G F Chapter 2 को लेकर Hindi भाषी दर्शकों में आर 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 से बेहतर उत्साह है। फिल्म ये भी आर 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 से बेहतर बन पड़ी है। हालांकि आर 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 और फिल्म K G F Chapter 2 दोनों की कम से कम एक कमजोर कड़ी समान है और वह है इसका ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खिंचता क्लाइमैक्स। K G F Chapter 2 को Hindi में लिखने वाली टीम ने कमाल का काम किया है। इसके संवाद आपको आखिर तक याद रह जाते हैं, जैसे यहाँ सिर शाश्वत नहीं है, सिर्फ ताज शाश्वत है, या फिर हिम्मत के लिए दो चीज़ें चाहिए होती हैं, एक पागलपन और दूसरा ईमानदारी। पागलपन हम यहाँ रोज़ देखते हैं और ये देखो ईमानदारी। फिल्म में एक जगह रॉकी ये भी कहता है कि ये माँ की जिद की कहानी है। लेखक और निर्देशक Prashanth Neel के जुनून से बनी इस फिल्म में सलीम जावेद की लिखावट के सारे फार्मूले हैं। ध्यान से देखेंगे तो Yash के हाव भाव, उनके पहनावे, उनकी अकड़ और उनके रुआब में आपको कभी दीवार, कभी शोले तो कभी सुहाग के अमिताभ बच्चन का अक्स नजर आएगा। बड़े पर्दे पर सत्तर के दशक में देश के गुस्से को एक रूप देने की सलीम जावेद की कोशिश को अमिताभ बच्चन ने एंग्री यंग मैन का अवतार दिया था। गुस्सा युवाओं में फिर पनप रहा है। फिल्म K G F Chapter 2 की कहानी हालांकि सत्तर के दशक से अस्सी के दशक तक आ चुकी है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर वो रॉकी वार करता है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर रॉकी वार करता है। संसद में भी उसकी सेना घुस जाती है। ये सब इसके बावजूद कि रॉकी वायलेंस पसंद नहीं करता। अब वायलेंस रॉकी को पसंद करे तो वह क्या करे। रॉकी के किरदार में Yash ने फिर एक बार महफिल लूट ली है। उनका मैनरिज्म तालियां बटोरता है, उनका स्टाइल सीटियां बटोरता है। और जब रॉकी पर्दे पर अपनी माँ, पत्नी या बस्ती की एक मुस्लिम महिला से मूक संवाद करता है तो आंसू भी ले आता है। कश्मीर फाइल्स और K G F 2 की कमाई का अंतर यही है। K G F 2 किस्तों की वह तुरपाई है जो समाज को जोड़ने में मदद करती है। मुंबई का सिनेमा जब लकीर के एक तरफ खड़े होकर दूसरी तरफ से विलन तलाश रहा है तो पहले आर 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 और अब K G F 2 में सामाजिक समरसता की एक नई इबारत लिखी जा रही है। यहाँ मुश्किल में काम आने वाले लोगों के मजहब पर भी भीम को भी फख्र है और रॉकी को भी। इन दोनों फिल्मों की सफलता का राज भी यही है। इन्हें देखते हुए आपको पास की सीट पर बैठे दर्शक से सतर्क नहीं रहना होता। फिल्म K G F Chapter 2 में Yash के बाद Raveena Tandon और Sanjay Dutt दोनों का काम दमदार है। Raveena Tandon ने तो जिस गरिमा और गमक के साथ प्रधानमंत्री का किरदार निभाया है वह उन्हें आने वाले दिनों में पुरस्कार भी दिला सकता है। Sanjay Dutt इस महिला में अग्निपथ के कांचा से भी आगे निकल गए। उनकी वेशभूषा और उनके किरदार का रूप चित्रण हालांकि एक विदेशी सीरीज के किरदार से सौ फीसदी प्रेरित दिखता है, लेकिन उनका काम रौबदार है। Srinidhi Shetty तो अब K जी एफ थ्री में नहीं देखेंगे, लेकिन समंदर की अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं में सोया रॉकी फिर लूटने वाला है। फिल्म K G F chapter two एक विशुद्ध मसाला फिल्म है। कहानी बहुत हिंसक है, किरदार बातें कम करते हैं, अस्त्र शस्त्र ज़्यादा चलाते हैं। ठेठ मुंबईया फिल्मों के मसालों को हाल के दिनों की कथानक आधारित फिल्मों में मिस करते रहे Hindi सिनेमा के दर्शकों को ये फिल्म खूब पसंद आ सकती है। बस ध्यान रहे कि इस फिल्म में वैसे तो वरुणा, श्रृंगार और वात्सल्य के रंग भी हैं, लेकिन कहानी असल में भीतस्म, रौद्र और भयानक रसों में ज़्यादा पगी है। K G F Chapter 2 की कहानी को लेकर एक डायलॉग है। यह एक छोटे से गांव में रह रही मां के जिद की कहानी है और उसी जिद को पूरा करने के लिए रॉकी किसी भी हद तक जा सकता है। वाकई K G F Chapter 2 में निर्देशक Prashanth Neel और Yash उस वादे को पूरा किया और इस बार चैप्टर 2 में उसे और ज़्यादा भव्य, विशाल, इमोशन और एंटरटेनिंग बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लगभग चार सालों के लंबे इंतजार के बाद चैप्टर 2 आई है और फिल्म देखकर कहा जा सकता है कि उन्होंने अपने फैंस को जरा भी निराश नहीं किया। अमूमन फिल्म की सफलता के बाद सीक्वल कई बार उतना प्रभावी नहीं बन पाती, मगर यहाँ निर्देशक Prashanth Neel ग्रेजर रोंगटे खड़े कर देने वाले एक्शन, एस के स्वैग और स्टाइल के साथ बॉलीवुड के Sanjay Dutt और Raveena Tandon जैसे माहिर अदाकारों को जोड़कर Hindi दर्शकों के लिए एंटरटेनिंग का तगड़ा डोज तैयार करने में कामयाब रहे हैं। दूसरे भाग की कहानी वहीं से शुरू होती है जहां पहला भाग समाप्त हुआ था। रॉकी भाई गरुड़ा को मारकर K जी एफ का नया सुल्तान बन गया है। उसे वहां के लोगों का बेइंतहा प्यार हासिल है और उसी प्यार के बलबूते पर और उसी प्यार के बलबूते पर वो रॉकी को अपना खुदा मानते हैं। यहाँ रॉकी आंधी तूफान की तरह आगे बढ़ता जा रहा है। एक मंजिल फतेह करने के बाद वो दूसरी मंजिल पर जीत हासिल करता जाता है। उसे K जी एफ का सारा सोना चाहिए। अपनी माँ से किया गया वादा जो पूरा करना है कि उसे दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनना है। उसकी राह आसान नहीं है। उसके दुश्मनों की तादाद बढ़ती जाती है। गरुड़ा के वहशी भाई अधीरा, जिसकी तलवार खून की प्यासी है, उसका सबसे बड़ा दुश्मन है। Yash को अधीरा साथ ही देश की ईमानदार प्रधानमंत्री रश्मिका सेन के विरोध और आक्रोश का सामना करना पड़ता है। अब उसकी ज़िंदगी में श्रीनिधि प्यार की बहार ले आई तो उस पर उसकी भी जिम्मेदारी है। क्या रॉकी अपने दुश्मनों को मात दे पाएगा? क्या वह अपनी माँ से किया हुआ वादा निभा पाएगा? अपने प्यार के साथ इंसाफ कर पाएगा? इन सारे सवालों के जवाब आपको फिल्म में मिलेंगे। मगर हम आपको इतना ज़रूर बता सकते हैं कि फिल्म क्लाइमैक्स में यह भी तय कर देती है कि K G F Chapter 3 की भी योजना है। निर्देशक के रूप में Prashanth Neel स्पष्ट है कि उन्हें चैप्टर 1 की तरह हाई ऑक्टेन एक्शन वाली इंटरटेनिंग फिल्म बनानी है। यही वजह है कि चैप्टर 1 की परंपरा का निर्वाह करते हुए उन्होंने इसमें भी अंधेरी, मैली कुचली और दहशत भरी दहशत भरी दुनिया पेश की है। फिल्म में रॉ एक्शन का जलवा देखने को मिलता है, जहां बंदूकों के साथ साथ हथौड़े, चापर, चाकू और आग खूबी से इस्तेमाल हुआ है।
पहले भाग में नायक और अन्य किरदारों को डेवलप करने में उन्होंने खासा समय लगाया, मगर इंटरवल के बाद फिल्म का घटनाक्रम तेजी से बढ़ता है। इस बार निर्देशक नायक के भावात्मक पक्ष पर भी जोर देते हैं, मगर साथ ही एक मजबूत एंग्री यंग मैन भी उभरता है, जो कहीं ना कहीं समा-, समाज के शोषित वर्ग के लिए मसीहा है। अपनी कहानी और पात्रों के जरिए Prashanth Neel धार्मिक सौहार्द का परिचय देना नहीं भूलते, जो मौजूदा हालात में पॉजिटिव मैसेज देता है। हाँ, फिल्म का वर्तमान और अतीत का सफ़र थोड़ा कंफ्यूज जरूर करता है। रॉकी और अधीरा के फाइट सीक्वेंस कमाल के हैं। फिल्म का क्लाइमैक्स यश के फैंस को जज्बाती कर देगा। हालांकि फिल्म की लंबाई अगर 10-15 मिनट कम होती तो कहानी और तो कहानी और धारदार हो सकती थी। बैकग्राउंड म्यूजिक और सिनेमेटोग्राफी को फिल्म का प्लस पॉइंट कहना गलत ना होगा। इसमें कोई शक नहीं है कि पूरी फिल्म यश की है। यश अपनी स्टाइल, अदाओं और अंदाज से अपने स्वैग को बनाए रखने में कामयाब रहे हैं। फिल्म में एक्शन और हिंसक दृश्यों की भरमार है, मगर उसके बीच में यश कहीं अपने डायलॉग्स तो कहीं कॉमेडी तो कहीं अपना जज्बाती पहलू दिखाकर उसे मनोरंजक बनाते जाते हैं। फिल्म में हीरोइन श्रीनिधि के लिए यश का यह डायलॉग इसे मैं एंटरटेनिंग के लिए लाया हूँ खलता है। युवाओं के हीरो बन चुके यश को ऐसे संवादों से परहेज करना चाहिए। नायिका के रूप में श्रीनिधि कई फ्रेम्स में नजर तो आती हैं, मगर उनकी भूमिका का औचित्य समझ नहीं आता। अधीरा के रूप में Sanjay Dutt सशक्त उपस्थित दर्शाते हैं, तो वही Raveena Tandon चुनिंदा दृश्यों में बाजी मार ले जाती हैं। सूत्रधार के रूप में Prakash Raj, सीबीआई अधिकारी के रूप में Rao उमेश और अन्य सहयोगी कास्ट मजबूत है। इसके फैंस और एक्शन ड्रामा सिनेमा के शौकीन यह फिल्म जरूर देखें, उन्हें यह फिल्म निराश नहीं करेगी। यह कहानी वहीं से शुरू होती है जहां ख़त्म होती है। गोल्ड का बिजनेस करने वाला रॉकी भाई वापस आ गया है अपना K.G.F शहर बसाने। उसे और अधिक सोना चाहिए, लेकिन अपने लिए नहीं, पूरे गांव के लोगों के लिए। लेकिन इस बार उसका सामना एक खतरनाक खलनायक अधीरा यानी Sanjay Dutt से होता है, जिसकी तलवार को सिर्फ खून चखने की आदत हो गई है। रॉकी भाई को शुरुआत में तो वह हिलाने में कामयाब होता है, लेकिन फिर किस तरह से रॉकी उसको मात देता है या नहीं दे पाता और अपने लोगों के लिए अपना साम्राज्य स्थापित कर पाता है या नहीं, यही इस फिल्म में ट्विस्ट के साथ दिखाया गया है। कहानी में एक बड़ा ट्विस्ट रमिका ने Raveena Tandon की सत्ता भी लाती है, लेकिन वह ट्विस्ट क्या है, यह सब देखना फिल्म को मज़ेदार बनाता है, क्योंकि इस फिल्म में ड्रामा और एक्शन भरपूर है, जिसे देखकर आप हैरान हो जाएंगे। अमूमन ऐसी मसाला फिल्मों में कहानी का ग्राफ काफ़ी ऊपर नीचे होता रहता है, लेकिन इस फिल्म के निर्देशक ने कहानी के ग्राफ को न सिर्फ ड्रामा, दमदार डायलॉग्स, इमोशंस और एक्शन से बांधे रखा है, बल्कि फिल्म में गजब का सिनेमैटिक अनुभव भी है। एक्शन सीन खूबसूरती से डिजाइन किए गए हैं, एक अलग ही आरा नज़र आता किरदार का है। हमेशा की तरह साउथ इंडियन फिल्मों में महिला पात्रों को कमज़ोर दिखाते हैं, वह नहीं होना चाहिए। यश ने चार साल में खुद पर और मेहनत की है। उन्होंने एक टोन पकड़ा है अपने किरदार और वह उनके दर्शकों को खूब पसंद आने वाला है। श्रीनिधि के लिए फिल्म में कुछ भी करने को नहीं था, रवीना फॉर्म में दिखी हैं। Sanjay Dutt ने शानदार काम किया है, उनके किरदार से डर लगता है। Prakash Raj का भी काम अच्छा है।
Film K G F Chapter 2 यानी K G F टू को देखने के बाद सबसे पहले वह बात जो सभी लोग सबसे पहले जानना चाहते हैं, क्या K G F थ्री भी बनेगी? तो इसका जवाब हाँ में है। फिल्म बनाने वालों ने फिल्म के अगले अध्याय का सूत्र फिल्म के क्लाइमैक्स में दिखा दिया है। फिल्म K G F Chapter 2 एक विशाल कैनवास के लिए सोची गई कहानी है। आईमैक्स पर इसे देखने का आनंद ही कुछ और है। हाँ, बशर्ते सिनेमा घर का ऑडियो सिस्टम ठीक से काम कर रहा हो। सिनेमा दृश्य श्रव्य माध्यम है। अंग्रेजी में ऑडियो विजुअल, जो दिख रहा है और जो सुनाई दे रहा है उसका संतुलन फिल्म K G F Chapter 2 में कमाल का साधा गया है। पर्दे पर कुछ नहीं दिख रहा हो और आवाज़ आ रही हो तो भी दर्शक समझ जाता है कि आवाज़ आ रही है, आखिर क्या चल रहा है। ये फिल्म सिनेमा में एंग्री यंग मैन का वजूद भी तलाशती है और जिस तरह यश के पर्दे पर पहले प्रवेश पर सिनेमा हॉल में दर्शकों की सीटियां, तालियां और शब्दावलियां गूंजती हैं, उनसे लगता है कि, कि सिनेमा असल में यही है। This is Yash. Film K G F Chapter 2 की कहानी कोलार गोल्ड फील्ड पर कब्जे की कहानी में पिछली फिल्म में ही तब्दील हो चुकी थी। मुंबई से निकला रॉकी अब दुनिया पर राज करना चाहता है। प्रधानमंत्री कार्यालय के प्रतीक्षा कक्ष में वह अपना परिचय देश के सीईओ के रूप में देता है। सोने के अवैध कारोबार की देश विदेश से कड़ियां जोड़ती यह फिल्म देश की वित्तीय व्यवस्था की उस कमजोर कड़ी पर भी चोट करती है जिसमें गुमनाम लोगों के बैंक खाते खोलकर लोग रातों रात अरबपति बन गए। फिल्म K G F Chapter 2 की कहानी सुनने के लिए इस बार आनंद नहीं है। कहानी उनका बेटा विजयेंद्र सुना रहा है। कहानी के किरदार जाने पहचाने हैं। फिल्म अपनी पूर्ववर्ती फिल्म आर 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 की तरह दिल्ली तक चढ़कर आती है। दक्षिण में बन रहे सिनेमा की कहानी को उत्तर तक लाने की जो शुरुआत मणिरत्नम ने फिल्म रोजा में की थी, उस परंपरा का वाहक अब आर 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 और K G F Chapter 2 जैसी मेगा बजट फिल्में कर रही हैं। निर्देशक Prashanth Neel की फिल्म K G F Chapter 2 को लेकर Hindi भाषी दर्शकों में आर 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 से बेहतर उत्साह है। फिल्म ये भी आर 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 से बेहतर बन पड़ी है। हालांकि आर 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 और फिल्म K G F Chapter 2 दोनों की कम से कम एक कमजोर कड़ी समान है और वह है इसका ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खिंचता क्लाइमैक्स। K G F Chapter 2 को Hindi में लिखने वाली टीम ने कमाल का काम किया है। इसके संवाद आपको आखिर तक याद रह जाते हैं, जैसे यहाँ सिर शाश्वत नहीं है, सिर्फ ताज शाश्वत है, या फिर हिम्मत के लिए दो चीज़ें चाहिए होती हैं, एक पागलपन और दूसरा ईमानदारी। पागलपन हम यहाँ रोज़ देखते हैं और ये देखो ईमानदारी। फिल्म में एक जगह रॉकी ये भी कहता है कि ये माँ की जिद की कहानी है। लेखक और निर्देशक Prashanth Neel के जुनून से बनी इस फिल्म में सलीम जावेद की लिखावट के सारे फार्मूले हैं। ध्यान से देखेंगे तो यश के हाव भाव, उनके पहनावे, उनकी अकड़ और उनके रुआब में आपको कभी दीवार, कभी शोले तो कभी सुहाग के अमिताभ बच्चन का अक्स नजर आएगा। बड़े पर्दे पर सत्तर के दशक में देश के गुस्से को एक रूप देने की सलीम जावेद की कोशिश को अमिताभ बच्चन ने एंग्री यंग मैन का अवतार दिया था। गुस्सा युवाओं में फिर पनप रहा है। फिल्म K G F Chapter 2 की कहानी हालांकि सत्तर के दशक से अस्सी के दशक तक आ चुकी है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर रॉकी वार करता है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर रॉकी वार करता है। संसद में भी उसकी सेना घुस जाती है। ये सब इसके बावजूद कि रॉकी वायलेंस पसंद नहीं करता। अब वायलेंस रॉकी को पसंद करे तो वह क्या करे। रॉकी के किरदार में यश ने फिर एक बार महफिल लूट ली है। उनका मैनरिज्म तालियां बटोरता है, उनका स्टाइल सीटियां बटोरता है। और जब रॉकी पर्दे पर अपनी मां, पत्नी या बस्ती की एक मुस्लिम महिला से मूक संवाद करता है तो आंसू भी ले आता है। कश्मीर फाइल्स और KGF 2 की कमाई का अंतर यही है। KGF 2 किस्तों की वह तुरपाई है जो समाज को जोड़ने में मदद करती है। मुंबई का सिनेमा जब लकीर के एक तरफ खड़े होकर दूसरी तरफ से विलन तलाश रहा है तो पहले आर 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 और अब KGF 2 में सामाजिक समरसता की एक नई इबारत लिखी जा रही है। यहाँ मुश्किल में काम आने वाले लोगों के मजहब पर भी भीम को भी फख्र है और रॉकी को भी। इन दोनों फिल्मों की सफलता का राज भी यही है। इन्हें देखते हुए आपको पास की सीट पर बैठे दर्शक से सतर्क नहीं रहना होता। फिल्म KGF Chapter 2 में यश के बाद Raveena Tandon और Sanjay Dutt दोनों का काम दमदार है। Raveena Tandon ने तो जिस गरिमा और गमक के साथ प्रधानमंत्री का किरदार निभाया है वह उन्हें आने वाले दिनों में पुरस्कार भी दिला सकता है। Sanjay Dutt इस महिला में अग्निपथ के कांचा से भी आगे निकल गए। उनकी वेशभूषा और उनके किरदार का रूप चित्रण हालांकि एक विदेशी सीरीज के किरदार से सौ फीसदी प्रेरित दिखता है, लेकिन उनका काम रौबदार है। Srinidhi Shetty तो अब KGF 3 में नहीं देखेंगे, लेकिन समंदर की अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं में सोया रॉकी फिर लूटने वाला है। फिल्म KGF Chapter 2 एक विशुद्ध मसाला फिल्म है। कहानी बहुत हिंसक है, किरदार बातें कम करते हैं, अस्त्र शस्त्र ज़्यादा चलाते हैं। ठेठ मुंबईया फिल्मों के मसालों को हाल के दिनों की कथानक आधारित फिल्मों में मिस करते रहे Hindi सिनेमा के दर्शकों को ये फिल्म खूब पसंद आ सकती है। बस ध्यान रहे कि इस फिल्म में वैसे तो वरुणा श्रृंगार और वात्सल्य के रंग भी हैं, लेकिन कहानी असल में भीत्सम रौद्र और भयानक रसों में ज़्यादा पकी है। KGF Chapter 2 की कहानी को लेकर एक डायलॉग है। यह एक छोटे से गांव में रह रही मां के जिद की कहानी है और उसी जिद को पूरा करने के लिए रॉकी किसी भी हद तक जा सकता है। वाकई KGF Chapter 2 में निर्देशक Prashanth Neel और यश उस वादे को पूरा किया और इस बार चैप्टर 2 में उसे और ज़्यादा भव्य, विशाल, इमोशन और एंटरटेनिंग बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लगभग चार सालों के लंबे इंतजार के बाद चैप्टर 2 आई है और फिल्म देखकर कहा जा सकता है कि उन्होंने अपने फैंस को जरा भी निराश नहीं किया। अमूमन फिल्म की सफलता के बाद sequel कई बार उतना प्रभावी नहीं बन पाती, मगर यहाँ निर्देशक Prashanth Neel ग्रेजर रोंगटे खड़े कर देने वाले एक्शन, यश के स्वैग और स्टाइल के साथ बॉलीवुड के Sanjay Dutt और Raveena Tandon जैसे माहिर अदाकारों को जोड़कर Hindi दर्शकों के लिए एंटरटेनिंग का तगड़ा डोज तैयार करने में कामयाब रहे हैं। दूसरे भाग की कहानी वहीं से शुरू होती है जहां पहला भाग समाप्त हुआ था। रॉकी भाई गरुड़ा को मारकर KGF का नया सुल्तान बन गया है। उसे वहां के लोगों का बेइंतहा प्यार हासिल है और उसी प्यार के बबूलते पर और उसी प्यार के बलबूते पर वो रॉकी को अपना खुदा मानते हैं। यहाँ रॉकी आंधी तूफान की तरह आगे बढ़ता जा रहा है। एक मंजिल फतेह करने के बाद वो दूसरी मंजिल पर जीत हासिल करता जाता है। उसे K जी एफ का सारा सोना चाहिए। अपनी माँ से किया गया वादा जो पूरा करना है कि उसे दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनना है। उसकी राह आसान नहीं है। उसके दुश्मनों की तादाद बढ़ती जाती है। गरुड़ा के वहशी भाई अधीरा, जिसकी तलवार खून की प्यासी है, उसका सबसे बड़ा दुश्मन है। यश को अधीरा साथ ही देश की ईमानदार प्रधानमंत्री रश्मिका सेन के विरोध और आक्रोश का सामना करना पड़ता है। अब उसकी ज़िंदगी में श्रीनिधि प्यार की बहार ले आई तो उस पर उसकी भी जिम्मेदारी है। क्या रॉकी अपने दुश्मनों को मात दे पाएगा? क्या वह अपनी माँ से किया हुआ वादा निभा पाएगा? अपने प्यार के साथ इंसाफ कर पाएगा? इन सारे सवालों के जवाब आपको फिल्म में मिलेंगे। मगर हम आपको इतना ज़रूर बता सकते हैं कि फिल्म क्लाइमैक्स में यह भी तय कर देती है कि K.G.F Chapter 3 की भी योजना है। निर्देशक के रूप में Prashanth Neel स्पष्ट थे कि उन्हें चैप्टर वन की तरह हाई ऑक्टन एक्शन वाली इंटरटेनिंग फिल्म बनानी है। यही वजह है कि चैप्टर वन की परंपरा का निर्वाह करते हुए उन्होंने इसमें भी अंधेरी, मैली कुचली और दशहत भरी दहशत भरी दुनिया पेश की है। फिल्म में रॉ एक्शन का जलवा देखने को मिलता है, जहां बंदूकों के साथ साथ हथौड़े, चापर, चाकू और आग खूबी से इस्तेमाल हुआ है। पहले भाग में नायक और अन्य किरदारों को डेवलप करने में उन्होंने खासा समय लगाया, मगर इंटरवल के बाद फिल्म का घटनाक्रम तेजी से बढ़ता है। इस बार निर्देशक नायक के भावात्मक पक्ष पर भी जोर देते हैं, मगर साथ ही एक मजबूत एंग्री यंग मैन भी उभरता है, जो कहीं ना कहीं समा, समाज के शोषित वर्ग के लिए मसीहा है। अपनी कहानी और पात्रों के जरिए Prashanth Neel धार्मिक सौहार्द का परिचय देना नहीं भूलते, जो मौजूदा हालात में पॉजिटिव मैसेज देता है। हाँ, फिल्म का वर्तमान और अतीत का सफ़र थोड़ा कंफ्यूज जरूर करता है। रॉकी और अधीरा के फाइट सीक्वेंस कमाल के हैं। फिल्म का क्लाइमैक्स यश के फैंस को जज्बाती कर देगा। हालांकि फिल्म की लंबाई अगर दस पंद्रह मिनट कम होती तो कहानी और तो कहानी और धारदार हो सकती थी। बैकग्राउंड म्यूजिक और सिनेमाटोग्राफी को फिल्म का प्लस पॉइंट कहना गलत ना होगा। इसमें कोई शक नहीं है कि पूरी फिल्म यश की है। यश अपनी स्टाइल, अदाओं और अंदाज से अपने स्वैग को बनाए रखने में कामयाब रहे हैं। फिल्म में एक्शन और हिंसक दृश्यों की भरमार है, मगर उसके बीच में यश कहीं अपने डायलॉग्स तो कहीं कॉमेडी तो कहीं अपना जज्बाती पहलू दिखाकर उसे मनोरंजक बनाते जाते हैं। फिल्म में हीरोइन श्रीनिधि के लिए यश का यह डायलॉग इसे मैं एंटरटेनिंग के लिए लाया हूँ खलता है। युवाओं के हीरो बन चुके यश को ऐसे संवादों से परहेज करना चाहिए। नायिका के रूप में श्रीनिधि कई फ्रेम्स में नजर तो आती हैं, मगर उनकी भूमिका का औचित्य समझ नहीं आता। अधीरा के रूप में Sanjay Dutt सशक्त उपस्थित दर्शाते हैं, तो वही Raveena Tandon चुनिंदा दृश्यों में बाजी मार ले जाती हैं। सूत्रधार के रूप में Prakash Raj, सीबीआई अधिकारी के रूप में Rao उमेश और अन्य सहयोगी कास्ट मजबूत है। यश के फैंस और एक्शन ड्रामा सिनेमा के शौकीन यह फिल्म जरूर देखें, उन्हें यह फिल्म निराश नहीं करेगी।
यह कहानी वहीं से शुरू होती है जहां खत्म होती है। गोल्ड का बिजनेस करने वाला रॉकी भाई वापस आ गया है अपना K जी एफ शहर बसाने। उसे और अधिक सोना चाहिए, लेकिन अपने लिए नहीं, पूरे गांव के लोगों के लिए। लेकिन इस बार उसका सामना एक खतरनाक खलनायक अधीरा यानी Sanjay Dutt से होता है, जिसकी तलवार को सिर्फ खून चखने की आदत हो गई है। रॉकी भाई को शुरुआत में तो वह हिलाने में कामयाब होता है, लेकिन फिर किस तरह से रॉकी उसको मात देता है या नहीं दे पाता और अपने लोगों के लिए अपना साम्राज्य स्थापित कर पाता है या नहीं, यही इस फिल्म में ट्विस्ट के साथ दिखाया गया है। कहानी में एक बड़ा ट्विस्ट रमिका ने Raveena Tandon की सत्ता भी लाती है, लेकिन वह ट्विस्ट क्या है, यह सब देखना फिल्म को मज़ेदार बनाता है, क्योंकि इस फिल्म में ड्रामा और एक्शन भरपूर है, जिसे देखकर आप हैरान हो जाएंगे। अमूमन ऐसी मसाला फिल्मों में कहानी का ग्राफ काफ़ी ऊपर नीचे होता रहता है, लेकिन इस फिल्म के निर्देशक ने कहानी के ग्राफ को न सिर्फ ड्रामा, दमदार डायलॉग्स, इमोशंस और एक्शन से बांधे रखा है, बल्कि फिल्म में गजब का सिनेमैटिक अनुभव भी है। एक्शन सीन खूबसूरती से डिजाइन किए गए हैं, एक अलग ही आरा नज़र आता किरदार का है। हमेशा की तरह साउथ इंडियन फिल्मों में महिला पात्रों को कमज़ोर दिखाते हैं, वह नहीं होना चाहिए। Yash ने चार साल में खुद पर और मेहनत की है। उन्होंने एक टोन पकड़ा है अपने किरदार और वह उनके दर्शकों को खूब पसंद आने वाला है। श्रीनिधि के लिए फिल्म में कुछ भी करने को नहीं था, रवीना फॉर्म में दिखी हैं। Sanjay Dutt ने शानदार काम किया है, उनके किरदार से डर लगता है। Prakash Raj का भी काम अच्छा है। Film K G F Chapter 2 यानी K G F 2 को देखने के बाद सबसे पहले वह बात जो सभी लोग सबसे पहले जानना चाहते हैं, क्या K G F 3 भी बनेगी? तो इसका जवाब हाँ में है। फिल्म बनाने वालों ने फिल्म के अगले अध्याय का सूत्र फिल्म के क्लाइमैक्स में दिखा दिया है। Film K G F Chapter 2 एक विशाल कैनवास के लिए सोची गई कहानी है। आईमैक्स पर इसे देखने का आनंद ही कुछ और है। हाँ, बशर्ते सिनेमा घर का ऑडियो सिस्टम ठीक से काम कर रहा हो। सिनेमा दृश्य श्रव्य माध्यम है। अंग्रेजी में ऑडियो विजुअल जो दिख रहा है और जो सुनाई दे रहा है उसका संतुलन film K G F Chapter 2 में कमाल का साधा गया है। पर्दे पर कुछ नहीं दिख रहा हो और आवाज़ आ रही हो तो भी दर्शक समझ जाता है कि आवाज़ आ रही है, आखिर क्या चल रहा है। ये फिल्म सिनेमा में एंग्री यंग मैन का वजूद भी तलाशती है और जिस तरह Yash के पर्दे पर पहले प्रवेश पर सिनेमा हॉल में दर्शकों की सीटियाँ, तालियां और शब्दावलियाँ गूंजती हैं, उनसे लगता है कि, कि सिनेमा असल में यही है। This is Yash. Film K G F Chapter 2 की कहानी कोलार गोल्ड फील्ड पर कब्जे की कहानी में पिछली फिल्म में ही तब्दील हो चुकी थी। मुंबई से निकला रॉकी अब दुनिया पर राज करना चाहता है। प्रधानमंत्री कार्यालय के प्रतीक्षा कक्ष में वह अपना परिचय देश के सीईओ के रूप में देता है। सोने के अवैध कारोबार की देश विदेश से कड़ियां जोड़ती यह फिल्म देश की वित्तीय व्यवस्था की उस कमजोर कड़ी पर भी चोट करती है जिसमें गुमनाम लोगों के बैंक खाते खोलकर लोग रातों रात अरबपति बन गए। Film K G F Chapter 2 की कहानी सुनने के लिए इस बार आनंद नहीं है। कहानी उनका बेटा विजयेंद्र सुना रहा है। कहानी के किरदार जाने पहचाने हैं। फिल्म अपनी पूर्ववर्ती फिल्म आर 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 की तरह दिल्ली तक चढ़कर आती है।
दक्षिण में बन रहे सिनेमा की कहानी को उत्तर तक लाने की जो शुरुआत मणिरत्नम ने फिल्म रोजा में की थी, उस परंपरा का वाहक अब आर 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 और K G F Chapter 2 जैसी मेगा बजट फिल्में कर रही हैं। निर्देशक Prashanth Neel की फिल्म K G F Chapter 2 को लेकर Hindi भाषी दर्शकों में आर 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 से बेहतर उत्साह है। फिल्म ये भी आर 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 से बेहतर बन पड़ी है। हालांकि आर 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 और फिल्म K G F Chapter 2 दोनों की कम से कम एक कमजोर कड़ी समान है और वह है इसका ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खिंचता क्लाइमैक्स। K G F Chapter 2 को Hindi में लिखने वाली टीम ने कमाल का काम किया है। इसके संवाद आपको आखिर तक याद रह जाते हैं। जैसे यहाँ सिर शाश्वत नहीं है, सिर्फ ताज शाश्वत है, या फिर हिम्मत के लिए दो चीज़ें चाहिए होती हैं, एक पागलपन और दूसरा ईमानदारी। पागलपन हम यहाँ रोज़ देखते हैं और ये देखो ईमानदारी। फिल्म में एक जगह रॉकी ये भी कहता है कि ये माँ की जिद की कहानी है। लेखक और निर्देशक Prashanth Neel के जुनून से बनी इस फिल्म में सलीम जावेद की लिखावट के सारे फार्मूले हैं। ध्यान से देखेंगे तो Yash के हाव भाव, उनके पहनावे, उनकी अकड़ और उनके रुआब में आपको कभी दीवार, कभी शोले तो कभी सुहाग के अमिताभ बच्चन का अक्स नजर आएगा। बड़े पर्दे पर सत्तर के दशक में देश के गुस्से को एक रूप देने की सलीम जावेद की कोशिश को अमिताभ बच्चन ने एंग्री यंग मैन का अवतार दिया था। गुस्सा युवाओं में फिर पनप रहा है। फिल्म K G F Chapter 2 की कहानी हालांकि सत्तर के दशक से अस्सी के दशक तक आ चुकी है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर वो रॉकी वार करता है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर रॉकी वार करता है। संसद में भी उसकी सेना घुस जाती है। ये सब इसके बावजूद कि रॉकी वायलेंस पसंद नहीं करता। अब वायलेंस रॉकी को पसंद करे तो वह क्या करे। रॉकी के किरदार में Yash ने फिर एक बार महफिल लूट ली है। उनका मैनरिज्म तालियां बटोरता है, उनका स्टाइल सीटियां बटोरता है। और जब रॉकी पर्दे पर अपनी माँ, पत्नी या बस्ती की एक मुस्लिम महिला से मूक संवाद करता है तो आंसू भी ले आता है। कश्मीर फाइल्स और K G F 2 की कमाई का अंतर यही है। K G F 2 किस्तों की वह तुरपाई है जो समाज को जोड़ने में मदद करती है। मुंबई का सिनेमा जब लकीर के एक तरफ खड़े होकर दूसरी तरफ से विलन तलाश रहा है तो पहले आर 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 और अब K G F 2 में सामाजिक समरसता की एक नई इबारत लिखी जा रही है। यहाँ मुश्किल में काम आने वाले लोगों के मजहब पर भी भीम को भी फख्र है और रॉकी को भी। इन दोनों फिल्मों की सफलता का राज भी यही है। इन्हें देखते हुए आपको पास की सीट पर बैठे दर्शक से सतर्क नहीं रहना होता। फिल्म K G F Chapter 2 में Yash के बाद Raveena Tandon और Sanjay Dutt दोनों का काम दमदार है। Raveena Tandon ने तो जिस गरिमा और गमक के साथ प्रधानमंत्री का किरदार निभाया है वह उन्हें आने वाले दिनों में पुरस्कार भी दिला सकता है। Sanjay Dutt इस महिला में अग्निपथ के कांचा से भी आगे निकल गए। उनकी वेशभूषा और उनके किरदार का रूप चित्रण हालांकि एक विदेशी सीरीज के किरदार से सौ फीसदी प्रेरित दिखता है, लेकिन उनका काम रौबदार है। Srinidhi Shetty तो अब K G F 3 में नहीं देखेंगी, लेकिन समंदर की अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं में सोया रॉकी फिर लूटने वाला है। फिल्म K G F Chapter 2 एक विशुद्ध मसाला फिल्म है। कहानी बहुत हिंसक है, किरदार बातें कम करते हैं, अस्त्र शस्त्र ज़्यादा चलाते हैं। ठेठ मुंबईया फिल्मों के मसालों को हाल के दिनों की कथानक आधारित फिल्मों में मिस करते रहे Hindi सिनेमा के दर्शकों को यह फिल्म खूब पसंद आ सकती है। बस ध्यान रहे कि इस फिल्म में वैसे तो वरुणा श्रृंगार और वात्सल्य के रंग भी हैं, लेकिन कहानी असल में भीतस्म, रौद्र और भयानक रसों में ज़्यादा पकी है। K.G.F Chapter 2 की कहानी को लेकर एक डायलॉग है, यह एक छोटे से गांव में रह रही मां के जिद की कहानी है और उसी जिद को पूरा करने के लिए रॉकी किसी भी हद तक जा सकता है। वाकई K.G.F Chapter 2 में निर्देशक Prashanth Neel और Yash उस वादे को पूरा किया और इस बार चैप्टर 2 में उसे और ज़्यादा भव्य, विशाल, इमोशन और एंटरटेनिंग बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लगभग चार सालों के लंबे इंतजार के बाद चैप्टर 2 आई है और फिल्म देखकर कहा जा सकता है कि उन्होंने अपने फैंस को जरा भी निराश नहीं किया। अमूमन फिल्म की सफलता के बाद सीक्वल कई बार उतना प्रभावी नहीं बन पाती, मगर यहाँ निर्देशक Prashanth Neel ग्रेजर रोंगटे खड़े कर देने वाले एक्शन, Yash के स्वैग और स्टाइल के साथ बॉलीवुड के Sanjay Dutt और Raveena Tandon जैसे माहिर अदाकारों को जोड़कर Hindi दर्शकों के लिए एंटरटेनिंग का तगड़ा डोज तैयार करने में कामयाब रहे हैं। दूसरे भाग की कहानी वहीं से शुरू होती है जहां पहला भाग समाप्त हुआ था। रॉकी भाई गरुड़ा को मारकर K.G.F का नया सुल्तान बन गया है। उसे वहां के लोगों का बेइंतहा प्यार हासिल है और उसी प्यार के बलबूते पर और उसी प्यार के बलबूते पर वो रॉकी को अपना खुदा मानते हैं। यहाँ रॉकी आंधी तूफान की तरह आगे बढ़ता जा रहा है। एक मंजिल फतेह करने के बाद वो दूसरी मंजिल पर जीत हासिल करता जाता है। उसे K.G.F का सारा सोना चाहिए। अपनी माँ से किया गया वादा जो पूरा करना है कि उसे दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनना है। उसकी राह आसान नहीं है। उसके दुश्मनों की तादाद बढ़ती जाती है। गरुड़ा के वहशी भाई अधीरा, जिसकी तलवार खून की प्यासी है, उसका सबसे बड़ा दुश्मन है। Yash को अधीरा साथ ही देश की ईमानदार प्रधानमंत्री रश्मिका सेन के विरोध और आक्रोश का सामना करना पड़ता है। अब उसकी ज़िंदगी में श्रीनिधि प्यार की बहार ले आई तो उस पर उसकी भी जिम्मेदारी है। क्या रॉकी अपने दुश्मनों को मात दे पाएगा? क्या वह अपनी माँ से किया हुआ वादा निभा पाएगा? अपने प्यार के साथ इंसाफ कर पाएगा? इन सारे सवालों के जवाब आपको फिल्म में मिलेंगे। मगर हम आपको इतना ज़रूर बता सकते हैं कि फिल्म क्लाइमैक्स में यह भी तय कर देती है कि K.G.F Chapter 3 की भी योजना है। निर्देशक के रूप में Prashanth Neel स्पष्ट है कि उन्हें चैप्टर 1 की तरह हाई ऑक्टन एक्शन वाली इंटरटेनिंग फिल्म बनानी है। यही वजह है कि चैप्टर 1 की परंपरा का निर्वाह करते हुए उन्होंने इसमें भी अंधेरी, मैली कुचली और दहशत भरी दहशत भरी दुनिया पेश की है। फिल्म में रॉ एक्शन का जलवा देखने को मिलता है, जहां बंदूकों के साथ साथ हथौड़े, चापर, चाकू और आग खूबी से इस्तेमाल हुआ है। पहले भाग में नायक और अन्य किरदारों को डेवलप करने में उन्होंने खासा समय लगाया, मगर इंटरवल के बाद फिल्म का घटनाक्रम तेजी से बढ़ता है। इस बार निर्देशक नायक के भावात्मक पक्ष पर भी जोर देते हैं, मगर साथ ही एक मजबूत एंग्री यंग मैन भी उभरता है, जो कहीं ना कहीं समाज के शोषित वर्ग के लिए मसीहा है। अपनी कहानी और पात्रों के जरिए Prashanth Neel धार्मिक सौहार्द का परिचय देना नहीं भूलते, जो मौजूदा हालात में पॉजिटिव मैसेज देता है। हाँ, फिल्म का वर्तमान और अतीत का सफ़र थोड़ा कंफ्यूज जरूर करता है। रॉकी और अधीरा के फाइट सीक्वेंस कमाल के हैं। फिल्म का क्लाइमैक्स यश के फैंस को जज्बाती कर देगा। हालांकि फिल्म की लंबाई अगर 10-15 मिनट कम होती तो कहानी और तो कहानी और धारदार हो सकती थी। बैकग्राउंड म्यूजिक और सिनेमेटोग्राफी को फिल्म का प्लस पॉइंट कहना गलत ना होगा। इसमें कोई शक नहीं है कि पूरी फिल्म यश की है। यश अपनी स्टाइल, अदाओं और अंदाज से अपने स्वैग को बनाए रखने में कामयाब रहे हैं। फिल्म में एक्शन और हिंसक दृश्यों की भरमार है, मगर उसके बीच में यश कहीं अपने डायलॉग्स तो कहीं कॉमेडी तो कहीं अपना जज्बाती पहलू दिखाकर उसे मनोरंजक बनाते जाते हैं। फिल्म में हीरोइन श्रीनिधि के लिए यश का यह डायलॉग इसे मैं एंटरटेनिंग के लिए लाया हूँ खलता है। युवाओं के हीरो बन चुके यश को ऐसे संवादों से परहेज करना चाहिए। नायिका के रूप में श्रीनिधि कई फ्रेम्स में नजर तो आती हैं, मगर उनकी भूमिका का औचित्य समझ नहीं आता। अधीरा के रूप में Sanjay Dutt सशक्त उपस्थित दर्शाते हैं, तो वही Raveena Tandon चुनिंदा दृश्यों में बाजी मार ले जाती हैं। सूत्रधार के रूप में Prakash Raj, सीबीआई अधिकारी के रूप में Rao उमेश और अन्य सहयोगी कास्ट मजबूत है। यश के फैंस और एक्शन ड्रामा सिनेमा के शौकीन यह फिल्म जरूर देखें, उन्हें यह फिल्म निराश नहीं करेगी। यह कहानी वहीं से शुरू होती है जहां ख़त्म होती है। गोल्ड का बिजनेस करने वाला रॉकी भाई वापस आ गया है अपना K.G.F शहर बसाने। उसे और अधिक सोना चाहिए, लेकिन अपने लिए नहीं, पूरे गांव के लोगों के लिए। लेकिन इस बार उसका सामना एक खतरनाक खलनायक अधीरा यानी Sanjay Dutt से होता है, जिसकी तलवार को सिर्फ खून चखने की आदत हो गई है। रॉकी भाई को शुरुआत में तो वह हिलाने में कामयाब होता है, लेकिन फिर किस तरह से रॉकी उसको मात देता है या नहीं दे पाता और अपने लोगों के लिए अपना साम्राज्य स्थापित कर पाता है या नहीं, यही इस फिल्म में ट्विस्ट के साथ दिखाया गया है। कहानी में एक बड़ा ट्विस्ट रमिका ने Raveena Tandon की सत्ता भी लाती है, लेकिन वह ट्विस्ट क्या है, यह सब देखना फिल्म को मज़ेदार बनाता है, क्योंकि इस फिल्म में ड्रामा और एक्शन भरपूर है, जिसे देखकर आप हैरान हो जाएंगे। अमूमन ऐसी मसाला फिल्मों में कहानी का ग्राफ काफ़ी ऊपर नीचे होता रहता है, लेकिन इस फिल्म के निर्देशक ने कहानी के ग्राफ को न सिर्फ ड्रामा, दमदार डायलॉग्स, इमोशंस और एक्शन से बांधे रखा है, बल्कि फिल्म में गजब का सिनेमैटिक अनुभव भी है। एक्शन सीन खूबसूरती से डिजाइन किए गए हैं, एक अलग ही आरा नज़र आता किरदार का है। हमेशा की तरह साउथ इंडियन फिल्मों में महिला पात्रों को कमज़ोर दिखाते हैं, वह नहीं होना चाहिए। यश ने चार साल में खुद पर और मेहनत की है। उन्होंने एक टोन पकड़ा है अपने किरदार और वह उनके दर्शकों को खूब पसंद आने वाला है। श्रीनिधि के लिए फिल्म में कुछ भी करने को नहीं था। रवीना फॉर्म में दिखी हैं। Sanjay Dutt ने शानदार काम किया है, उनके किरदार से डर लगता है। Prakash Raj का भी काम अच्छा है।
Film K G F Chapter 2 यानी K G F 2 को देखने के बाद सबसे पहले वह बात जो सभी लोग सबसे पहले जानना चाहते हैं, क्या K G F 3 भी बनेगी? तो इसका जवाब हाँ में है। फिल्म बनाने वालों ने फिल्म के अगले अध्याय का सूत्र फिल्म के क्लाइमैक्स में दिखा दिया है। फिल्म K G F Chapter 2 एक विशाल कैनवास के लिए सोची गई कहानी है। आईमैक्स पर इसे देखने का आनंद ही कुछ और है। हाँ, बशर्ते सिनेमा घर का ऑडियो सिस्टम ठीक से काम कर रहा हो। सिनेमा दृश्य श्रव्य माध्यम है। अंग्रेजी में ऑडियो विजुअल, जो दिख रहा है और जो सुनाई दे रहा है उसका संतुलन फिल्म K G F Chapter 2 में कमाल का साधा गया है। पर्दे पर कुछ नहीं दिख रहा हो और आवाज़ आ रही हो तो भी दर्शक समझ जाता है कि आवाज़ आ रही है, आखिर क्या चल रहा है। ये फिल्म सिनेमा में एंग्री यंग मैन का वजूद भी तलाशती है और जिस तरह यश के पर्दे पर पहले प्रवेश पर सिनेमा हॉल में दर्शकों की सीटियां, तालियां और शब्दावलियां गूंजती हैं, उनसे लगता है कि, कि सिनेमा असल में यही है। This is Yash. Film K G F Chapter 2 की कहानी कोलार गोल्ड फील्ड पर कब्जे की कहानी में पिछली फिल्म में ही तब्दील हो चुकी थी। मुंबई से निकला रॉकी अब दुनिया पर राज करना चाहता है। प्रधानमंत्री कार्यालय के प्रतीक्षा कक्ष में वह अपना परिचय देश के सीईओ के रूप में देता है। सोने के अवैध कारोबार की देश विदेश से कड़ियां जोड़ती यह फिल्म देश की वित्तीय व्यवस्था की उस कमजोर कड़ी पर भी चोट करती है जिसमें गुमनाम लोगों के बैंक खाते खोलकर लोग रातों रात अरबपति बन गए। फिल्म K G F Chapter 2 की कहानी सुनने के लिए इस बार आनंद नहीं है। कहानी उनका बेटा विजयेंद्र सुना रहा है। कहानी के किरदार जाने पहचाने हैं। फिल्म अपनी पूर्ववर्ती फिल्म आर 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 की तरह दिल्ली तक चढ़कर आती है। दक्षिण में बन रहे सिनेमा की कहानी को उत्तर तक लाने की जो शुरुआत मणिरत्नम ने फिल्म रोजा में की थी, उस परंपरा का वाहक अब आर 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 और K G F Chapter 2 जैसी मेगा बजट फिल्में कर रही हैं। निर्देशक Prashanth Neel की फिल्म K G F Chapter 2 को लेकर Hindi भाषी दर्शकों में आर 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 से बेहतर उत्साह है। फिल्म ये भी आर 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 से बेहतर बन पड़ी है। हालांकि आर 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 और फिल्म K G F Chapter 2 दोनों की कम से कम एक कमजोर कड़ी समान है और वह है इसका ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खिंचता क्लाइमैक्स। K G F Chapter 2 को Hindi में लिखने वाली टीम ने कमाल का काम किया है। इसके संवाद आपको आखिर तक याद रह जाते हैं, जैसे यहाँ सिर शाश्वत नहीं है, सिर्फ ताज शाश्वत है, या फिर हिम्मत के लिए दो चीज़ें चाहिए होती हैं, एक पागलपन और दूसरा ईमानदारी। पागलपन हम यहाँ रोज़ देखते हैं और ये देखो ईमानदारी। फिल्म में एक जगह रॉकी ये भी कहता है कि ये माँ की जिद की कहानी है। लेखक और निर्देशक Prashanth Neel के जुनून से बनी इस फिल्म में सलीम जावेद की लिखावट के सारे फार्मूले हैं। ध्यान से देखेंगे तो यश के हाव भाव, उनके पहनावे, उनकी अकड़ और उनके रुआब में आपको कभी दीवार, कभी शोले तो कभी सुहाग के अमिताभ बच्चन का अक्स नजर आएगा। बड़े पर्दे पर सत्तर के दशक में देश के गुस्से को एक रूप देने की सलीम जावेद की कोशिश को अमिताभ बच्चन ने एंग्री यंग मैन का अवतार दिया था। गुस्सा युवाओं में फिर पनप रहा है। फिल्म K G F Chapter 2 की कहानी हालांकि सत्तर के दशक से अस्सी के दशक तक आ चुकी है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर रॉकी वार करता है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर रॉकी वार करता है। संसद में भी उसकी सेना घुस जाती है। ये सब इसके बावजूद कि रॉकी वायलेंस पसंद नहीं करता। अब वायलेंस रॉकी को पसंद करे तो वह क्या करे। रॉकी के किरदार में यश ने फिर एक बार महफिल लूट ली है। उनका मैनरिज्म तालियां बटोरता है, उनका स्टाइल सीटियां बटोरता है। और जब रॉकी पर्दे पर अपनी माँ, पत्नी या बस्ती की एक मुस्लिम महिला से मूक संवाद करता है तो आंसू भी ले आता है। कश्मीर फाइल्स और KGF 2 की कमाई का अंतर यही है। KGF 2 किस्तों की वह तुरपाई है जो समाज को जोड़ने में मदद करती है। मुंबई का सिनेमा जब लकीर के एक तरफ खड़े होकर दूसरी तरफ से विलन तलाश रहा है तो पहले आर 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 और अब KGF 2 में सामाजिक समरसता की एक नई इबारत लिखी जा रही है। यहाँ मुश्किल में काम आने वाले लोगों के मजहब पर भी भीम को भी फख्र है और रॉकी को भी। इन दोनों फिल्मों की सफलता का राज भी यही है। इन्हें देखते हुए आपको पास की सीट पर बैठे दर्शक से सतर्क नहीं रहना होता। फिल्म KGF Chapter 2 में यश के बाद रवीना टंडन और Sanjay Dutt दोनों का काम दमदार है। रवीना टंडन ने तो जिस गरिमा और गमक के साथ प्रधानमंत्री का किरदार निभाया है वह उन्हें आने वाले दिनों में पुरस्कार भी दिला सकता है। Sanjay Dutt इस महिला में अग्निपथ के कांचा से भी आगे निकल गए। उनकी वेशभूषा और उनके किरदार का रूप चित्रण हालांकि एक विदेशी सीरीज के किरदार से सौ फीसदी प्रेरित दिखता है, लेकिन उनका काम रौबदार है। Srinidhi Shetty तो अब KGF 3 में नहीं देखेंगे, लेकिन समंदर की अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं में सोया रॉकी फिर लूटने वाला है। फिल्म KGF Chapter 2 एक विशुद्ध मसाला फिल्म है। कहानी बहुत हिंसक है, किरदार बातें कम करते हैं, अस्त्र शस्त्र ज़्यादा चलाते हैं। ठेठ मुंबईया फिल्मों के मसालों को हाल के दिनों की कथानक आधारित फिल्मों में मिस करते रहे Hindi सिनेमा के दर्शकों को ये फिल्म खूब पसंद आ सकती है। बस ध्यान रहे कि इस फिल्म में वैसे तो वरुणा श्रृंगार और वात्सल्य के रंग भी हैं, लेकिन कहानी असल में भीतस्म रौद्र और भयानक रसों में ज़्यादा पकी है। KGF Chapter 2 की कहानी को लेकर एक डायलॉग है। यह एक छोटे से गांव में रह रही मां के जिद की कहानी है और उसी जिद को पूरा करने के लिए रॉकी किसी भी हद तक जा सकता है। वाकई KGF Chapter 2 में निर्देशक Prashanth Neel और यश उस वादे को पूरा किया और इस बार चैप्टर 2 में उसे और ज़्यादा भव्य, विशाल, इमोशन और एंटरटेनिंग बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लगभग चार सालों के लंबे इंतजार के बाद चैप्टर 2 आई है और फिल्म देखकर कहा जा सकता है कि उन्होंने अपने फैंस को जरा भी निराश नहीं किया। अमूमन फिल्म की सफलता के बाद सीक्वल कई बार उतना प्रभावी नहीं बन पाती, मगर यहाँ निर्देशक Prashanth Neel ग्रेजर रोंगटे खड़े कर देने वाले एक्शन, यश के स्वैग और स्टाइल के साथ बॉलीवुड के Sanjay Dutt और रवीना टंडन जैसे माहिर अदाकारों को जोड़कर Hindi दर्शकों के लिए एंटरटेनिंग का तगड़ा डोज तैयार करने में कामयाब रहे हैं। दूसरे भाग की कहानी वहीं से शुरू होती है जहां पहला भाग समाप्त हुआ था। रॉकी भाई गरुड़ा को मारकर KGF का नया सुल्तान बन गया है। उसे वहां के लोगों का बेइंतहा प्यार हासिल है और उसी प्यार के बबूलते पर और उसी प्यार के बलबूते पर वो रॉकी को अपना खुदा मानते हैं। यहाँ रॉकी आंधी तूफान की तरह आगे बढ़ता जा रहा है। एक मंजिल फतेह करने के बाद वो दूसरी मंजिल पर जीत हासिल करता जाता है। उसे K जी एफ का सारा सोना चाहिए। अपनी माँ से किया गया वादा जो पूरा करना है कि उसे दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनना है। उसकी राह आसान नहीं है। उसके दुश्मनों की तादाद बढ़ती जाती है। गरुड़ा के वहशी भाई अधीरा, जिसकी तलवार खून की प्यासी है, उसका सबसे बड़ा दुश्मन है। यश को अधीरा साथ ही देश की ईमानदार प्रधानमंत्री रश्मिका सेन के विरोध और आक्रोश का सामना करना पड़ता है। अब उसकी ज़िंदगी में श्रीनिधि प्यार की बहार ले आई तो उस पर उसकी भी जिम्मेदारी है। क्या रॉकी अपने दुश्मनों को मात दे पाएगा? क्या वह अपनी माँ से किया हुआ वादा निभा पाएगा? अपने प्यार के साथ इंसाफ कर पाएगा? इन सारे सवालों के जवाब आपको फिल्म में मिलेंगे। मगर हम आपको इतना ज़रूर बता सकते हैं कि फिल्म क्लाइमैक्स में यह भी तय कर देती है कि K.G.F Chapter 3 की भी योजना है। निर्देशक के रूप में Prashanth Neel स्पष्ट है कि उन्हें चैप्टर वन की तरह हाई ऑक्टन एक्शन वाली इंटरटेनिंग फिल्म बनानी है। यही वजह है कि चैप्टर वन की परंपरा का निर्वाह करते हुए उन्होंने इसमें भी अंधेरी, मैली कुचली और दशहत भरी दहशत भरी दुनिया पेश की है। फिल्म में रॉ एक्शन का जलवा देखने को मिलता है, जहां बंदूकों के साथ साथ हथौड़े, चापर, चाकू और आग खूबी से इस्तेमाल हुआ है। पहले भाग में नायक और अन्य किरदारों को डेवलप करने में उन्होंने खासा समय लगाया, मगर इंटरवल के बाद फिल्म का घटनाक्रम तेजी से बढ़ता है। इस बार निर्देशक नायक के भावात्मक पक्ष पर भी जोर देते हैं, मगर साथ ही एक मजबूत एंग्री यंग मैन भी उभरता है, जो कहीं ना कहीं समा, समाज के शोषित वर्ग के लिए मसीहा है। अपनी कहानी और पात्रों के जरिए Prashanth Neel धार्मिक सौहार्द का परिचय देना नहीं भूलते, जो मौजूदा हालात में पॉजिटिव मैसेज देता है। हाँ, फिल्म का वर्तमान और अतीत का सफ़र थोड़ा कंफ्यूज जरूर करता है। रॉकी और अधीरा के फाइट सीक्वेंस कमाल के हैं। फिल्म का क्लाइमैक्स यश के फैंस को जज्बाती कर देगा। हालांकि फिल्म की लंबाई अगर दस पंद्रह मिनट कम होती तो कहानी और तो कहानी और धारदार हो सकती थी। बैकग्राउंड म्यूजिक और सिनेमेटोग्राफी को फिल्म का प्लस पॉइंट कहना गलत ना होगा। इसमें कोई शक नहीं है कि पूरी फिल्म यश की है। यश अपनी स्टाइल, अदाओं और अंदाज से अपने स्वैग को बनाए रखने में कामयाब रहे हैं। फिल्म में एक्शन और हिंसक दृश्यों की भरमार है, मगर उसके बीच में यश कहीं अपने डायलॉग्स तो कहीं कॉमेडी तो कहीं अपना जज्बाती पहलू दिखाकर उसे मनोरंजक बनाते जाते हैं। फिल्म में हीरोइन श्रीनिधि के लिए यश का यह डायलॉग इसे मैं एंटरटेनिंग के लिए लाया हूँ खलता है। युवाओं के हीरो बन चुके यश को ऐसे संवादों से परहेज करना चाहिए। नायिका के रूप में श्रीनिधि कई फ्रेम्स में नजर तो आती हैं, मगर उनकी भूमिका का औचित्य समझ नहीं आता। अधीरा के रूप में Sanjay Dutt सशक्त उपस्थित दर्शाते हैं, तो वही Raveena Tandon चुनिंदा दृश्यों में बाजी मार ले जाती हैं। सूत्रधार के रूप में Prakash Raj, सीबीआई अधिकारी के रूप में Rao Ramesh और अन्य सहयोगी कास्ट मजबूत है। इसके फैंस और एक्शन ड्रामा सिनेमा के शौकीन यह फिल्म जरूर देखें, उन्हें यह फिल्म निराश नहीं करेगी।
यह कहानी वहीं से शुरू होती है जहां खत्म होती है। गोल्ड का बिजनेस करने वाला रॉकी भाई वापस आ गया है अपना K जी एफ शहर बसाने। उसे और अधिक सोना चाहिए, लेकिन अपने लिए नहीं, पूरे गांव के लोगों के लिए। लेकिन इस बार उसका सामना एक खतरनाक खलनायक अधीरा यानी Sanjay Dutt से होता है, जिसकी तलवार को सिर्फ खून चखने की आदत हो गई है। रॉकी भाई को शुरुआत में तो वह हिलाने में कामयाब होता है, लेकिन फिर किस तरह से रॉकी उसको मात देता है या नहीं दे पाता और अपने लोगों के लिए अपना साम्राज्य स्थापित कर पाता है या नहीं, यही इस फिल्म में ट्विस्ट के साथ दिखाया गया है। कहानी में एक बड़ा ट्विस्ट रमिका ने Raveena Tandon की सत्ता भी लाती है, लेकिन वह ट्विस्ट क्या है यह सब देखना फिल्म को मज़ेदार बनाता है, क्योंकि इस फिल्म में ड्रामा और एक्शन भरपूर है, जिसे देखकर आप हैरान हो जाएंगे। अमूमन ऐसी मसाला फिल्मों में कहानी का ग्राफ काफ़ी ऊपर नीचे होता रहता है, लेकिन इस फिल्म के निर्देशक ने कहानी के ग्राफ को न सिर्फ ड्रामा, दमदार डायलॉग्स, इमोशंस और एक्शन से बांधे रखा है, बल्कि फिल्म में गजब का सिनेमैटिक अनुभव भी है। एक्शन सीन खूबसूरती से डिजाइन किए गए हैं, एक अलग ही आरा नजर आता किरदार का है। हमेशा की तरह साउथ इंडियन फिल्मों में महिला पात्रों को कमज़ोर दिखाते हैं, वह नहीं होना चाहिए। Yash ने चार साल में खुद पर और मेहनत की है। उन्होंने एक टोन पकड़ा है अपने किरदार और वह उनके दर्शकों को खूब पसंद आने वाला है। श्रीनिधि के लिए फिल्म में कुछ भी करने को नहीं था, रवीना फॉर्म में दिखी हैं। Sanjay Dutt ने शानदार काम किया है, उनके किरदार से डर लगता है। Prakash Raj का भी काम अच्छा है। फिल्म K G F Chapter 2 यानी K G F 2 को देखने के बाद सबसे पहले वह बात जो सभी लोग सबसे पहले जानना चाहते हैं, क्या K G F 3 भी बनेगी? तो इसका जवाब हाँ में है। फिल्म बनाने वालों ने फिल्म के अगले अध्याय का सूत्र फिल्म के क्लाइमैक्स में दिखा दिया है। फिल्म K G F Chapter 2 एक विशाल कैनवास के लिए सोची गई कहानी है। आईमैक्स पर इसे देखने का आनंद ही कुछ और है। हाँ, बशर्ते सिनेमा घर का ऑडियो सिस्टम ठीक से काम कर रहा हो। सिनेमा दृश्य श्रव्य माध्यम है। अंग्रेजी में ऑडियो विजुअल, जो दिख रहा है और जो सुनाई दे रहा है उसका संतुलन फिल्म K G F Chapter 2 में कमाल का साधा गया है। पर्दे पर कुछ नहीं दिख रहा हो और आवाज़ आ रही हो तो भी दर्शक समझ जाता है कि आवाज़ आ रही है, आखिर क्या चल रहा है। ये फिल्म सिनेमा में एंग्री यंग मैन का वजूद भी तलाशती है और जिस तरह Yash के पर्दे पर पहले प्रवेश पर सिनेमा हॉल में दर्शकों की सीटियां, तालियां और शब्दावलियां गूंजती हैं, उनसे लगता है कि, कि सिनेमा असल में यही है। This is Yash. Film K G F Chapter 2 की कहानी कोलार गोल्ड फील्ड पर कब्जे की कहानी में पिछली फिल्म में ही तब्दील हो चुकी थी। मुंबई से निकला रॉकी अब दुनिया पर राज करना चाहता है। प्रधानमंत्री कार्यालय के प्रतीक्षा कक्ष में वह अपना परिचय देश के सीईओ के रूप में देता है। सोने के अवैध कारोबार की देश विदेश से कड़ियां जोड़ती यह फिल्म देश की वित्तीय व्यवस्था की उस कमजोर कड़ी पर भी चोट करती है जिसमें गुमनाम लोगों के बैंक खाते खोलकर लोग रातों रात अरबपति बन गए। फिल्म K G F Chapter 2 की कहानी सुनने के लिए इस बार आनंद नहीं है। कहानी उनका बेटा विजयेंद्र सुना रहा है। कहानी के किरदार जाने पहचाने हैं। फिल्म अपनी पूर्ववर्ती फिल्म आर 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 की तरह दिल्ली तक चढ़कर आती है।
दक्षिण में बन रहे सिनेमा की कहानी को उत्तर तक लाने की जो शुरुआत मणिरत्नम ने फिल्म रोजा में की थी, उस परंपरा का वाहक अब आर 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 और K G F Chapter 2 जैसी मेगा बजट फिल्में कर रही हैं। निर्देशक Prashanth Neel की फिल्म K G F Chapter 2 को लेकर Hindi भाषी दर्शकों में आर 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 से बेहतर उत्साह है। फिल्म ये भी आर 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 से बेहतर बन पड़ी है। हालांकि आर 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 और फिल्म K G F Chapter 2 दोनों की कम से कम एक कमजोर कड़ी समान है और वह है इसका ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खिंचता क्लाइमैक्स। K G F Chapter 2 को Hindi में लिखने वाली टीम ने कमाल का काम किया है। इसके संवाद आपको आखिर तक याद रह जाते हैं, जैसे यहाँ सिर शाश्वत नहीं है, सिर्फ ताज शाश्वत है, या फिर हिम्मत के लिए दो चीज़ें चाहिए होती हैं, एक पागलपन और दूसरा ईमानदारी। पागलपन हम यहाँ रोज़ देखते हैं और ये देखो ईमानदारी। फिल्म में एक जगह रॉकी ये भी कहता है कि ये माँ की जिद की कहानी है। लेखक और निर्देशक Prashanth Neel के जुनून से बनी इस फिल्म में सलीम जावेद की लिखावट के सारे फार्मूले हैं। ध्यान से देखेंगे तो Yash के हाव भाव, उनके पहनावे, उनकी अकड़ और उनके रुआब में आपको कभी दीवार, कभी शोले तो कभी सुहाग के अमिताभ बच्चन का अक्स नजर आएगा। बड़े पर्दे पर सत्तर के दशक में देश के गुस्से को एक रूप देने की सलीम जावेद की कोशिश को अमिताभ बच्चन ने एंग्री यंग मैन का अवतार दिया था। गुस्सा युवाओं में फिर पनप रहा है। फिल्म K G F Chapter 2 की कहानी हालांकि सत्तर के दशक से अस्सी के दशक तक आ चुकी है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर वो रॉकी वार करता है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर रॉकी वार करता है। संसद में भी उसकी सेना घुस जाती है। ये सब इसके बावजूद कि रॉकी वायलेंस पसंद नहीं करता। अब वायलेंस रॉकी को पसंद करे तो वह क्या करे। रॉकी के किरदार में Yash ने फिर एक बार महफिल लूट ली है। उनका मैनरिज्म तालियां बटोरता है, उनका स्टाइल सीटियां बटोरता है। और जब रॉकी पर्दे पर अपनी माँ, पत्नी या बस्ती की एक मुस्लिम महिला से मूक संवाद करता है तो आंसू भी ले आता है। कश्मीर फाइल्स और K G F 2 की कमाई का अंतर यही है। K G F 2 किश्तों की वह तुरपाई है जो समाज को जोड़ने में मदद करती है। मुंबई का सिनेमा जब लकीर के एक तरफ खड़े होकर दूसरी तरफ से विलन तलाश रहा है तो पहले आर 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 और अब K G F 2 में सामाजिक समरसता की एक नई इबारत लिखी जा रही है। यहाँ मुश्किल में काम आने वाले लोगों के मजहब पर भी भीम को भी फख्र है और रॉकी को भी। इन दोनों फिल्मों की सफलता का राज भी यही है। इन्हें देखते हुए आपको पास की सीट पर बैठे दर्शक से सतर्क नहीं रहना होता। फिल्म K G F Chapter 2 में Yash के बाद Raveena Tandon और Sanjay Dutt दोनों का काम दमदार है। Raveena Tandon ने तो जिस गरिमा और गमक के साथ प्रधानमंत्री का किरदार निभाया है वह उन्हें आने वाले दिनों में पुरस्कार भी दिला सकता है। Sanjay Dutt इस महिला में अग्निपथ के कांचा से भी आगे निकल गए। उनकी वेशभूषा और उनके किरदार का रूप चित्रण हालांकि एक विदेशी सीरीज के किरदार से सौ फीसदी प्रेरित दिखता है, लेकिन उनका काम रौबदार है। Srinidhi Shetty तो अब K G F थ्री में नहीं देखेंगे, लेकिन समंदर की अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं में सोया रॉकी फिर लूटने वाला है। फिल्म K G F Chapter 2 एक विशुद्ध मसाला फिल्म है। कहानी बहुत हिंसक है, किरदार बातें कम करते हैं, अस्त्र शस्त्र ज़्यादा चलाते हैं। ठेठ मुंबईया फिल्मों के मसालों को हाल के दिनों की कथानक आधारित फिल्मों में मिस करते रहे Hindi सिनेमा के दर्शकों को ये फिल्म खूब पसंद आ सकती है। बस ध्यान रहे कि इस फिल्म में वैसे तो वरुणा श्रृंगार और वात्सल्य के रंग भी हैं, लेकिन कहानी असल में भीतस्म, रौद्र और भयानक रसों में ज़्यादा पकी है। K G F Chapter 2 की कहानी को लेकर एक डायलॉग है। यह एक छोटे से गांव में रह रही मां के जिद की कहानी है और उसी जिद को पूरा करने के लिए रॉकी किसी भी हद तक जा सकता है। वाकई K G F Chapter 2 में निर्देशक Prashanth Neel और Yash उस वादे को पूरा किया और इस बार चैप्टर 2 में उसे और ज़्यादा भव्य, विशाल, इमोशन और एंटरटेनिंग बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लगभग चार सालों के लंबे इंतजार के बाद चैप्टर 2 आई है और फिल्म देखकर कहा जा सकता है कि उन्होंने अपने फैंस को जरा भी निराश नहीं किया। अमूमन फिल्म की सफलता के बाद सीक्वल कई बार उतना प्रभावी नहीं बन पाती, मगर यहाँ निर्देशक Prashanth Neel ग्रेजर रोंगटे खड़े कर देने वाले एक्शन, एस के स्वैग और स्टाइल के साथ बॉलीवुड के Sanjay Dutt और Raveena Tandon जैसे माहिर अदाकारों को जोड़कर Hindi दर्शकों के लिए एंटरटेनिंग का तगड़ा डोज तैयार करने में कामयाब रहे हैं। दूसरे भाग की कहानी वहीं से शुरू होती है जहां पहला भाग समाप्त हुआ था। रॉकी भाई गरुड़ा को मारकर K G F का नया सुल्तान बन गया है। उसे वहां के लोगों का बेइंतहा प्यार हासिल है और उसी प्यार के बलबूते पर और उसी प्यार के बलबूते पर वो रॉकी को अपना खुदा मानते हैं। यहाँ रॉकी आंधी तूफान की तरह आगे बढ़ता जा रहा है। एक मंजिल फतेह करने के बाद वो दूसरी मंजिल पर जीत हासिल करता जाता है। उसे K G F का सारा सोना चाहिए। अपनी माँ से किया गया वादा जो पूरा करना है कि उसे दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनना है। उसकी राह आसान नहीं है। उसके दुश्मनों की तादाद बढ़ती जाती है। गरुड़ा के वहशी भाई अधीरा, जिसकी तलवार खून की प्यासी है, उसका सबसे बड़ा दुश्मन है। Yash को अधीरा साथ ही देश की ईमानदार प्रधानमंत्री रश्मिका सेन के विरोध और आक्रोश का सामना करना पड़ता है। अब उसकी ज़िंदगी में श्रीनिधि प्यार की बहार ले आई तो उस पर उसकी भी जिम्मेदारी है। क्या रॉकी अपने दुश्मनों को मात दे पाएगा? क्या वह अपनी माँ से किया हुआ वादा निभा पाएगा? अपने प्यार के साथ इंसाफ कर पाएगा? इन सारे सवालों के जवाब आपको फिल्म में मिलेंगे। मगर हम आपको इतना ज़रूर बता सकते हैं कि फिल्म क्लाइमैक्स में यह भी तय कर देती है K G F Chapter 3 की भी योजना है। निर्देशक के रूप में Prashanth Neel स्पष्ट थे कि उन्हें चैप्टर 1 की तरह हाई ऑक्टेन एक्शन वाली इंटरटेनिंग फिल्म बनानी है। यही वजह है कि चैप्टर 1 की परंपरा का निर्वाह करते हुए उन्होंने इसमें भी अंधेरी, मैली कुचली और दहशत भरी दहशत भरी दुनिया पेश की है। फिल्म में रॉ एक्शन का जलवा देखने को मिलता है, जहां बंदूकों के साथ साथ हथौड़े, चापर, चाकू और आग खूबी से इस्तेमाल हुआ है।
पहले भाग में नायक और अन्य किरदारों को डेवलप करने में उन्होंने खासा समय लगाया, मगर इंटरवल के बाद फिल्म का घटनाक्रम तेजी से बढ़ता है। इस बार निर्देशक नायक के भावात्मक पक्ष पर भी जोर देते हैं, मगर साथ ही एक मजबूत एंग्री यंग मैन भी उभरता है, जो कहीं ना कहीं समा, समाज के शोषित वर्ग के लिए मसीहा है। अपनी कहानी और पात्रों के जरिए Prashanth Neel धार्मिक सौहार्द का परिचय देना नहीं भूलते, जो मौजूदा हालात में पॉजिटिव मैसेज देता है। हाँ, फिल्म का वर्तमान और अतीत का सफ़र थोड़ा कंफ्यूज जरूर करता है। रॉकी और अधीरा के फाइट सीक्वेंस कमाल के हैं। फिल्म का क्लाइमैक्स यश के फैंस को जज्बाती कर देगा। हालांकि फिल्म की लंबाई अगर 10-15 मिनट कम होती तो कहानी और तो कहानी और धारदार हो सकती थी। बैकग्राउंड म्यूजिक और सिनेमेटोग्राफी को फिल्म का प्लस पॉइंट कहना गलत ना होगा। इसमें कोई शक नहीं है कि पूरी फिल्म यश की है। यश अपनी स्टाइल, अदाओं और अंदाज से अपने स्वैग को बनाए रखने में कामयाब रहे हैं। फिल्म में एक्शन और हिंसक दृश्यों की भरमार है, मगर उसके बीच में यश कहीं अपने डायलॉग्स तो कहीं कॉमेडी तो कहीं अपना जज्बाती पहलू दिखाकर उसे मनोरंजक बनाते जाते हैं। फिल्म में हीरोइन श्रीनिधि के लिए यश का यह डायलॉग इसे मैं एंटरटेनिंग के लिए लाया हूँ खलता है। युवाओं के हीरो बन चुके यश को ऐसे संवादों से परहेज करना चाहिए। नायिका के रूप में श्रीनिधि कई फ्रेम्स में नजर तो आती हैं, मगर उनकी भूमिका का औचित्य समझ नहीं आता। अधीरा के रूप में Sanjay Dutt सशक्त उपस्थित दर्शाते हैं, तो वही Raveena Tandon चुनिंदा दृश्यों में बाजी मार ले जाती हैं। सूत्रधार के रूप में Prakash Raj, सीबीआई अधिकारी के रूप में Rao Ramesh और अन्य सहयोगी कास्ट मजबूत है। इसके फैंस और एक्शन ड्रामा सिनेमा के शौकीन यह फिल्म जरूर देखें, उन्हें यह फिल्म निराश नहीं करेगी। यह कहानी वहीं से शुरू होती है जहां ख़त्म होती है। गोल्ड का बिजनेस करने वाला रॉकी भाई वापस आ गया है अपना K.G.F शहर बसाने। उसे और अधिक सोना चाहिए, लेकिन अपने लिए नहीं, पूरे गांव के लोगों के लिए। लेकिन इस बार उसका सामना एक खतरनाक खलनायक अधीरा यानी Sanjay Dutt से होता है, जिसकी तलवार को सिर्फ खून चखने की आदत हो गई है। रॉकी भाई को शुरुआत में तो वह हिलाने में कामयाब होता है, लेकिन फिर किस तरह से रॉकी उसको मात देता है या नहीं दे पाता और अपने लोगों के लिए अपना साम्राज्य स्थापित कर पाता है या नहीं, यही इस फिल्म में ट्विस्ट के साथ दिखाया गया है। कहानी में एक बड़ा ट्विस्ट रमिका ने Raveena Tandon की सत्ता भी लाती है, लेकिन वह ट्विस्ट क्या है, यह सब देखना फिल्म को मज़ेदार बनाता है, क्योंकि इस फिल्म में ड्रामा और एक्शन भरपूर है, जिसे देखकर आप हैरान हो जाएंगे। अमूमन ऐसी मसाला फिल्मों में कहानी का ग्राफ काफ़ी ऊपर नीचे होता रहता है, लेकिन इस फिल्म के निर्देशक ने कहानी के ग्राफ को न सिर्फ ड्रामा, दमदार डायलॉग्स, इमोशंस और एक्शन से बांधे रखा है, बल्कि फिल्म में गजब का सिनेमैटिक अनुभव भी है। एक्शन सीन खूबसूरती से डिजाइन किए गए हैं, एक अलग ही आरा नज़र आता किरदार का है। हमेशा की तरह साउथ इंडियन फिल्मों में महिला पात्रों को कमज़ोर दिखाते हैं, वह नहीं होना चाहिए। यश ने चार साल में खुद पर और मेहनत की है। उन्होंने एक टोन पकड़ा है अपने किरदार और वह उनके दर्शकों को खूब पसंद आने वाला है। श्रीनिधि के लिए फिल्म में कुछ भी करने को नहीं था, रवीना फॉर्म में दिखी हैं। Sanjay Dutt ने शानदार काम किया है, उनके किरदार से डर लगता है। Prakash Raj का भी काम अच्छा है।
Film K G F Chapter 2 यानी K G F 2 को देखने के बाद सबसे पहले वह बात जो सभी लोग सबसे पहले जानना चाहते हैं, क्या K G F 3 भी बनेगी? तो इसका जवाब हाँ में है। फिल्म बनाने वालों ने फिल्म के अगले अध्याय का सूत्र फिल्म के क्लाइमैक्स में दिखा दिया है। फिल्म K G F Chapter 2 एक विशाल कैनवास के लिए सोची गई कहानी है। आईमैक्स पर इसे देखने का आनंद ही कुछ और है। हाँ, बशर्ते सिनेमा घर का ऑडियो सिस्टम ठीक से काम कर रहा हो। सिनेमा दृश्य श्रव्य माध्यम है। अंग्रेजी में ऑडियो विजुअल, जो दिख रहा है और जो सुनाई दे रहा है उसका संतुलन फिल्म K G F Chapter 2 में कमाल का साधा गया है। पर्दे पर कुछ नहीं दिख रहा हो और आवाज़ आ रही हो तो भी दर्शक समझ जाता है कि आवाज़ आ रही है, आखिर क्या चल रहा है। ये फिल्म सिनेमा में एंग्री यंग मैन का वजूद भी तलाशती है और जिस तरह यश के पर्दे पर पहले प्रवेश पर सिनेमा हॉल में दर्शकों की सीटियां, तालियां और शब्दावलियां गूंजती हैं, उनसे लगता है कि, कि सिनेमा असल में यही है। This is Yash. Film K G F Chapter 2 की कहानी कोलार गोल्ड फील्ड पर कब्जे की कहानी में पिछली फिल्म में ही तब्दील हो चुकी थी। मुंबई से निकला रॉकी अब दुनिया पर राज करना चाहता है। प्रधानमंत्री कार्यालय के प्रतीक्षा कक्ष में वह अपना परिचय देश के सीईओ के रूप में देता है। सोने के अवैध कारोबार की देश विदेश से कड़ियां जोड़ती यह फिल्म देश की वित्तीय व्यवस्था की उस कमजोर कड़ी पर भी चोट करती है जिसमें गुमनाम लोगों के बैंक खाते खोलकर लोग रातों रात अरबपति बन गए। फिल्म K G F Chapter 2 की कहानी सुनने के लिए इस बार आनंद नहीं है। कहानी उनका बेटा विजयेंद्र सुना रहा है। कहानी के किरदार जाने पहचाने हैं। फिल्म अपनी पूर्ववर्ती फिल्म आर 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 की तरह दिल्ली तक चढ़कर आती है। दक्षिण में बन रहे सिनेमा की कहानी को उत्तर तक लाने की जो शुरुआत मणिरत्नम ने फिल्म रोजा में की थी, उस परंपरा का वाहक अब आर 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 और K G F Chapter 2 जैसी मेगा बजट फिल्में कर रही हैं। निर्देशक Prashanth Neel की फिल्म K G F Chapter 2 को लेकर Hindi भाषी दर्शकों में आर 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 से बेहतर उत्साह है। फिल्म ये भी आर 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 से बेहतर बन पड़ी है। हालांकि आर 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 और फिल्म K G F Chapter 2 दोनों की कम से कम एक कमजोर कड़ी समान है और वह है इसका ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खिंचता क्लाइमैक्स। K G F Chapter 2 को Hindi में लिखने वाली टीम ने कमाल का काम किया है। इसके संवाद आपको आखिर तक याद रह जाते हैं। जैसे यहाँ सिर शाश्वत नहीं है, सिर्फ ताज शाश्वत है, या फिर हिम्मत के लिए दो चीज़ें चाहिए होती हैं, एक पागलपन और दूसरा ईमानदारी। पागलपन हम यहाँ रोज़ देखते हैं और ये देखो ईमानदारी। फिल्म में एक जगह रॉकी ये भी कहता है कि ये माँ की जिद की कहानी है। लेखक और निर्देशक Prashanth Neel के जुनून से बनी इस फिल्म में सलीम जावेद की लिखावट के सारे फार्मूले हैं। ध्यान से देखेंगे तो यश के हाव भाव, उनके पहनावे, उनकी अकड़ और उनके रुआब में आपको कभी दीवार, कभी शोले तो कभी सुहाग के अमिताभ बच्चन का अक्स नजर आएगा। बड़े पर्दे पर सत्तर के दशक में देश के गुस्से को एक रूप देने की सलीम जावेद की कोशिश को अमिताभ बच्चन ने एंग्री यंग मैन का अवतार दिया था। गुस्सा युवाओं में फिर पनप रहा है। फिल्म K G F Chapter 2 की कहानी हालांकि सत्तर के दशक से अस्सी के दशक तक आ चुकी है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर रॉकी वार करता है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर रॉकी वार करता है। संसद में भी उसकी सेना घुस जाती है। ये सब इसके बावजूद कि रॉकी वायलेंस पसंद नहीं करता। अब वायलेंस रॉकी को पसंद करे तो वह क्या करे। रॉकी के किरदार में यश ने फिर एक बार महफिल लूट ली है। उनका मैनरिज्म तालियां बटोरता है, उनका स्टाइल सीटियां बटोरता है। और जब रॉकी पर्दे पर अपनी माँ, पत्नी या बस्ती की एक मुस्लिम महिला से मूक संवाद करता है तो आंसू भी ले आता है। कश्मीर फाइल्स और KGF 2 की कमाई का अंतर यही है। KGF 2 किस्तों की वह तुरपाई है जो समाज को जोड़ने में मदद करती है। मुंबई का सिनेमा जब लकीर के एक तरफ खड़े होकर दूसरी तरफ से विलन तलाश रहा है, तो पहले आर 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 और अब KGF 2 में सामाजिक समरसता की एक नई इबारत लिखी जा रही है। यहाँ मुश्किल में काम आने वाले लोगों के मजहब पर भी भीम को भी फख्र है और रॉकी को भी। इन दोनों फिल्मों की सफलता का राज भी यही है। इन्हें देखते हुए आपको पास की सीट पर बैठे दर्शक से सतर्क नहीं रहना होता। फिल्म KGF Chapter 2 में यश के बाद Raveena Tandon और Sanjay Dutt दोनों का काम दमदार है। Raveena Tandon ने तो जिस गरिमा और गमक के साथ प्रधानमंत्री का किरदार निभाया है, वह उन्हें आने वाले दिनों में पुरस्कार भी दिला सकता है। Sanjay Dutt इस महिला में अग्निपथ के कांचा से भी आगे निकल गए। उनकी वेशभूषा और उनके किरदार का रूप चित्रण हालांकि एक विदेशी सीरीज के किरदार से सौ फीसदी प्रेरित दिखता है, लेकिन उनका काम रौबदार है। Srinidhi Shetty तो अब KGF 3 में नहीं देखेंगी, लेकिन समंदर की अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं में सोया रॉकी फिर लूटने वाला है। फिल्म KGF Chapter 2 एक विशुद्ध मसाला फिल्म है। कहानी बहुत हिंसक है, किरदार बातें कम करते हैं, अस्त्र शस्त्र ज़्यादा चलाते हैं। ठेठ मुंबईया फिल्मों के मसालों को हाल के दिनों की कथानक आधारित फिल्मों में मिस करते रहे Hindi सिनेमा के दर्शकों को ये फिल्म खूब पसंद आ सकती है। बस ध्यान रहे कि इस फिल्म में वैसे तो वरुणा श्रृंगार और वात्सल्य के रंग भी हैं, लेकिन कहानी असल में भीतस्म रौद्र और भयानक रसों में ज़्यादा पकी है। KGF Chapter 2 की कहानी को लेकर एक डायलॉग है। यह एक छोटे से गांव में रह रही मां के जिद की कहानी है और उसी जिद को पूरा करने के लिए रॉकी किसी भी हद तक जा सकता है। वाकई KGF Chapter 2 में निर्देशक Prashanth Neel और यश उस वादे को पूरा किया और इस बार चैप्टर 2 में उसे और ज़्यादा भव्य, विशाल, इमोशन और एंटरटेनिंग बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लगभग चार सालों के लंबे इंतजार के बाद चैप्टर 2 आई है और फिल्म देखकर कहा जा सकता है कि उन्होंने अपने फैंस को जरा भी निराश नहीं किया। अमूमन फिल्म की सफलता के बाद सीक्वल कई बार उतना प्रभावी नहीं बन पाती, मगर यहाँ निर्देशक Prashanth Neel ग्रेजर रोंगटे खड़े कर देने वाले एक्शन, यश के स्वैग और स्टाइल के साथ बॉलीवुड के Sanjay Dutt और Raveena Tandon जैसे माहिर अदाकारों को जोड़कर Hindi दर्शकों के लिए एंटरटेनिंग का तगड़ा डोज तैयार करने में कामयाब रहे हैं। दूसरे भाग की कहानी वहीं से शुरू होती है जहां पहला भाग समाप्त हुआ था। रॉकी भाई गरुड़ा को मारकर KGF का नया सुल्तान बन गया है। उसे वहां के लोगों का बेइंतहा प्यार हासिल है और उसी प्यार के बबूते पर और उसी प्यार के बलबूते पर वो रॉकी को अपना खुदा मानते हैं। यहाँ रॉकी आंधी तूफान की तरह आगे बढ़ता जा रहा है। एक मंजिल फतेह करने के बाद वो दूसरी मंजिल पर जीत हासिल करता जाता है। उसे K.G.F का सारा सोना चाहिए। अपनी माँ से किया गया वादा जो पूरा करना है कि उसे दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनना है। उसकी राह आसान नहीं है। उसके दुश्मनों की तादाद बढ़ती जाती है। गरुड़ा के वहशी भाई अधीरा, जिसकी तलवार खून की प्यासी है, उसका सबसे बड़ा दुश्मन है। यश को अधीरा साथ ही देश की ईमानदार प्रधानमंत्री रश्मिका सेन के विरोध और आक्रोश का सामना करना पड़ता है। अब उसकी ज़िंदगी में श्रीनिधि प्यार की बहार ले आई तो उस पर उसकी भी जिम्मेदारी है। क्या रॉकी अपने दुश्मनों को मात दे पाएगा? क्या वह अपनी माँ से किया हुआ वादा निभा पाएगा? अपने प्यार के साथ इंसाफ कर पाएगा? इन सारे सवालों के जवाब आपको फिल्म में मिलेंगे। मगर हम आपको इतना ज़रूर बता सकते हैं कि फिल्म क्लाइमैक्स में यह भी तय कर देती है कि K.G.F Chapter 3 की भी योजना है। निर्देशक के रूप में Prashanth Neel स्पष्ट है कि उन्हें चैप्टर वन की तरह हाई ऑक्टन एक्शन वाली इंटरटेनिंग फिल्म बनानी है। यही वजह है कि चैप्टर वन की परंपरा का निर्वाह करते हुए उन्होंने इसमें भी अंधेरी, मैली कुचली और दशहत भरी दहशत भरी दुनिया पेश की है। फिल्म में रॉ एक्शन का जलवा देखने को मिलता है, जहां बंदूकों के साथ साथ हथौड़े, चापर, चाकू और आग खूबी से इस्तेमाल हुआ है। पहले भाग में नायक और अन्य किरदारों को डेवलप करने में उन्होंने खासा समय लगाया, मगर इंटरवल के बाद फिल्म का घटनाक्रम तेजी से बढ़ता है। इस बार निर्देशक नायक के भावात्मक पक्ष पर भी जोर देते हैं, मगर साथ ही एक मजबूत एंग्री यंग मैन भी उभरता है, जो कहीं ना कहीं समा, समाज के शोषित वर्ग के लिए मसीहा है। अपनी कहानी और पात्रों के जरिए Prashanth Neel धार्मिक सौहार्द का परिचय देना नहीं भूलते, जो मौजूदा हालात में पॉजिटिव मैसेज देता है। हाँ, फिल्म का वर्तमान और अतीत का सफ़र थोड़ा कंफ्यूज जरूर करता है। रॉकी और अधीरा के फाइट सीक्वेंस कमाल के हैं। फिल्म का क्लाइमैक्स यश के फैंस को जज्बाती कर देगा। हालांकि फिल्म की लंबाई अगर 10-15 मिनट कम होती तो कहानी और तो कहानी और धारदार हो सकती थी। बैकग्राउंड म्यूजिक और सिनेमाटोग्राफी को फिल्म का प्लस पॉइंट कहना गलत ना होगा। इसमें कोई शक नहीं है कि पूरी फिल्म यश की है। यश अपनी स्टाइल, अदाओं और अंदाज से अपने स्वैग को बनाए रखने में कामयाब रहे हैं। फिल्म में एक्शन और हिंसक दृश्यों की भरमार है, मगर उसके बीच में यश कहीं अपने डायलॉग्स तो कहीं कॉमेडी तो कहीं अपना जज्बाती पहलू दिखाकर उसे मनोरंजक बनाते जाते हैं। फिल्म में हीरोइन श्रीनिधि के लिए यश का यह डायलॉग इसे मैं एंटरटेनिंग के लिए लाया हूँ खलता है। युवाओं के हीरो बन चुके यश को ऐसे संवादों से परहेज करना चाहिए। नायिका के रूप में श्रीनिधि कई फ्रेम्स में नजर तो आती हैं, मगर उनकी भूमिका का औचित्य समझ नहीं आता। अधीरा के रूप में Sanjay Dutt सशक्त उपस्थित दर्शाते हैं, तो वही Raveena Tandon चुनिंदा दृश्यों में बाजी मार ले जाती हैं। सूत्रधार के रूप में Prakash Raj, सीबीआई अधिकारी के रूप में Rao Ramesh और अन्य सहयोगी कास्ट मजबूत है। यश के फैंस और एक्शन ड्रामा सिनेमा के शौकीन यह फिल्म जरूर देखें, उन्हें यह फिल्म निराश नहीं करेगी।
यह कहानी वहीं से शुरू होती है जहां खत्म होती है। गोल्ड का बिजनेस करने वाला रॉकी भाई वापस आ गया है अपना K G F शहर बसाने। उसे और अधिक सोना चाहिए, लेकिन अपने लिए नहीं, पूरे गांव के लोगों के लिए। लेकिन इस बार उसका सामना एक खतरनाक खलनायक अधीरा यानी Sanjay Dutt से होता है, जिसकी तलवार को सिर्फ खून चखने की आदत हो गई है। रॉकी भाई को शुरुआत में तो वह हिलाने में कामयाब होता है, लेकिन फिर किस तरह से रॉकी उसको मात देता है या नहीं दे पाता और अपने लोगों के लिए अपना साम्राज्य स्थापित कर पाता है या नहीं, यही इस फिल्म में ट्विस्ट के साथ दिखाया गया है। कहानी में एक बड़ा ट्विस्ट रमिका ने Raveena Tandon की सत्ता भी लाती है, लेकिन वह ट्विस्ट क्या है, यह सब देखना फिल्म को मज़ेदार बनाता है, क्योंकि इस फिल्म में ड्रामा और एक्शन भरपूर है, जिसे देखकर आप हैरान हो जाएंगे। अमूमन ऐसी मसाला फिल्मों में कहानी का ग्राफ काफ़ी ऊपर नीचे होता रहता है, लेकिन इस फिल्म के निर्देशक ने कहानी के ग्राफ को न सिर्फ ड्रामा, दमदार डायलॉग्स, इमोशंस और एक्शन से बांधे रखा है, बल्कि फिल्म में गजब का सिनेमैटिक अनुभव भी है। एक्शन सीन खूबसूरती से डिजाइन किए गए हैं, एक अलग ही आरा नज़र आता किरदार का है। हमेशा की तरह साउथ इंडियन फिल्मों में महिला पात्रों को कमज़ोर दिखाते हैं, वह नहीं होना चाहिए। Yash ने चार साल में खुद पर और मेहनत की है। उन्होंने एक टोन पकड़ा है अपने किरदार और वह उनके दर्शकों को खूब पसंद आने वाला है। श्रीनिधि के लिए फिल्म में कुछ भी करने को नहीं था, रवीना फॉर्म में दिखी हैं। Sanjay Dutt ने शानदार काम किया है, उनके किरदार से डर लगता है। Prakash Raj का भी काम अच्छा है। Film K G F Chapter 2 यानी K G F 2 को देखने के बाद सबसे पहले वह बात जो सभी लोग सबसे पहले जानना चाहते हैं, क्या K G F 3 भी बनेगी? तो इसका जवाब हाँ में है। फिल्म बनाने वालों ने फिल्म के अगले अध्याय का सूत्र फिल्म के क्लाइमैक्स में दिखा दिया है। Film K G F Chapter 2 एक विशाल कैनवास के लिए सोची गई कहानी है। आईमैक्स पर इसे देखने का आनंद ही कुछ और है। हाँ, बशर्ते सिनेमा घर का ऑडियो सिस्टम ठीक से काम कर रहा हो। सिनेमा दृश्य श्रव्य माध्यम है। अंग्रेजी में ऑडियो विजुअल जो दिख रहा है और जो सुनाई दे रहा है उसका संतुलन film K G F Chapter 2 में कमाल का साधा गया है। पर्दे पर कुछ नहीं दिख रहा हो और आवाज़ आ रही हो तो भी दर्शक समझ जाता है कि आवाज़ आ रही है, आखिर क्या चल रहा है। ये फिल्म सिनेमा में एंग्री यंग मैन का वजूद भी तलाशती है और जिस तरह Yash के पर्दे पर पहले प्रवेश पर सिनेमा हॉल में दर्शकों की सीटियां, तालियां और शब्दावलियां गूंजती हैं, उनसे लगता है कि, कि सिनेमा असल में यही है। This is Yash. Film K G F Chapter 2 की कहानी कोलार गोल्ड फील्ड पर कब्जे की कहानी में पिछली फिल्म में ही तब्दील हो चुकी थी। मुंबई से निकला रॉकी अब दुनिया पर राज करना चाहता है। प्रधानमंत्री कार्यालय के प्रतीक्षा कक्ष में वह अपना परिचय देश के सी ई ओ के रूप में देता है। सोने के अवैध कारोबार की देश विदेश से कड़ियां जोड़ती यह फिल्म देश की वित्तीय व्यवस्था की उस कमजोर कड़ी पर भी चोट करती है जिसमें गुमनाम लोगों के बैंक खाते खोलकर लोग रातों रात अरबपति बन गए। Film K G F Chapter 2 की कहानी सुनने के लिए इस बार आनंद नहीं है। कहानी उनका बेटा विजयेंद्र सुना रहा है। कहानी के किरदार जाने पहचाने हैं। फिल्म अपनी पूर्ववर्ती फिल्म आर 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 की तरह दिल्ली तक चढ़कर आती है।
दक्षिण में बन रहे सिनेमा की कहानी को उत्तर तक लाने की जो शुरुआत मणिरत्नम ने फिल्म रोजा में की थी, उस परंपरा का वाहक अब आर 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 और K G F Chapter 2 जैसी मेगा बजट फिल्में कर रही हैं। निर्देशक Prashanth Neel की फिल्म K G F Chapter 2 को लेकर Hindi भाषी दर्शकों में आर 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 से बेहतर उत्साह है। फिल्म ये भी आर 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 से बेहतर बन पड़ी है। हालांकि आर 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 और फिल्म K G F Chapter 2 दोनों की कम से कम एक कमजोर कड़ी समान है और वह है इसका ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खिंचता क्लाइमैक्स। K G F Chapter 2 को Hindi में लिखने वाली टीम ने कमाल का काम किया है। इसके संवाद आपको आखिर तक याद रह जाते हैं, जैसे यहाँ सिर शाश्वत नहीं है, सिर्फ ताज शाश्वत है, या फिर हिम्मत के लिए दो चीज़ें चाहिए होती हैं, एक पागलपन और दूसरा ईमानदारी। पागलपन हम यहाँ रोज़ देखते हैं और ये देखो ईमानदारी। फिल्म में एक जगह रॉकी ये भी कहता है कि ये माँ की जिद की कहानी है। लेखक और निर्देशक Prashanth Neel के जुनून से बनी इस फिल्म में सलीम जावेद की लिखावट के सारे फार्मूले हैं। ध्यान से देखेंगे तो Yash के हाव भाव, उनके पहनावे, उनकी अकड़ और उनके रुआब में आपको कभी दीवार, कभी शोले तो कभी सुहाग के अमिताभ बच्चन का अक्स नजर आएगा। बड़े पर्दे पर सत्तर के दशक में देश के गुस्से को एक रूप देने की सलीम जावेद की कोशिश को अमिताभ बच्चन ने एंग्री यंग मैन का अवतार दिया था। गुस्सा युवाओं में फिर पनप रहा है। फिल्म K G F Chapter 2 की कहानी हालांकि सत्तर के दशक से अस्सी के दशक तक आ चुकी है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर वो रॉकी वार करता है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर रॉकी वार करता है। संसद में भी उसकी सेना घुस जाती है। ये सब इसके बावजूद कि रॉकी वायलेंस पसंद नहीं करता। अब वायलेंस रॉकी को पसंद करे तो वह क्या करे। रॉकी के किरदार में Yash ने फिर एक बार महफिल लूट ली है। उनका मैनरिज्म तालियां बटोरता है, उनका स्टाइल सीटियां बटोरता है। और जब रॉकी पर्दे पर अपनी माँ, पत्नी या बस्ती की एक मुस्लिम महिला से मूक संवाद करता है तो आंसू भी ले आता है। कश्मीर फाइल्स और K G F 2 की कमाई का अंतर यही है। K G F 2 किस्तों की वह तुरपाई है जो समाज को जोड़ने में मदद करती है। मुंबई का सिनेमा जब लकीर के एक तरफ खड़े होकर दूसरी तरफ से विलन तलाश रहा है तो पहले आर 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 और अब K G F 2 में सामाजिक समरसता की एक नई इबारत लिखी जा रही है। यहाँ मुश्किल में काम आने वाले लोगों के मजहब पर भी भीम को भी फख्र है और रॉकी को भी। इन दोनों फिल्मों की सफलता का राज भी यही है। इन्हें देखते हुए आपको पास की सीट पर बैठे दर्शक से सतर्क नहीं रहना होता। फिल्म K G F Chapter 2 में Yash के बाद Raveena Tandon और Sanjay Dutt दोनों का काम दमदार है। Raveena Tandon ने तो जिस गरिमा और गमक के साथ प्रधानमंत्री का किरदार निभाया है वह उन्हें आने वाले दिनों में पुरस्कार भी दिला सकता है। Sanjay Dutt इस महिला में अग्निपथ के कांचा से भी आगे निकल गए। उनकी वेशभूषा और उनके किरदार का रूप चित्रण हालांकि एक विदेशी सीरीज के किरदार से सौ फीसदी प्रेरित दिखता है, लेकिन उनका काम रौबदार है। Srinidhi Shetty तो अब K G F 3 में नहीं देखेंगे, लेकिन समंदर की अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं में सोया रॉकी फिर लूटने वाला है। फिल्म K G F Chapter 2 एक विशुद्ध मसाला फिल्म है। कहानी बहुत हिंसक है, किरदार बातें कम करते हैं, अस्त्र शस्त्र ज़्यादा चलाते हैं। ठेठ मुंबईया फिल्मों के मसालों को हाल के दिनों की कथानक आधारित फिल्मों में मिस करते रहे Hindi सिनेमा के दर्शकों को ये फिल्म खूब पसंद आ सकती है। बस ध्यान रहे कि इस फिल्म में वैसे तो वरुणा श्रृंगार और वात्सल्य के रंग भी हैं, लेकिन कहानी असल में भीतस्म, रौद्र और भयानक रसों में ज़्यादा पकी है। K.G.F Chapter 2 की कहानी को लेकर एक डायलॉग है। यह एक छोटे से गांव में रह रही मां के जिद की कहानी है और उसी जिद को पूरा करने के लिए रॉकी किसी भी हद तक जा सकता है। वाकई K.G.F Chapter 2 में निर्देशक Prashanth Neel और Yash उस वादे को पूरा किया और इस बार चैप्टर 2 में उसे और ज़्यादा भव्य, विशाल, इमोशन और एंटरटेनिंग बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लगभग चार सालों के लंबे इंतजार के बाद चैप्टर 2 आई है और फिल्म देखकर कहा जा सकता है कि उन्होंने अपने फैंस को जरा भी निराश नहीं किया। अमूमन फिल्म की सफलता के बाद सीक्वल कई बार उतना प्रभावी नहीं बन पाती, मगर यहाँ निर्देशक Prashanth Neel ग्रेजर रोंगटे खड़े कर देने वाले एक्शन, Yash के स्वैग और स्टाइल के साथ बॉलीवुड के Sanjay Dutt और Raveena Tandon जैसे माहिर अदाकारों को जोड़कर Hindi दर्शकों के लिए एंटरटेनिंग का तगड़ा डोज तैयार करने में कामयाब रहे हैं। दूसरे भाग की कहानी वहीं से शुरू होती है जहां पहला भाग समाप्त हुआ था। रॉकी भाई गरुड़ा को मारकर K.G.F का नया सुल्तान बन गया है। उसे वहां के लोगों का बेइंतहा प्यार हासिल है और उसी प्यार के बलबूते पर और उसी प्यार के बलबूते पर वो रॉकी को अपना खुदा मानते हैं। यहाँ रॉकी आंधी तूफान की तरह आगे बढ़ता जा रहा है। एक मंजिल फतेह करने के बाद वो दूसरी मंजिल पर जीत हासिल करता जाता है। उसे K.G.F का सारा सोना चाहिए। अपनी माँ से किया गया वादा जो पूरा करना है कि उसे दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनना है। उसकी राह आसान नहीं है। उसके दुश्मनों की तादाद बढ़ती जाती है। गरुड़ा के वहशी भाई अधीरा, जिसकी तलवार खून की प्यासी है, उसका सबसे बड़ा दुश्मन है। Yash को अधीरा साथ ही देश की ईमानदार प्रधानमंत्री रश्मिका सेन के विरोध और आक्रोश का सामना करना पड़ता है। अब उसकी ज़िंदगी में श्रीनिधि प्यार की बहार ले आई तो उस पर उसकी भी जिम्मेदारी है। क्या रॉकी अपने दुश्मनों को मात दे पाएगा? क्या वह अपनी माँ से किया हुआ वादा निभा पाएगा? अपने प्यार के साथ इंसाफ कर पाएगा? इन सारे सवालों के जवाब आपको फिल्म में मिलेंगे। मगर हम आपको इतना ज़रूर बता सकते हैं कि फिल्म क्लाइमैक्स में यह भी तय कर देती है कि K.G.F Chapter 3 की भी योजना है। निर्देशक के रूप में Prashanth Neel स्पष्ट है कि उन्हें चैप्टर 1 की तरह हाई ऑक्टेन एक्शन वाली इंटरटेनिंग फिल्म बनानी है। यही वजह है कि चैप्टर 1 की परंपरा का निर्वाह करते हुए उन्होंने इसमें भी अंधेरी, मैली कुचली और दहशत भरी दहशत भरी दुनिया पेश की है। फिल्म में रॉ एक्शन का जलवा देखने को मिलता है, जहां बंदूकों के साथ साथ हथौड़े, चापर, चाकू और आग खूबी से इस्तेमाल हुआ है। पहले भाग में नायक और अन्य किरदारों को डेवलप करने में उन्होंने खासा समय लगाया, मगर इंटरवल के बाद फिल्म का घटनाक्रम तेजी से बढ़ता है। इस बार निर्देशक नायक के भावात्मक पक्ष पर भी जोर देते हैं, मगर साथ ही एक मजबूत एंग्री यंग मैन भी उभरता है, जो कहीं ना कहीं समाज के शोषित वर्ग के लिए मसीहा है। अपनी कहानी और पात्रों के जरिए Prashanth Neel धार्मिक सौहार्द का परिचय देना नहीं भूलते, जो मौजूदा हालात में पॉजिटिव मैसेज देता है। हाँ, फिल्म का वर्तमान और अतीत का सफ़र थोड़ा कंफ्यूज जरूर करता है। रॉकी और अधीरा के फाइट सीक्वेंस कमाल के हैं। फिल्म का क्लाइमैक्स यश के फैंस को जज्बाती कर देगा। हालांकि फिल्म की लंबाई अगर 10-15 मिनट कम होती तो कहानी और तो कहानी और धारदार हो सकती थी। बैकग्राउंड म्यूजिक और सिनेमेटोग्राफी को फिल्म का प्लस पॉइंट कहना गलत ना होगा। इसमें कोई शक नहीं है कि पूरी फिल्म यश की है। यश अपनी स्टाइल, अदाओं और अंदाज से अपने स्वैग को बनाए रखने में कामयाब रहे हैं। फिल्म में एक्शन और हिंसक दृश्यों के भरमार है, मगर उसके बीच में यश कहीं अपने डायलॉग्स तो कहीं कॉमेडी तो कहीं अपना जज्बाती पहलू दिखाकर उसे मनोरंजक बनाते जाते हैं। फिल्म में हीरोइन श्रीनिधि के लिए यश का यह डायलॉग इसे मैं एंटरटेनिंग के लिए लाया हूँ खलता है। युवाओं के हीरो बन चुके यश को ऐसे संवादों से परहेज करना चाहिए। नायिका के रूप में श्रीनिधि कई फ्रेम्स में नजर तो आती हैं, मगर उनकी भूमिका का औचित्य समझ नहीं आता। अधीरा के रूप में Sanjay Dutt सशक्त उपस्थित दर्शाते हैं, तो वही Raveena Tandon चुनिंदा दृश्यों में बाजी मार ले जाती हैं। सूत्रधार के रूप में Prakash Raj, सीबीआई अधिकारी के रूप में Rao उमेश और अन्य सहयोगी कास्ट मजबूत है। इसके फैंस और एक्शन ड्रामा सिनेमा के शौकीन यह फिल्म जरूर देखें, उन्हें यह फिल्म निराश नहीं करेगी। यह कहानी वहीं से शुरू होती है जहां ख़त्म होती है। गोल्ड का बिजनेस करने वाला रॉकी भाई वापस आ गया है अपना K.G.F शहर बसाने। उसे और अधिक सोना चाहिए, लेकिन अपने लिए नहीं, पूरे गांव के लोगों के लिए। लेकिन इस बार उसका सामना एक खतरनाक खलनायक अधीरा यानी Sanjay Dutt से होता है, जिसकी तलवार को सिर्फ खून चखने की आदत हो गई है। रॉकी भाई को शुरुआत में तो वह हिलाने में कामयाब होता है, लेकिन फिर किस तरह से रॉकी उसको मात देता है या नहीं दे पाता और अपने लोगों के लिए अपना साम्राज्य स्थापित कर पाता है या नहीं, यही इस फिल्म में ट्विस्ट के साथ दिखाया गया है। कहानी में एक बड़ा ट्विस्ट रमिका ने Raveena Tandon की सत्ता भी लाती है, लेकिन वह ट्विस्ट क्या है, यह सब देखना फिल्म को मज़ेदार बनाता है, क्योंकि इस फिल्म में ड्रामा और एक्शन भरपूर है, जिसे देखकर आप हैरान हो जाएंगे। अमूमन ऐसी मसाला फिल्मों में कहानी का ग्राफ काफ़ी ऊपर नीचे होता रहता है, लेकिन इस फिल्म के निर्देशक ने कहानी के ग्राफ को न सिर्फ ड्रामा, दमदार डायलॉग्स, इमोशंस और एक्शन से बांधे रखा है, बल्कि फिल्म में गजब का सिनेमैटिक अनुभव भी है। एक्शन सीन खूबसूरती से डिजाइन किए गए हैं, एक अलग ही आरा नज़र आता किरदार का है। हमेशा की तरह साउथ इंडियन फिल्मों में महिला पात्रों को कमज़ोर दिखाते हैं, वह नहीं होना चाहिए। यश ने चार साल में खुद पर और मेहनत की है। उन्होंने एक टोन पकड़ा है अपने किरदार और वह उनके दर्शकों को खूब पसंद आने वाला है। श्रीनिधि के लिए फिल्म में कुछ भी करने को नहीं था, रवीना फॉर्म में दिखी हैं। Sanjay Dutt ने शानदार काम किया है, उनके किरदार से डर लगता है। Prakash Raj का भी काम अच्छा है।
Film K G F Chapter 2 यानी K G F टू को देखने के बाद सबसे पहले वह बात जो सभी लोग सबसे पहले जानना चाहते हैं, क्या K G F थ्री भी बनेगी? तो इसका जवाब हाँ में है। फिल्म बनाने वालों ने फिल्म के अगले अध्याय का सूत्र फिल्म के क्लाइमैक्स में दिखा दिया है। फिल्म K G F Chapter 2 एक विशाल कैनवास के लिए सोची गई कहानी है। आईमैक्स पर इसे देखने का आनंद ही कुछ और है। हाँ, बशर्ते सिनेमा घर का ऑडियो सिस्टम ठीक से काम कर रहा हो। सिनेमा दृश्य श्रव्य माध्यम है। अंग्रेजी में ऑडियो विजुअल, जो दिख रहा है और जो सुनाई दे रहा है उसका संतुलन फिल्म K G F Chapter 2 में कमाल का साधा गया है। पर्दे पर कुछ नहीं दिख रहा हो और आवाज़ आ रही हो तो भी दर्शक समझ जाता है कि आवाज़ आ रही है, आखिर क्या चल रहा है। ये फिल्म सिनेमा में एंग्री यंग मैन का वजूद भी तलाशती है और जिस तरह यश के पर्दे पर पहले प्रवेश पर सिनेमा हॉल में दर्शकों की सीटियां, तालियां और शब्दावलियां गूंजती हैं, उनसे लगता है कि, कि सिनेमा असल में यही है। This is Yash. Film K G F Chapter 2 की कहानी कोलार गोल्ड फील्ड पर कब्जे की कहानी में पिछली फिल्म में ही तब्दील हो चुकी थी। मुंबई से निकला रॉकी अब दुनिया पर राज करना चाहता है। प्रधानमंत्री कार्यालय के प्रतीक्षा कक्ष में वह अपना परिचय देश के सीईओ के रूप में देता है। सोने के अवैध कारोबार की देश विदेश से कड़ियां जोड़ती यह फिल्म देश की वित्तीय व्यवस्था की उस कमजोर कड़ी पर भी चोट करती है जिसमें गुमनाम लोगों के बैंक खाते खोलकर लोग रातों रात अरबपति बन गए। फिल्म K G F Chapter 2 की कहानी सुनने के लिए इस बार आनंद नहीं है। कहानी उनका बेटा विजयेंद्र सुना रहा है। कहानी के किरदार जाने पहचाने हैं। फिल्म अपनी पूर्ववर्ती फिल्म आर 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 की तरह दिल्ली तक चढ़कर आती है। दक्षिण में बन रहे सिनेमा की कहानी को उत्तर तक लाने की जो शुरुआत मणिरत्नम ने फिल्म रोजा में की थी, उस परंपरा का वाहक अब आर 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 और K G F Chapter 2 जैसी मेगा बजट फिल्में कर रही हैं। निर्देशक Prashanth Neel की फिल्म K G F Chapter 2 को लेकर Hindi भाषी दर्शकों में आर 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 से बेहतर उत्साह है। फिल्म ये भी आर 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 से बेहतर बन पड़ी है। हालांकि आर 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 और फिल्म K G F Chapter 2 दोनों की कम से कम एक कमजोर कड़ी समान है और वह है इसका ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खिंचता क्लाइमैक्स। K G F Chapter 2 को Hindi में लिखने वाली टीम ने कमाल का काम किया है। इसके संवाद आपको आखिर तक याद रह जाते हैं, जैसे यहाँ सिर शाश्वत नहीं है, सिर्फ ताज शाश्वत है, या फिर हिम्मत के लिए दो चीज़ें चाहिए होती हैं, एक पागलपन और दूसरा ईमानदारी। पागलपन हम यहाँ रोज़ देखते हैं और ये देखो ईमानदारी। फिल्म में एक जगह रॉकी ये भी कहता है कि ये माँ की जिद की कहानी है। लेखक और निर्देशक Prashanth Neel के जुनून से बनी इस फिल्म में सलीम जावेद की लिखावट के सारे फार्मूले हैं। ध्यान से देखेंगे तो यश के हाव भाव, उनके पहनावे, उनकी अकड़ और उनके रुआब में आपको कभी दीवार, कभी शोले तो कभी सुहाग के अमिताभ बच्चन का अक्स नजर आएगा। बड़े पर्दे पर सत्तर के दशक में देश के गुस्से को एक रूप देने की सलीम जावेद की कोशिश को अमिताभ बच्चन ने एंग्री यंग मैन का अवतार दिया था। गुस्सा युवाओं में फिर पनप रहा है। फिल्म K G F Chapter 2 की कहानी हालांकि सत्तर के दशक से अस्सी के दशक तक आ चुकी है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर रॉकी वार करता है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर रॉकी वार करता है। संसद में भी उसकी सेना घुस जाती है। ये सब इसके बावजूद कि रॉकी वायलेंस पसंद नहीं करता। अब वायलेंस रॉकी को पसंद करे तो वह क्या करे। रॉकी के किरदार में यश ने फिर एक बार महफिल लूट ली है। उनका मैनरिज्म तालियां बटोरता है, उनका स्टाइल सीटियां बटोरता है। और जब रॉकी पर्दे पर अपनी माँ, पत्नी या बस्ती की एक मुस्लिम महिला से मूक संवाद करता है तो आंसू भी ले आता है। कश्मीर फाइल्स और KGF 2 की कमाई का अंतर यही है। KGF 2 किस्तों की वह तुरपाई है जो समाज को जोड़ने में मदद करती है। मुंबई का सिनेमा जब लकीर के एक तरफ खड़े होकर दूसरी तरफ से विलन तलाश रहा है तो पहले आर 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 और अब KGF 2 में सामाजिक समरसता की एक नई इबारत लिखी जा रही है। यहाँ मुश्किल में काम आने वाले लोगों के मजहब पर भी भीम को भी फख्र है और रॉकी को भी। इन दोनों फिल्मों की सफलता का राज भी यही है। इन्हें देखते हुए आपको पास की सीट पर बैठे दर्शक से सतर्क नहीं रहना होता। फिल्म KGF Chapter 2 में यश के बाद Raveena Tandon और Sanjay Dutt दोनों का काम दमदार है। Raveena Tandon ने तो जिस गरिमा और गमक के साथ प्रधानमंत्री का किरदार निभाया है वह उन्हें आने वाले दिनों में पुरस्कार भी दिला सकता है। Sanjay Dutt इस महिला में अग्निपथ के कांचा से भी आगे निकल गए। उनकी वेशभूषा और उनके किरदार का रूप चित्रण हालांकि एक विदेशी सीरीज के किरदार से सौ फीसदी प्रेरित दिखता है, लेकिन उनका काम रौबदार है। Srinidhi Shetty तो अब KGF 3 में नहीं देखेंगे, लेकिन समंदर की अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं में सोया रॉकी फिर लूटने वाला है। फिल्म KGF Chapter 2 एक विशुद्ध मसाला फिल्म है। कहानी बहुत हिंसक है, किरदार बातें कम करते हैं, अस्त्र शस्त्र ज़्यादा चलाते हैं। ठेठ मुंबईया फिल्मों के मसालों को हाल के दिनों की कथानक आधारित फिल्मों में मिस करते रहे Hindi सिनेमा के दर्शकों को ये फिल्म खूब पसंद आ सकती है। बस ध्यान रहे कि इस फिल्म में वैसे तो वरुणा श्रृंगार और वात्सल्य के रंग भी हैं, लेकिन कहानी असल में भीत्सम रौद्र और भयानक रसों में ज़्यादा पकी है। KGF Chapter 2 की कहानी को लेकर एक डायलॉग है। यह एक छोटे से गांव में रह रही मां के जिद की कहानी है और उसी जिद को पूरा करने के लिए रॉकी किसी भी हद तक जा सकता है। वाकई KGF Chapter 2 में निर्देशक Prashanth Neel और यश उस वादे को पूरा किया और इस बार चैप्टर 2 में उसे और ज़्यादा भव्य, विशाल, इमोशन और एंटरटेनिंग बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लगभग चार सालों के लंबे इंतजार के बाद चैप्टर 2 आई है और फिल्म देखकर कहा जा सकता है कि उन्होंने अपने फैंस को जरा भी निराश नहीं किया। अमूमन फिल्म की सफलता के बाद sequel कई बार उतना प्रभावी नहीं बन पाती, मगर यहाँ निर्देशक Prashanth Neel ग्रेजर रोंगटे खड़े कर देने वाले एक्शन, यश के स्वैग और स्टाइल के साथ बॉलीवुड के Sanjay Dutt और Raveena Tandon जैसे माहिर अदाकारों को जोड़कर Hindi दर्शकों के लिए एंटरटेनिंग का तगड़ा डोज तैयार करने में कामयाब रहे हैं। दूसरे भाग की कहानी वहीं से शुरू होती है जहां पहला भाग समाप्त हुआ था। रॉकी भाई गरुड़ा को मारकर KGF का नया सुल्तान बन गया है। उसे वहां के लोगों का बेइंतहा प्यार हासिल है और उसी प्यार के बबूलते पर और उसी प्यार के बलबूते पर वो रॉकी को अपना खुदा मानते हैं। यहाँ रॉकी आंधी तूफान की तरह आगे बढ़ता जा रहा है। एक मंजिल फतेह करने के बाद वो दूसरी मंजिल पर जीत हासिल करता जाता है। उसे K जी एफ का सारा सोना चाहिए। अपनी माँ से किया गया वादा जो पूरा करना है कि उसे दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनना है। उसकी राह आसान नहीं है। उसके दुश्मनों की तादाद बढ़ती जाती है। गरुड़ा के वहशी भाई अधीरा, जिसकी तलवार खून की प्यासी है, उसका सबसे बड़ा दुश्मन है। यश को अधीरा साथ ही देश की ईमानदार प्रधानमंत्री रश्मिका सेन के विरोध और आक्रोश का सामना करना पड़ता है। अब उसकी ज़िंदगी में श्रीनिधि प्यार की बहार ले आई तो उस पर उसकी भी जिम्मेदारी है। क्या रॉकी अपने दुश्मनों को मात दे पाएगा? क्या वह अपनी माँ से किया हुआ वादा निभा पाएगा? अपने प्यार के साथ इंसाफ कर पाएगा? इन सारे सवालों के जवाब आपको फिल्म में मिलेंगे। मगर हम आपको इतना ज़रूर बता सकते हैं कि फिल्म क्लाइमैक्स में यह भी तय कर देती है कि K.G.F Chapter 3 की भी योजना है। निर्देशक के रूप में Prashanth Neel स्पष्ट थे कि उन्हें चैप्टर वन की तरह हाई ऑक्टन एक्शन वाली इंटरटेनिंग फिल्म बनानी है। यही वजह है कि चैप्टर वन की परंपरा का निर्वाह करते हुए उन्होंने इसमें भी अंधेरी, मैली कुचली और दशहत भरी दहशत भरी दुनिया पेश की है। फिल्म में रॉ एक्शन का जलवा देखने को मिलता है, जहां बंदूकों के साथ साथ हथौड़े, चापर, चाकू और आग खूबी से इस्तेमाल हुआ है। पहले भाग में नायक और अन्य किरदारों को डेवलप करने में उन्होंने खासा समय लगाया, मगर इंटरवल के बाद फिल्म का घटनाक्रम तेजी से बढ़ता है। इस बार निर्देशक नायक के भावात्मक पक्ष पर भी जोर देते हैं, मगर साथ ही एक मजबूत एंग्री यंग मैन भी उभरता है, जो कहीं ना कहीं समा, समाज के शोषित वर्ग के लिए मसीहा है। अपनी कहानी और पात्रों के जरिए Prashanth Neel धार्मिक सौहार्द का परिचय देना नहीं भूलते, जो मौजूदा हालात में पॉजिटिव मैसेज देता है। हाँ, फिल्म का वर्तमान और अतीत का सफ़र थोड़ा कंफ्यूज जरूर करता है। रॉकी और अधीरा के फाइट सीक्वेंस कमाल के हैं। फिल्म का क्लाइमैक्स यश के फैंस को जज्बाती कर देगा। हालांकि फिल्म की लंबाई अगर दस पंद्रह मिनट कम होती तो कहानी और तो कहानी और धारदार हो सकती थी। बैकग्राउंड म्यूजिक और सिनेमाटोग्राफी को फिल्म का प्लस पॉइंट कहना गलत ना होगा। इसमें कोई शक नहीं है कि पूरी फिल्म यश की है। यश अपनी स्टाइल, अदाओं और अंदाज से अपने स्वैग को बनाए रखने में कामयाब रहे हैं। फिल्म में एक्शन और हिंसक दृश्यों की भरमार है, मगर उसके बीच में यश कहीं अपने डायलॉग्स तो कहीं कॉमेडी तो कहीं अपना जज्बाती पहलू दिखाकर उसे मनोरंजक बनाते जाते हैं। फिल्म में हीरोइन श्रीनिधि के लिए यश का यह डायलॉग इसे मैं एंटरटेनिंग के लिए लाया हूँ खलता है। युवाओं के हीरो बन चुके यश को ऐसे संवादों से परहेज करना चाहिए। नायिका के रूप में श्रीनिधि कई फ्रेम्स में नजर तो आती हैं, मगर उनकी भूमिका का औचित्य समझ नहीं आता। अधीरा के रूप में Sanjay Dutt सशक्त उपस्थित दर्शाते हैं, तो वही Raveena Tandon चुनिंदा दृश्यों में बाजी मार ले जाती हैं। सूत्रधार के रूप में Prakash Raj, सीबीआई अधिकारी के रूप में Rao Ramesh और अन्य सहयोगी कास्ट मजबूत है। यश के फैंस और एक्शन ड्रामा सिनेमा के शौकीन यह फिल्म जरूर देखें, उन्हें यह फिल्म निराश नहीं करेगी।
यह कहानी वहीं से शुरू होती है जहां खत्म होती है। गोल्ड का बिजनेस करने वाला रॉकी भाई वापस आ गया है अपना K जी एफ शहर बसाने। उसे और अधिक सोना चाहिए, लेकिन अपने लिए नहीं, पूरे गांव के लोगों के लिए। लेकिन इस बार उसका सामना एक खतरनाक खलनायक अधीरा यानी Sanjay Dutt से होता है, जिसकी तलवार को सिर्फ खून चखने की आदत हो गई है। रॉकी भाई को शुरुआत में तो वह हिलाने में कामयाब होता है, लेकिन फिर किस तरह से रॉकी उसको मात देता है या नहीं दे पाता और अपने लोगों के लिए अपना साम्राज्य स्थापित कर पाता है या नहीं, यही इस फिल्म में ट्विस्ट के साथ दिखाया गया है। कहानी में एक बड़ा ट्विस्ट रमिका ने Raveena Tandon की सत्ता भी लाती है, लेकिन वह ट्विस्ट क्या है, यह सब देखना फिल्म को मज़ेदार बनाता है, क्योंकि इस फिल्म में ड्रामा और एक्शन भरपूर है, जिसे देखकर आप हैरान हो जाएंगे। अमूमन ऐसी मसाला फिल्मों में कहानी का ग्राफ काफ़ी ऊपर नीचे होता रहता है, लेकिन इस फिल्म के निर्देशक ने कहानी के ग्राफ को न सिर्फ ड्रामा, दमदार डायलॉग्स, इमोशंस और एक्शन से बांधे रखा है, बल्कि फिल्म में गजब का सिनेमैटिक अनुभव भी है। एक्शन सीन खूबसूरती से डिजाइन किए गए हैं, एक अलग ही आरा नज़र आता किरदार का है। हमेशा की तरह साउथ इंडियन फिल्मों में महिला पात्रों को कमज़ोर दिखाते हैं, वह नहीं होना चाहिए। Yash ने चार साल में खुद पर और मेहनत की है। उन्होंने एक टोन पकड़ा है अपने किरदार और वह उनके दर्शकों को खूब पसंद आने वाला है। श्रीनिधि के लिए फिल्म में कुछ भी करने को नहीं था, रवीना फॉर्म में दिखी हैं। Sanjay Dutt ने शानदार काम किया है, उनके किरदार से डर लगता है। Prakash Raj का भी काम अच्छा है। Film K G F Chapter 2 यानी K G F 2 को देखने के बाद सबसे पहले वह बात जो सभी लोग सबसे पहले जानना चाहते हैं, क्या K G F 3 भी बनेगी? तो इसका जवाब हाँ में है। फिल्म बनाने वालों ने फिल्म के अगले अध्याय का सूत्र फिल्म के क्लाइमैक्स में दिखा दिया है। Film K G F Chapter 2 एक विशाल कैनवास के लिए सोची गई कहानी है। आईमैक्स पर इसे देखने का आनंद ही कुछ और है। हाँ, बशर्ते सिनेमा घर का ऑडियो सिस्टम ठीक से काम कर रहा हो। सिनेमा दृश्य श्रव्य माध्यम है। अंग्रेजी में ऑडियो विजुअल, जो दिख रहा है और जो सुनाई दे रहा है उसका संतुलन film K G F Chapter 2 में कमाल का साधा गया है। पर्दे पर कुछ नहीं दिख रहा हो और आवाज़ आ रही हो तो भी दर्शक समझ जाता है कि आवाज़ आ रही है, आखिर क्या चल रहा है। ये फिल्म सिनेमा में एंग्री यंग मैन का वजूद भी तलाशती है और जिस तरह Yash के पर्दे पर पहले प्रवेश पर सिनेमा हॉल में दर्शकों की सीटियां, तालियां और शब्दावलियां गूंजती हैं, उनसे लगता है कि, कि सिनेमा असल में यही है। This is Yash. Film K G F Chapter 2 की कहानी कोलार गोल्ड फील्ड पर कब्जे की कहानी में पिछली फिल्म में ही तब्दील हो चुकी थी। मुंबई से निकला रॉकी अब दुनिया पर राज करना चाहता है। प्रधानमंत्री कार्यालय के प्रतीक्षा कक्ष में वह अपना परिचय देश के सी ई ओ के रूप में देता है। सोने के अवैध कारोबार की देश विदेश से कड़ियां जोड़ती यह फिल्म देश की वित्तीय व्यवस्था की उस कमजोर कड़ी पर भी चोट करती है जिसमें गुमनाम लोगों के बैंक खाते खोलकर लोग रातों रात अरबपति बन गए। Film K G F Chapter 2 की कहानी सुनने के लिए इस बार आनंद नहीं है। कहानी उनका बेटा विजयेंद्र सुना रहा है। कहानी के किरदार जाने पहचाने हैं। फिल्म अपनी पूर्ववर्ती फिल्म आर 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 की तरह दिल्ली तक चढ़कर आती है।
दक्षिण में बन रहे सिनेमा की कहानी को उत्तर तक लाने की जो शुरुआत मणिरत्नम ने फिल्म रोजा में की थी, उस परंपरा का वाहक अब आर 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 और K G F Chapter 2 जैसी मेगा बजट फिल्में कर रही हैं। निर्देशक Prashanth Neel की फिल्म K G F Chapter 2 को लेकर Hindi भाषी दर्शकों में आर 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 से बेहतर उत्साह है। फिल्म ये भी आर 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 से बेहतर बन पड़ी है। हालांकि आर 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 और फिल्म K G F Chapter 2 दोनों की कम से कम एक कमजोर कड़ी समान है और वह है इसका ज़रूरत से ज़्यादा लंबा खिंचता क्लाइमैक्स। K G F Chapter 2 को Hindi में लिखने वाली टीम ने कमाल का काम किया है। इसके संवाद आपको आखिर तक याद रह जाते हैं। जैसे यहाँ सिर शाश्वत नहीं है, सिर्फ ताज शाश्वत है, या फिर हिम्मत के लिए दो चीज़ें चाहिए होती हैं, एक पागलपन और दूसरा ईमानदारी। पागलपन हम यहाँ रोज़ देखते हैं और ये देखो ईमानदारी। फिल्म में एक जगह रॉकी ये भी कहता है कि ये माँ की जिद की कहानी है। लेखक और निर्देशक Prashanth Neel के जुनून से बनी इस फिल्म में सलीम जावेद की लिखावट के सारे फार्मूले हैं। ध्यान से देखेंगे तो Yash के हाव भाव, उनके पहनावे, उनकी अकड़ और उनके रुआब में आपको कभी दीवार, कभी शोले तो कभी सुहाग के अमिताभ बच्चन का अक्स नजर आएगा। बड़े पर्दे पर सत्तर के दशक में देश के गुस्से को एक रूप देने की सलीम जावेद की कोशिश को अमिताभ बच्चन ने एंग्री यंग मैन का अवतार दिया था। गुस्सा युवाओं में फिर पनप रहा है। फिल्म K G F Chapter 2 की कहानी हालांकि सत्तर के दशक से अस्सी के दशक तक आ चुकी है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर वो रॉकी वार करता है। देश की महिला प्रधानमंत्री की चौखट तक जाकर रॉकी वार करता है। संसद में भी उसकी सेना घुस जाती है। ये सब इसके बावजूद कि रॉकी वायलेंस पसंद नहीं करता। अब वायलेंस रॉकी को पसंद करे तो वह क्या करे। रॉकी के किरदार में Yash ने फिर एक बार महफिल लूट ली है। उनका मैनरिज्म तालियां बटोरता है, उनका स्टाइल सीटियां बटोरता है। और जब रॉकी पर्दे पर अपनी माँ, पत्नी या बस्ती की एक मुस्लिम महिला से मूक संवाद करता है तो आंसू भी ले आता है। कश्मीर फाइल्स और K G F 2 की कमाई का अंतर यही है। K G F 2 किश्तों की वह तुरपाई है जो समाज को जोड़ने में मदद करती है। मुंबई का सिनेमा जब लकीर के एक तरफ खड़े होकर दूसरी तरफ से विलन तलाश रहा है तो पहले आर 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 और अब K G F 2 में सामाजिक समरसता की एक नई इबारत लिखी जा रही है। यहाँ मुश्किल में काम आने वाले लोगों के मजहब पर भी भीम को भी फख्र है और रॉकी को भी। इन दोनों फिल्मों की सफलता का राज भी यही है। इन्हें देखते हुए आपको पास की सीट पर बैठे दर्शक से सतर्क नहीं रहना होता। फिल्म K G F Chapter 2 में Yash के बाद Raveena Tandon और Sanjay Dutt दोनों का काम दमदार है। Raveena Tandon ने तो जिस गरिमा और गमक के साथ प्रधानमंत्री का किरदार निभाया है वह उन्हें आने वाले दिनों में पुरस्कार भी दिला सकता है। Sanjay Dutt इस महिला में अग्निपथ के कांचा से भी आगे निकल गए। उनकी वेशभूषा और उनके किरदार का रूप चित्रण हालांकि एक विदेशी सीरीज के किरदार से सौ फीसदी प्रेरित दिखता है, लेकिन उनका काम रौबदार है। Srinidhi Shetty तो अब K G F 3 में नहीं देखेंगी, लेकिन समंदर की अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं में सोया रॉकी फिर लूटने वाला है। फिल्म K G F Chapter 2 एक विशुद्ध मसाला फिल्म है। कहानी बहुत हिंसक है, किरदार बातें कम करते हैं, अस्त्र शस्त्र ज़्यादा चलाते हैं। ठेठ मुंबईया फिल्मों के मसालों को हाल के दिनों की कथानक आधारित फिल्मों में मिस करते रहे Hindi सिनेमा के दर्शकों को यह फिल्म खूब पसंद आ सकती है। बस ध्यान रहे कि इस फिल्म में वैसे तो वरुणा श्रृंगार और वात्सल्य के रंग भी हैं, लेकिन कहानी असल में भीतस्म, रौद्र और भयानक रसों में ज़्यादा पकी है। K.G.F Chapter 2 की कहानी को लेकर एक डायलॉग है, यह एक छोटे से गांव में रह रही मां के जिद की कहानी है और उसी जिद को पूरा करने के लिए रॉकी किसी भी हद तक जा सकता है। वाकई K.G.F Chapter 2 में निर्देशक Prashanth Neel और Yash उस वादे को पूरा किया और इस बार चैप्टर 2 में उसे और ज़्यादा भव्य, विशाल, इमोशन और एंटरटेनिंग बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। लगभग चार सालों के लंबे इंतजार के बाद चैप्टर 2 आई है और फिल्म देखकर कहा जा सकता है कि उन्होंने अपने फैंस को जरा भी निराश नहीं किया। अमूमन फिल्म की सफलता के बाद sequel कई बार उतना प्रभावी नहीं बन पाती, मगर यहाँ निर्देशक Prashanth Neel ग्रेजर रोंगटे खड़े कर देने वाले एक्शन, Yash के स्वैग और स्टाइल के साथ।